हेलो स्टूरेंट्स वेलकम टू फिक्षिन चैप्टर नंबर सिक्सेवी पार्ट वन का फिक्षिन तो हम करने वाले इसकी थियोरी जैसे हम करते हैं उसके बाद सौर्ड एक्जाम्पल्स उसके बाद आप refugee qe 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 और टायर थे दायर्सिक्षिए तब सरफेस यह bé protections कंप ब Meg wonder xBoxa, ग्रेम भाउर यहां मरताना हैं चाहूंगा को नॉट वडाल सकता हूं邏ं आस अ system और सौ Nous आई जाए गा जाता हमार और समझ में तो सपनाना चाहता हूं इस कि चार उभी आनता आपसर्स हो सकते हैं यह सुनने में काफ बात लगेगी जो वह तरब को समझते हैं पढ़ते हैं और जिस तरह से का पढ़एं जाता है कि भी स्रेक्षण हमेशा friction हमेशा bodies की motion को oppose करता है friction को कैसे पढ़ते हैं कैसे समझते हैं कि friction हमेशा bodies की motion को oppose करता है लेकिन यहां बताना चाहता हूं गर car इस तरफ जा रही है इसको इस जा रही है तो car बसक्रें के प adventurar है कि अधिया ऑफ जड़ ऐस içना फिजल न विडिये जान गर्ड़न्ता इस लिए और फिक्रिंच नियुक्ती शच करें बहुत जह संस्टक को अधिया और बोग्री शक्री ज़लुभट इंज हो तो मेरे बहुत हो ज़िए ऑछपी आई आँ ऩ्टोरि के Clan डिखने का इक बहुत आध रहा है तो हम dit मुस्त हो और अगी पढ़ेंगे और बाकी चैप्टर्स में याद रखेंगे और बाकी चैपटर्स कास कर, रोटेशनल मेकेनिकस केंदर वहाद पर inflation का मैं अपनत हेगे से ख्याइकन देखनेक बहुत आसान तरीका है ख्यासंकर आपशीचन देखनाँ लेक्राइकन देखनेकल नहीं करते हैं यह तो तो क्या होता और step two है कि friction उस चीज़ को रोखने की कोशिच करता है एक simple example से चालू करते हैं मैं थोड़ा सा यहां से डेविएट हो रहा हूं मैं थोड़ा सा आपको बता रहा हूं पहले direction वगर है सारा की सारी चीज़े इस टॉपिक को आपसे ही पड़सकते हैं how to find a direction of friction force इस टॉपिक को आप ऐसे भी पड़सकते हैं how to find a direction of friction force तो इसका example आप बाद में लेंगे मैं वाफिस बेसिक से शुरू करता हूं for example एक ब्लॉग रखा हुआ है ग्रांट के उपर आपको पता है friction force होगा इसके उपर कुछ भी हमको पता है इसके उपर friction force क्या होगा zero होगा क्यों विखॉस ब्लॉग आगे पीछे जाने की कोई tendency नहीं रखता लेकिन इस पर अगर मैं force F लगाँगा तो मुझे पता है friction कीस तरफ होगा क्यों होगा विखॉस यह तो यह move करने की tendency होगी यह तो फ्रिक्षे की तरफ लग रहा होगा इस ब्लॉग पर तीचे की तरफ चोटा एक बोलते हैं friction को लग रहा होगा यह बत समय में आ गई अच्छा यहां फिर force की जगे ऐसा कर लेते हैं कि body आगे move कर रही है तो फ्रिक्षन ना होता तो क्या होता फ्रिक्षन ना होता तो यह body इसके उपर slide करती हूँ जाती यह body उसके उपर rub करती हूँ जाती friction कभी भी रब रब को रब को अलाव नहीं करत करता कि अफ्रिक्षिन को दुष्मन माना गया है यसका मतलब क्या हुआ कि friction को अलाव नहीं करना चाता तो यह बारे molecules आगे की तरफ रब कर रहे हूँगे इस पर friction पीछे लग जाएगा ऑर Newton third law से इस done friction आगगे लग जाएगा a block आगे जा तो friction कहा लगए जाएगा पीछे लेकिन अगर मैं इस statement पूछता हूँ कि ब्लॉक आगे जाए तो friction पीछे लगए तो friction पीछे लगएगा क्या गलत है किया गलत होगा कैसे समजाता हूं और example यह समझो मैं ना सम्लग मैं यह अपना इंक का आउनक की बात करेंगे यह नीचे वाली और इंड को मैं आगे करना चालू किया इन दुनों को मैंने आगे मुफ करना चालू किया लेकिन पूरे रहाया आप पर वाले ब्लोग की सब्सक्राइब आपने आगे आब अगे मुफ करma मतलब इस फोड़े से राव से डाइम पाद इसकी तो प्रक्रोट वो कुछ वी के आसपास बन नहीं थोड़ा सा टीपो मान लो 0.01 सेकंड इतना ही कम टाइम देख लो जाधा देखने की जबत भी नहीं है अब तुम मुझे बताओ कि उपर को ब्लॉक है अगर वो वी स्पीट से आगे जाना चालू कर दिया मतलब वो यहां से यहां तक आगी की तरफ करा क्यों कियों करा करा आगीर नहीं कियो रख investments के अागी तरफ करा you वो force होगा friction का force अगर friction नहीं होता तो क्या होता अगर friction नहीं होता तो क्या इस पे कोई force लग पाता अगर friction नहीं होता तो यह यहीं की यहीं रह जाता इसको मैं आगे मूव करता यहीं की यहीं रह जाता यह आगे निकल जाता यह आगे निकल जाता, यह यहीं की नहीं रह जाता, यह वाला बॉक्स यहीं रह जाता, यह आगे निकल जाता, यह आगे निकल जाता, देखो, इस वाले पे रबिंग हो रही है, इस वाले पे रबिंग पीछे के तरफ हो रही है, इस वाले पे रबिंग आगे हो रही है, यह body आगे move कर रही है इस पर friction कहा है? आगे यहाँ पर friction चाहता है कि body को रोग दूँ और यहाँ पर friction cause of motion है यहाँ friction क्या है? cause of motion यहाँ friction क्या है? यहाँ friction दुश्मन है तुमारा और यहाँ friction क्या है? वो ही तो है जो motion को करवा रहा है मुझे चीज बताओ, बरफ पर चलने पर दिक्कत होती है कि नहीं होती है, बरफ पर या फिर किसी स्मूध सर्फेस पर चलने पर दिक्कत होती है कि नहीं होती है, इसका मतलब जब तुम चलना चालू करते हो, अगर फ्रिक्शन ना होता तो क्या तुम चल पाते हैं, अगर ऐसे तो ग्राउंड इसको आगे दक्का मारता है वो दक्का कौनसा होता है फ्रिक्शन का तो अगर ग्राउंड के पास फ्रिक्शन ही नहीं होता क्या तुम आगे मूप कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं लेकिन तुम भी नहीं पाते हैं तो फ्रिक्शन ही वो है जो मोशन को शु तो वो वी थे ना सैफ अली खान की प्रिति जिंटा की और शारुक खान की मुझे मुझे का नाम याद निया रहा शायद कल हो ना हो था तो शारुक खान को जो काम था बॉल्ड निक मना के रखना दोनों की बीचिए में वह काम रखता है फ्रिक्शन यहां भी पही चाहता था फ्रिक्शन चाहता था यह सर्फेस आगे ना जाए यह सर्फेस इसके उपर आगे ना भूफ करे डिलेटिबली तो फ्रिक्शन इसके पीछे लग गया फ्रिक्शन यहां भी वही चीज़ चाहता है फ्रिक्शन के चाहता है यहां पर अगर फ्रिक्शन ना होता तो क्या होता प्रेक्शन डाये दिक्षिन कि लेक्शन काहा है जरे पीछे मैंने कोई तक्राव ना हो इसमें कोई हो में तो फ्रिक्शन नाम बदनाम हैं वहीं। इसको दोस्ता में उक्षिन क्या काम करता है। फ्रिक्ष्ण वह कमें। जो दोस्तों की बीच में वह 3 दोस्त है जो हमेश्य उनकी बीच में पीच में कराыс ही। यह साचय को सबसे है। एसा भी हो सकता है, इसको मैंने force force लगाए लेकिन आगे move नी करा, जो move नी करा, क्योंकि friction नी इसको variance कर दिया, तो friction rest वाले पे भी लगता है, friction rest वाली bodies पे भी लगता है, friction moving bodies पे भी लगता है, iblings,해도 friction along the body even लग सकता है,fiction zero भी होसक्ता है friction zero कैसे होगा समझो applies friction zero कैसे होगा सम्झो friction zero कैसे होगा sa cola friction zero कैसे होगा जैसे एक पईया है घूम रहा है पईया बहुत गूम रहा है ground नहीं होते है, तो भी घूम रहा था ground अगर नहीं होता इसका मतलब पर एक कोई सोटेशन था क्या एक्सेलीरशन नहीं था धो भी नहीं था है अब मैं बात करता हूँ सैथलीट की मैं बात करता हूँ सैथलीट की जो हंडेट मिटर की दौड में दौड रहा है मैं बात करता हूँ सैथलीट की जो हंडेट मिटर की दौड में दौड रहा है क्या करता है वो शुरूद उसकी स्क्वीड जीरो होती है थोड़ से टाइम में वो अपनी स्क्रीट को बढ़ा के B equal to B कर लेता है और finally 100 meters जब आता है वो वापिस से थोड़ा आगे जाके B final equal to zero कर लेता है पहले उसकी स्क्रीट zero होती है वो बढ़ाता है आगे कर पाता है अगर friction क्रपाता अगर क्रल पाता इसका मतलब क्या हुआ यहां से यहां तक रख से इंक्रीश है एक्सेलरसन इसमें कर अगे की तरफ है यहां से यहां तक उसकी विल्हसी विलोप Except को आगे पुष करते हैं रोखने के लिए अगे पुष करते हैं और फिर ग्राउंट अपन को देरे रोप देता है टो इसको मतलब क्यों होग, acceleration आगए है तो इस पूरे case मेंoser friction आगय है इसके friction यहां पर friction क्या है इस के से इसमें 0 है यह बाड़ी आगे मुव कर रही है बर इसके इसके विलॉसरी कॉंस्टेंट है और यहां पर दिश्विक्षिन की तरफ तो तुमने यह देख लिया अगर कोई बाड़ी आगे मूव कर रही है तो फ्रिक्षान उसपर 0 भी हो सकता है प्रिक्शन रसकता है है पर है कि में पूरा बात कि न्हीं बॉला कि इस पॉैंट ऑफ रही है कि अगर बोड़ी इस तरफ मुव कर रही है अगर वो कॉंस्टेंट स्पीड तो अंदर लगेगा यह पढ़ेंगे से बसारे केसिस होते हैं रोटेशनल मेकनिक्स में केसि को और करेंगे एक दू केस लेता हूं किसी पाइए को तु बाइए को तुमने सब्सक्तुन कर भाएए होगी किशी बॉल को आगे पीछी ने किवेल अपने आगे जाने चालू कर देतीए कि और है पक्राइं के बाद अब्खनी और प्रिक्शन लाकन सr friction कि लिए उसको रोखने की कोशिश करेगा तुख ना होता तो क्या होता? Friction ना होता तो यह होता कि कि इसके पास के वह इसी इसका जो निच्छ वहला Point है मैं जो किस तरफ जाने के जोशुन की भोश्ट है ना थे पीछे की त ड Lebens की तो Friction इस पे आगे लगे तो देखो इस्पिन की जो बॉल जैसे उनिचे ग्राउन के टकराई इसके पार्टिकल्स पीछे रब हुए तो फ्रिक्शन इसको आगे तक का मार दिया उल्टा करेंगे तो बॉल अपनी तरफ आती है थेला होगा बैठे हुए हैं बोर हो रहे हैं अपनी तरफ बॉल आ रही ह प्रिक्शन पीछे की तरफ क्यों होगा क्योंकि अगर फिक्शन ना होता तो ब्लॉक आगे तरफ मूव करता तो इसको रोखने के लिए फ्लाग जाएग इस पे ब्लॉक पे फृक्षे लग जैंगा तो देखा फ्रिक्शन की डाइरेक्शन निकालने के लिए बहुत इंपोर्तें और फ्रिक्शन की डाइरेक्शनшие इसमें तो कॉश्चन जादा नहीं है, friction के direction में इसमें question जादा है नहीं, जब rotation का chapter पढ़ेंगे, तब questions बहुँच जादा होंगे, फिर भी मैं आपको बोलना चाहूंगा कि short answer questions और objective and objective to अच्छे से कर लो, short answer objective and objective to अच्छे से कर लो, in fact theory भी अच्छे से पढ़ो, क्योंकि theory के अंदर काफी अच्छे-चे illustrations जिसमें friction की direction कैसे निकाली जाएगी, वो बताया गया है, theory के अंदर काफी अच्छे-चे illustrations दे रखे हैं, जिसमें friction की direction कैसे निकाली जाएगी, वो बताया गया है, तो हम theory चालो करते है, friction as the component of contact force, friction as the component of contact force, तो शुरू में इन्होंने क्या बोला कि friction को अलग से कोई force मत मानो घोड़े की हमने बात की थी, तो हमने बात की थी पिछले वाले chapter के अंतर की घोड़ा ऐसे move करता है, मतलब घोड़ा ground पे ऐसे push कर रहा है, एंगल पे, तो मतलब ground भी इसको आगे तरफ एंगल पे push करेगा, घोड़े के जो पैर है, वो ground को ऐसे पीछे के तरफ पुश कर रह अबने विवाजित कर दिया, एक तो normal और friction तो बस यही बात की गई है, आगे देखो, कि कोई भी body है, वो उसको दो forces में विवाजित कर लिया, F contact force बना दिया, छोटा F friction बना दिया, N को normal force बना दिया, ground की आपर उल्टा लगना होगा, ठीक है, contact force, normal contact, normal force and parallel friction, तो perpendicular को क्या बो आपर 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 आप आप अप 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 विद अवर्टिकल अप अप अ अ सिंपल अपर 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 कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हमने मंदिया बॉडब हागा जो होती रहें बौडब ऋप करी बॉट म मोरड़ा बॉट टिक्षीं टूर ॉर करत इसे तो यह हम कर चुके लाउस-फमोशन में जिसको नहीं आता लेक्षर पीछे पीछे के तरफ त्री और फॉर को ने रिजल्टन आएगा फाइफ यह एंगल 37 के होंगा विक्वास अगर रखोगे 37 के अपोजिट जो एंगल साथ होती है वो ...? अधुश बूटन स्व होगा अगरी है ऐर द्रेंक होलते हैं पानिक भूते हैं अप यह चलू करना है का इस आयम किसे पड़ाते हैं थेयोरी को की की तरह की होते हैं, static और kinetic, kinetic friction का मतलब क्या होता है, first time पढ़ रहें, kinetic friction, kinetic friction का मतलब क्या होता है, when two bodies have a relative sliding, relative sliding, relative motion बोल लो, जब दो bodies एक दूसरे पर slide कर रही है, slide कर रही है, मतलब movement है, relatively, ऐसे निके साथ सब जा रही है, bodies, नहीं, relative, relative sliding होगा, relative motion होगा, तब friction act कर रहा होगा, kinetic friction, जैसे, यहां ground है, यहां पर एक बोड़ी आगे जा रही है, तो इस पर friction लग रहा होगा, पीछे की तरफ हो, ground पर आगे तरफ हो, यह friction जो होगा, वो, kinetic friction होगा, relative slipping is opposed by friction, friction हमेशे क्या काम करता है, रोखने का काम निकरता है, चलाने का काम निकरता है, relative slipping को, relative slipping को रोखने का काम करता है, तो यह सारी बात है, यह मैं समझा चुका हूँ, direction कैसे देखते है, direction देख लो, the kinetic friction on a body is slipping against another body B, the kinetic friction on a body A, जो की B के against slip कर रही है, वो होगा, A के opposite motion, relative motion के, is opposite to the velocity of a with respect to B, is opposite to the velocity of a with respect to B, बत समझे में, जैसे मैं दो केस बताता हूँ, जहां बच्चों को confusion होता है, जैसे एक बार तो इमान दो, इसकी velocity is below है, इसकी velocity 2 है, तो इस वाली body के friction पीछे लग जाएगा, विकास इसके respect में आगे जा रही है, इसके respect में आगे जा रही है, इसके respect म पीछे लेकिन अगर हम ऐसे कुछ कड़ें, कि इसकी velocity है 2, और इसकी velocity है 5, उपर वाले की 2, नीचे वाले की 5, उपर वाले की 2, और नीचे वाले की 5, इसका मतलब नीचे वाला block, नीचे वाला block उपर वाले के respect में आगे जा रहा है, relative velocity kinematics, नीचे वाला block थोड़े देर नीचे वाला block ऋपर वाले के respect में आगे जा रहा है इसका मतलब नीचे वाला block उपर वाले के respect में आगे जा रहा है पीछे नीचे वाले के कौन से है работать Jahre पूरा की पूरा समझाया रख और इसको देख सकते हो, मैंने टीव बात करते हो, मैंने टीविए गिविए वाइट मुग इंटु एन वह बता जाता हूं, तो Fk इस एकल टो मुग के इंटु एन, n is the normal force, और मुक को बोलते हैं, coefficient of kinetic friction, ठीक ना, तो Fk is given, friction force के होता है, mu into n होता है, friction force के होता है, mu into n, friction Fk is equal to mu k into n, mu k मतलब kinetic friction का coefficient, ठीक है, इतनी सी बात की गई है, ज्यादा कुछ बात निकी गई है, आगे देख लगते हैं, एक और चीज जो मुव होता है वो चौंस्टन होता है निचर अब सर्फेस नेचर अब सर्फेस नेचर ओफ तो सर्फेस बोट के ओपर ब इस्टिल को बरहो के तो अलग आयाज गर इस्टिल के अनुरूपर को रगाएंगा, इस्टिल के नोई पुट्र Inc. होर्ष पर आएगा, उसके अंतर भी डिपेंड करेगा, स्टिल कितना है, स्टिल के ओपर क्यों बस नेचर अगी निखा गया है नाहीं और यह उर्येशन पर चाहे एक ब्लॉप को तुम चाहे मैं पावर बैक को ऐसे लेकर जाओँ उस पर डिपेंड नहीं करेगा इसके अलबा किसी चीज पर डिपेंड नहीं करेगा तो यह अपना अपना कोफिशेंट रोफ काइनैटक त क्वेशन है कोशिन कर लेए फटाफट से है यह भी बहुक अफ मास्स 20 kg is pulled by applying horizontal force 20 kg 20 kg नूगे 2.5 फाइन फॉर्स फिक्षिन फाइन फॉर्स फिक्षिन क्या होगा फोट सफ रिक्षिन फीवर्स फिक्षिन फटाइन मुब करिंटो एड यह नौर्मल का पिली होगा नौर्मल का बिली होगा अची के बराबर होगा त्विक्शन तब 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 करता है जो बॉड़ी बॉडी मोरी रिले applicable लेकिन अगले मरी करेगे अलमारी बॉत भारी से महår 생각 कर रही अगर तो इसका मतलब कोई ना प्रोट होगा भी इसका मतलब इस तरफ से च्टा नहीं कर रही इस लिए इसे कर अलमारी ग्राउंड के रेस्टेक्ट में मूव नहीं कर रही इसके इसी फिक्षिन को हम क्या बोल जेते हैं ठीक है दा लेवरर्स पुछ दा अलमारी तोर्स लेफ्ट एंड फ्लोर एग्जर्स ए फिक्षिनल फोर्स ऑन दालमारे तोर्स राइट इस इन एग्जाम्पिल ओफ टीक है तो यह होगे संपल सफद्टा तो स्याघ्डिकर फिक्षिं में क्या आद रिखना है तुमको वैन देरिस लू रिलेटीव दिटिव होग। ऐसा रिंपोर्टेंटल बोलटेंस को सब्साइब लेकिन पाम आद लेकिन मोशन होना चाहिए तो स्लाइडिंग की पर आद समझे लोगे तुम बात करते हैं इसके मैगनिटूड किसका मैगनिटूड क्या होता है अब इसके लिए एक बहुत इंप्रेस्टिंग से एक्जाम्पिल लिया जाते है जैसे मानदों एक ग्लॉग रखा हुगा है एक ग्लॉग रखा हुगा है इस पर फोर्स लगाया वन न्य इसका एक्सेलेशन हमेशे जीरो आ रहा है इसका एक्सेलेशन हमेशे कितना आ रहा है जीरो आ रहा है हम मानके चलते हैं ऐसा मुझे बता हो जब एक्स की वैल्यू वैल्यू क्या होगी बन होगी क्यों होगी विकॉस एक्सेलेशन जीरो है नेट फोर्स जिरो ना चाहिए ऐ तो एक प्रिक्षिन का फॉर्स लगाया वन नूटन का और बॉड़ी मुव निकर रहे इसका मतलब फ्रिक्षिन का फॉर्स इस्टेक और इस्टेक यह इसकी फिक्स्ट वैली नहीं होती है इसकी फिक्स वैली निवी इसकी वेली वेली होती है इसकी यहां पर यहीं सब लिखा हुआ है As the applied force increases, the friction force also increases जितना हम applied force को increase करेंगे, friction force भी increase करेगा लेकिन एक point of time ऐसा आएगा, जिसके बाद albari move करना चालू कर देगी एक point of time ऐसा आएगा, जिसके बाद albari move करना चालू कर देगी तब हम कौन सा friction यूज़ करेंगे, kinetic friction एक point of time ऐसा आएगा जब हमारी move करना चालू कर देगी उस point पर हम क्या करेंगे kinetic friction को लेकिन उससे just पहले का friction था उससे just पहले का friction था उसकी कुछ ना कुछ maximum value आ गही होगी तो इसलिए हम बोलते हैं कि friction का variable force होता है और इसकी maximum value होती है 0 से लेके Fs जो होता है वो एक Fs max तक जाता है 0 से लेके friction static के value friction static maximum से लेके 0 के बीच में कहीं ना कहीं रहेगा friction static का value 0 से लेके maximum value तक कहीं रहेगा इस value को भी जब हमने force को cross कर दिया हमने जब इस value से ज़्यादा मानलो इसका value 10 आ रहा है तो जब तक मैं 10 newton का force लगाँगा तब तक तो सब ओके है मानलो इसका value 10 आ रहा है maximum वाले friction static का तो जब तक मैं 10 newton का force लगाँगा तब तक सब ओके है लेकिन जैसे ही मैंने 11 newton को force लगा दिया तो पहली बाद तो friction static act नहीं करेगा अब काइने टिकेट करेगा अब motion चालो हो जाएगा और friction की static value कितनी है maximum 10 लेकिन friction की static की value 0 स 1 के 10 तक जा सकती है friction की static की value 0 स 1 के 10 तक जा सकती है और जो तुम force लगाँगे वो अपने आप adjust करता रहेगा तो यह सब इसके निदर लिखा हुआ है when the applied force exists this maximum friction fails to increase its value in slipping starts the maximum starting friction that a body can exert it on the limiting friction तो इस चीज़ को क्या बोल लेते है यह limited maximum इसकों बोलते है limiting friction इस चीज़ को क्या बोलते है limiting what is limiting friction क्या limiting friction 3rd type का friction है नहीं limiting friction static friction की maximum value है दो तर एक friction होते है kinetic और static kinetic कब लगता है जब बोड़ी इस रिटिव रहे स्लिपिंग कर रही होती है kinetic अब लगता है जब बोड़ी स्लिपिंग कर रही होती है static अब लगता है जब बोड़ी स्लिपिंग नहीं होती static अब लगता है जब बोड़ी स्लिपिंग नहीं होती लेकिन जो static friction है उसकी maximum value होती है जो static friction है उसकी maximum value होती है उस maximum value from liberty friction बोलते हैं, limiting friction कोई नएया type का friction नहीं है और उसका हमने क्या नाम दे दिया, उसका हमने नाम दे दिया, mu s into n, what was the kinetic friction value, mu k into n, यहां पर हमने coefficient of static friction बोल दिया और n से multiply कर दिया, तो इसका मतलब क्या होगा है कि friction की जो value है वो 0 से लेकि mu s into n तक जाएगी और जो mu s से वो भी उस सब पर depend करेगा, nature of the surface पर, mu s भी जो है वो nature of the surface पर depend करेगा, area पर depend नहीं करेगा, अगे चलते हैं, तरी सब इसमें लिखा हुए, यह सब सम्झाय हुए, यह सम्झाय हुए, यह सम्झाय हुए, यह सम्झाय हुए, आप पर सकते हूं, आगे जाके, ठीक है, एक कुस्टन देख लेते हैं, एक बार और पढ़ लेते हैं, once again, एक बार और पढ़ लेते हैं, once again, we emphasize that the mu s into n is the maximum, maximum is in the bold letters, possible value of friction, that can act between the two bodies, the actual force of static friction may be smaller than mu s into n, तो देखो, यहाँ पर लिखा हुए, f s, हमेशा f max से कम रहेगा, f s, हमेशा friction की maximum value से कम रहेगा, और maximum value कितना हुए, mu s into n, कोशन देख लेते हैं, again a very beautiful example, जिसमें तुमको पहले है, decide करना है, friction का force कहा लग रहा है, कैसे लग रहा है, और फिर कोशन को करना है, देख थे हैं, a boy is sitting on his horse, whips it, horse को whip करा, the horse is speed up and average acceleration of 2 meter per second, और से, और से, उसके ओपर एक boy बठा हुगा है, वाइब बठा हुगा है, वाइब को मांस दे रखा 30 के जी, 30 के जी है ना, बच्चा आई है बिल्कुल, बच्छ बच्छिस्पन की, अगे जलते हैं, अगर फिक्षन ना होता है, तो गोड़ा आगे निकल जाता है, पीछे नहीं गिरेगा बच्छिली में, गिरेगा वहीं पर गिर जाएगा, हमको लगता है, गोड़े के रेस्पेक्ट में पीछे गरेगा, यह मैं समझा चुक हूँ पिछले चैप्टर में, नूटन स्लाइड बैक, बच्छिस्पन की नहीं करा, अब हम बात करें, बोई का अगर एक्सेलेशन हे तो बोई की ऑपर फोर्स भी होगा, पॉर्स आगे की तरफ होगा, कौन लगा सकता है फोर्स? घोड़े की जो सीट है, घोड़े का जो टॉप सरफेस है, जो सैडल होता है, पना फोर्स लगाएगा, वो फिक्छिन फोर्स ल तो इस friction को हमने μूस और फिर यू के न से भी नहीं जाना हमको, friction force के बरावन है ना, और force mass into acceleration दी होता है, तो mass कितना है बहुता है, 30, acceleration कितना है, 2, friction force कितना है, 60, mass कितना है बहुता है, तो ये देखो, physics में इस इंपोर्टेंट होती है, ऐसा नहीं कि friction का formula बता दिया, मूस इंटो एं, मू के इंटो एं, अब सर्व मू के तो दे ही नहीं रखा, मूस तो दे ही नहीं रखा, कैसे करेंगे, नहीं, friction force भी है, friction force भी है, और force की हर value mass into acceleration भी होती है, friction is also a force, force की हर एक value mass into acceleration भी होती है, इस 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 कान से कितना है, 60, आगे देखते हैं, if the boy slides black during the acceleration, what can be said about the coefficient of static friction between the horse and the boy, अगर boy slide कर रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, friction की value 60 आ रही है, चलब एक बार हम friction को, mu s into 1 करके देख लेते हैं, कितना है, friction कितना है, 60, mu s, n कितना है, normalization 30 into 300, तो mu s का value कितना है, 0.5, 60 upon 30, 0.2, इसका क्या मतलब हुआ, ये तो मैंने equal to कब लगाया है, जब friction मेरे को mu s into 1 प्रोवाइट कर रहा है, friction मेरे को वह प्रोवाइट करेगा, लेकि अगर, mu s की value 0.1 से कम हुई, तो friction की maximum value 60 से कम हुजाएगी, अगर, mu s की value 0.2 से कम हुए, तो friction की maximum value 60 से कम हुजाएगी, लेकिन बॉय को आगे जानेंकिन 60 का force चाहिए, अगर friction की maximum value 0.2 से कम हुई, अगर mu s की value 0.2 से कम हुई, अगर mu s की value 0.2 से कम हुई, तो friction की value 60 से कम हो जाएगी, लेकिन boy को आगे move करने के लिए 60 का course चाहिए ही चाहिए, मतलब तब boy पीछे slide कर जाएगा, इसका मतलब coefficient of friction 0.2 से कम है, ऐसा हम बोल सकते हैं, तो दो answer मिलेंगे आपको 60 और 0.2 से कम देख लो आगे, 60 और 0.2 से कम की mu s is less than 0.2, ठीक है, इसको पढ़ भी लेते हैं, next लिखते हैं, finding the direction of static friction, direction of static friction, ठीक है, काइने को समझ में आ गया, तो देको direction में अल्रडी बता चुका आपको, जो मैंने बताया था, हम इसके examples देख लेते हैं, इसमें क् इसमें बताये है, कि A block के B block है, block B is pulled by a force F towards right, suppose the force is small, F is small, blocks move नहीं कर रहे है, blocks move नहीं कर रहे है, कौन से friction लगेगा, static लगेगा, let us focus our attention on the upper block, उपर पर पर, मैं बत समझा रहे हैं, यह है, यह है, यह है, यह है, यह है, अब इसमें क्या बोल रखा है, ground पर friction है कि नहीं, इसम में placed on a horizontal table, इसमें लिखा नहीं हुआ, the upper block is rest, does the resultant force on the newtons, there is no other rational force, as the force the two blocks move together towards right, ठीक है, यह ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो इसमें 2 case ले रखे हैं, इसमें 2 case ले रखे हैं, पहला case क्या है, कि पूरा की पूरा जो body है, वो rest पे है, rest पे हैं, तो कि यह ब्लोक का diagram बनाते है, a block का acceleration कितना है, 0, a पे friction ना तो इस तरफ है, ना ही पीछे की तरफ है, क्योंकि friction force होता तो acceleration होता, लेकिन फूरी की पूरी की पूरी चीज़ रखे है, इसका वाले friction force है ही नहीं, दूसरा case बनाते है, कि अब दोनों की दोनों आगे move कर रहे हैं, लेकिन same speed से, same acceleration से, इसका भ friction ने help किया है, मैं समझा चुका, तो इसमें क्या लिखा हुआ है, notice that it is the friction on the upper block which accelerates it towards right, notice that it is the friction on the upper block which accelerates it towards right, friction है जो इसको accelerate कर रहा है, उल्टा नहीं है, friction पीछे की तरफ नहीं होगा, तो यह तो इसको direction है, another way to find the direction of study friction is as follows, for a moment consider surface to be frictionless, तो मान के जो friction नहीं होता तो क्या होत तो क्या होता, उसके हिसाब से in the absence of friction, the bodies will be start slipping, तो उसके हिसाब से friction direction, निकाल लो, such that friction slipping को रोखेगा, यह मैं समझा चुका, ठीक है, laws of friction देख लेते हैं, तो पहला लोग देख लो, अगर body slip करेगी, slip करेगी over each other, तो kinetic friction लगेगा, kinetic friction लगेगा, kinetic friction लगेगा, कि तुनाद मु अले जा रहे होगी, तो friction force पीछे लगेगा, अना, respect, relative relative respect important है, respect important, third, bodies if flip करेगी, इचा अदर की उपर friction का को से लगेगा? static, स्टाटीक की maximum value कितर रही होती है, मुई स इंट ल, और मुई स इंट ल से छोटा है इगा static friction, next, the friction force does not depend on the area of contact, as long as the normal is same, friction area of contact को depend नहीं करता, अब यह हम देख लेते हैं मुएस के वाल्यूस देखें को कुछ-कुछ तो जितना रफ होगा उतना ही मुएस होगा देखो तुम 1.6 है मतलब बन से उपर भी होता है कॉपर और कोपर के बीच में और चोटा है गुट और वुट के बीच में 0.35 है टाफलों आंटेफलों के बीच में 0.04 है अब नटेफलों पताईयो तमको नॉने स्टीक होता है छे से काफी काफी फ्रिक्ट्फिन हो जाता है काफी फ्रिक्ट्पी जाता है अब अन्ड़स्टेंग मैं क्लिवाच में पिलें बात कि थी लौस अजीन के अदर की जो भी सारे तो इसमें तक्सफिर बताइए कि सर्फिस कितना भी स्मूध हो जैसे इसमूध लग रगा तुमको लेकिन अधर इसको बहुत जदा मैंगनिफाय कर दोगे तो पहले तो इसमें बताई गई पहले तो फिर आगे क्या बताई गई है कि जब भी दो बादवाद को साथ में रखत बांड़ी को होते हैं तो अनर्जी भी निकलती ही टेडंव कर्म विक तीट रखते हों बॉंक हो जाती है नाख पॉराणंस के साथ कलबाद भेसặc अलड़ी कSho यह सारी की सारी चीज़े लेबोरिटरी मेथर टू मेजर फिक्षिन कोफिशेंट तो मेथर समझा लेते हैं इसके नदर हम एक लिए इंपोर्टन कोशिण भी कर लेंगे एक तरह ठीक ना देखते हैं पहला मैथन ये पढ़ो इसको खुलते टेबल मैथर टो यह करते हो तो लोग च्वल्थ के नदर याश्परिम्ट पहला है ओर की टेबल इसमें क्या करेंगे इसमें ब्लॉक ले लेंगे यहां पर पुली लगा देंगे और यहां पर पैन लगा देंगे इसमें मास इसको तुम डाल सकते हो इसमें मास इसको तुम डाल सकते हो अब क्या होगा इस ब्लॉक का मास पता होगा मास है ऊए तो इसके नॉर्मल स्टेटेक्शन दम्रों कितना उर्जाफर consort आ टिकना आ Bear किन से की बड़ाबर हो रहा हो रहा है आप लिए तो क्या होगा इस परइंज की बरभातisi वह कि फोगी उपर भी टेंट्स फोगा और टेंचिन यहां कि mg के बराबर होगा इसको नवान बोला होगा आपने एक्जैक्टि देख सेंकंगे किसको देख को यह किसको लिए नवान बोला है क्योंकि उसी साफ से एक यह काम कर लेंगे पूरा की पूरा so suppose the weight of the block is double liquor and the weight of the hangar togetherес year is 24 तो िंदर्वली वन बोला हुआ है और सकाथटीग किके बरावर जोगे दुं आ आप क्या होगा आगे अब आगे देखते हैं अ हाँ तो अब क्या होगा कि अपन थोड़ा थोड़ा इंक्रेस करता रहेंगे और दब लॉग जस्ट स्ट्राइट तो स्लाइट को यह कैसी कंडिशन आएगी कि ब्लॉग्स जश्ट स्लाइट करना चालू हो गए ब्लॉग्स क्या होगा जस्ट स्लाइट की कंडिशन में दस्ट स्लाइट केम क्या होगा कि आगे जो टेंशन लग रही है इस डटन की बाद करने में पुछे पेंशन को किसके बाराब रहुत दूंगा Fs Max और Fs Max की value कितनी होती Mu S into n और N का value कितना आगे यहां से W1 तो मारे पास क्या आ जाएगा कि W2 is equal to mu s into W1 ऐसा कुछ हमारे पास result आ जाएगा ठीक है यह रखका यह एक छाने चेशन के हम जाएगे थोड़ा थोड़ा इसमेर से based Allegra वाPeast исп को कोषी हैंगे चलाने की ड़का चलता रहता है तौं-प क्यानिक वॉपला एक थक लिएंगे घॉञेंगे अधे लेका, यह एंस होदे आधे से लिकाह, एसवानर को अधेक हो वो थोड़ा से कम होगा वेट को थोड़ा सा में हटा दिया था था ठीक है तो W2 डेस बोल दिया इस पर आगे देखते हैं कि आगे तो सेम काम करेंगे दूसरे चाहिए मैसे दूसरा मेट अखिया होगा मैं इसको इनक्लाइन करने चाहिए अगवा इसकी हैं यहां पर इसकी कर सकते हैं तो मैद को एचस्ट कर सकते हो तो हम एक ब्लोग एड़ेस्ट रखेंगे ब्लॉक रखेंगे इस पर मास M का, W1 होगा इसके इंदर साथ जो भी है, ठीक है आप ब्लॉक रखेंगे, अब क्या होगा, इनिशले तो ब्लॉक करेगा नहीं, बहुत स्टिफ करोगा तो मूफ करेगा, तो जब मैं हाइट को धिर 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 इंक्रीस करना चालो करूंगा, मत देखो यहां पर यह देख लो, इस हाइट को तो मैं एड्जेस्ट कर सकते हो, यह डीप इस्टेंस है, यह एंगल ठीटा है, तो टैन ओफ है, इसके अपन को जोरत नहीं पड़ेगी, इसमें M G बोला हुगा है, ठीक है, अब देखो, मैं समझाता हूँ क्या हम पार, इसका M G साइन ठीटा लगता है, एक नॉर्मल रियक्शन होता है, उसका वैल्यू M G कॉस ठीटा के बराबर होगा, वही मैं M G को रिजॉल्व करता हूँ न, दो फोर्सिस के अंतर वापर से बता जाता हूँ लिए अंगल ठीटा है, अगर होरिजॉंटल और प्लेन के अंगल प्लेन के वीश में अंगल ठीटा होगा, वैटिकलो पिछले लेक्शर से में कािनम चैण में ट falt mods में बढ़े होरिच है हमें Mg ठीटा होगा। एंगा वेलू हमेशें एंगी नहीं होता है एंगा वेलू एंगी कॉस्ट इटा होता है ठीटा के भी जिरू होती है तो एंग इक्वल टो एंगी बन जाता है ठीक ना और पीछे फ्रिक्षिन फोर्स लग रहा होगा अब जैसे जैसे तुम ठीटा को इंक्रीस करते जाओगे वैसे डियक्रीस करेगा फ्रिक्षिन का जो फोर्स आफ वह भी इंक्रीस करेगा वह बें के वो तो self adjusting होता है friction का force से वो भी increase करता रहेगा इसलिए rest पर है f constant नहीं है जैसे एंगल चेंज कर रहे हैं वैसे वैसे में गीज़ कर रहा है mg.s थीटा भी increase कर रहा है और friction का force है वो भी increase कर रहा है किटा चेंज कर अब ही भी स्लाइट निकारा खीटा चेंज कर अब भॉक पर साइट करना चालोपर रहा है उस के लिए क्या क्या equations आजए हों बहुंद का रहा होगा वह एफस्स मेक्सिमूं के बरहापर आजाएगा कर दो एफ्स निट्वा नगए ने और यह मैक्सिमुम वैल्यू अब यह जो पारी लेकिन जश्ट उससे पहले अंजी साइट इडा को नहीं रोख पारी जश्ट उससे पहले हो एम्जी साइट टूरा को नहीं रोख पारी तो लिमिटिंग के निदर किया हो गया, μूस mg cos theta, this will be equal to mg sin theta, μूस mg cos theta, जो friction की value है पीछे की तरफ, वो mg sin theta के बरापर हो जाएगी, पीछे की तरफ जो value है, वो up the incline और down the incline के बरापर हो जाएगी, इसको देखो, mg mg cancel हो जाएगा, तो 10 theta is equal to μूस आजाएगा, यह दीरे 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 ऊपर करा, जिस particular angle पर वो slide करना चालू कर गया, जैसे अगर मेरे को इसका coefficient of friction निकालना है, इसका coefficient of friction निकालना है, इस डब्बे के साथ, तो मैंने इस डब्बे को रखा, मैं थोड़ा टेटा करा, slide नहीं करा, थोड़ा टेटा करा, अब slide करें गया, वापिस दिखते हैं, इस पर भी slide नहीं कर रहा, थोड़ा सो और यहाँ पर fine tune कर लेते हैं, इस पर भी slide नहीं कर रहा, इस पर भी slide नहीं कर रहा, इस पर भी slide आप ये, अगर तुम इसको horizontal angle निकाल लोगे, उसका 10 of tita निकाल लोगे, तो friction का coefficient होगा, यहां अच्छा तरह से जगोँ फिस एंगल पे जस्लाइड कर रहा है यह इस एंगल पे जच्छड कर रहा है कि ऐसदे डिए कि ऑगनर यह दे न यह लेकिन भी तोड़ा से इसको रहा हुआ हुआ है उसे इस एंगल पे अगर नहीं और सिया ऑभी भी नीए आया अभी भी नीएआ थोगा पर भी नीएघर नुब Grace लेकिन थोड़ा हथाँ का मानने पर आगे जा रहा है तो अगे जा रहा है तो यहां तक अपन देख लेकर एसका FBD दो नीचे के तरफ म Gilinti होता है इसको एन अ पिछ ए कि आपु अपिस अ टुछ। किनेटिक ने इस देन loin, इतना एंगल से लिए उन्य इस इसलेगेस इधूक इस सब्सक्रे किस만ों इस इतनी आवा म। अंस। स्टी तो फ्स गोई सें पंडिशन आएगी टैन अफीटा क्या जायगा यूए और यह बराबर यह पॉस एप्टी सेंव बनेगा फोड़ाज पस वोई रहे अंतरा जायगा और कुछ निया ररतीक है तो यह अपने परसे कोश्चिन है तो सके लिए एच देश अपने पर चीज़ रहे हैं कि अगर तुमारे पास से वर मभूख है तो देखो जो रोटेशन मेकनिक्स है उसके एंड में दे रहा है बहुत चोटा साहिक पारेग्राफ कि वाय दो जो जो रोलिंग बाड़ी स्लोर डाउन तो उसमें तुम पढ़ोगे रोलियों फ्रिक्षिन एक्षुली में क्या है यहां पी भी त्रेंचे से एक्स्प्रें नहीं कर रहा है अब इतना समझ लोगी के लिए कि अगर मैं किसी बोड़ी को बिना पईयों के और पईयों से चलाता हूं तो पईयों से चलान जहां भी दो चीजे वह रही होतीी हैं में ब्रोटेटिंग चर्रें लगा देते हैं रोटेटिंग पार्टिंग इस प्रिक्षिंग अगर्वास बोट वोटू कुं नो काम हो जाता है इनटीग विंट पर इसे लिए खरू को यहां सब्स यहीं परूरी क काहले है घट भीं तो next हम चालो करेंगे salt examples, salt examples का level IIT advanced तक का level है, IIT advanced को जो question से friction में करने का तरीका वो ही होता है, बस lengthy होते है friction के सवाल थोड़े से, वो भी last के दो दिन सवाल lengthy होंगे, बाकी मैं short tips बता ही दूँगा, तो हम short tips से चालो करेंगे salt examples को next lecture में, तो तक के लिए take care, happy nice day, bye. मैं करा था friction के पूरी की पूरी थोरी, वो हमने एक कंटे से भी कम में पूरा की पूरा मैंने बरीफिम होता दिया सब कुछ, तो इस lecture को शुरू करने से पहले salt examples, friction के शुरू करने से पहले आप उस theory को एक बार फटा-फट से गोतुरू कर लिजेए, ठीक ना, हम बिना देर करें चालू करते हैं, first example से, करें घ हम उसा से क्लिए हो हुआ है है तो अब पहले वाले में देखो ऐसा कुछ है कि हम यह कर चुका एक्सपरिमेंट के अंदर कि जो स्ट्राटिक्षन का कॉपिशन्ट होता है उसको निकालने के इवला मैंथड होता है उसके इंतर ठीटा का जो वैल्यू है । ठीटा का वैल्यू है । अब हमको पता है कि मिउच से तो मिउच से ज़स्य गार गा mu s से कम कोई भी angle होगा, उसके slipping होगी नहीं, mu s से कम कोई भी angle होगा उसके block rest करहेगा, तो पहला वला answer तो आगे 10 of theta is equal to 0.3, अब हम बात करते हैं second question की, second question में पूछा गया है, कि theta by 2 अगर angle होगा, तो क्या friction force लग रहा होगा, तो क्या friction force लग रहा होगा, अब कुछ बच्चे इसका क्या आंसर देँ, friction force का value है, mu into n, friction force का value कितना है, mu into n, तो mu की value डाल देंगे वो, और n को लिखदेंगे, mg cos theta, नहीं, friction force की maximum value है, mu into n, friction force की maximum value है, mu into n, actually में friction force क्या है, यहाँ पे rest पे है, rest पे क्यों है, because theta by 2 है, तो स्लिपिंग नहीं होगी इसका मतलब क्या हो गया कि इसका मतलब क्या हो गया कि अधिस्ट करेगा और अधिस्ट करेगा तो अधिस्ट के बरावर आजाएगा तो एमजे इंटू साइन फीटा वाई तो हमारा दूसरा अंसर हो जाएगा तो पहले आंसर की होगा टैन अफ टैन फिटा इस इकल टो जिड़ो पैंट थी तो पैंट थी विए सिकल टैनिवर्स 0.3 और दूसरा अंसर के होगा एमजे को जान बर्टों प्रिकोर्देब रिडिट कि भुच्ट कॉच्ट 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 पहले पाज दूसरे कोश्चिन के अंदर भी स्टाटिक फ्रिक्शन वाला काम हो रहा है इसका मतलब क्या हुआ इस प्रिक्शन वालोक हो sulphur a जानओ किया हुआ कि से फ्रिक्शन का पूर्स व neither 20 के बराबर होगा, no matter what is the value of mu, no matter what is the value of mu, friction का जो force 20 के बराबर होगा, तो पहला answer है, how much friction force on the table, the table is applying on the block, table block के उपर कितना friction apply कर रही है, तो कितना answer होगा 20, तो पहले का answer 20, दूसरा है, what can be said about the coefficient of static friction between the block and the table, तो मैंने बता है, friction है 20 है, n 40 है, एक बार अगर friction force का maximum value निकाले, तो mu into 1 आएगा, which is equal to mu s into 40, friction force का maximum value कितना आएगा, mu s into 40, हम जानते हैं, जो friction value है static, हम जानते हैं, जो friction value static है, वो 0 से लेकिए इस से चोटा होना चाहिए, 20 is less than or equal to mu s into 40, 20 is less than or equal to mu s into 40, mu s into 40 maximum value है, 20 is less than mu s into 40, मतलब mu s का अगर में बाज करूंब तो it is more than or equal to 0.5, 20 upon 40 is 0.5, mu s is more than or equal to 0.5, तो दो अंसर के हैं हमारे पास, f equal to 20, और mu s is more than or equal to 0.5, तो आप देख सकते हो, f का value 20 है, mu s is more than or equal to 0.5, थर्ड देखते हैं, question number 3, तो मैं आगे बढ़ने से पहले आपको बता देना चाहता हूँ, कि जैसा हमने पहले किया था shortcut counter से बिना tension निकाले, अगर आपने lectures मेरे loss of motion के निके तो वो देख लो, जैसा हमने loss of motion में किया था, बिना tension निकाले, short cut technique से net force upon net mass acceleration होता है, वैसे हम यहाँ पर कर लेंगे, हाँ, अगर tension की बात होगी, तो अलग से निकाल लेंगे, अब क्या बोला है, the coefficient of static friction between the block of 2 kg and the table shown is mu s equal to 0.2, तो यह बना लेते हैं, पूरा की पूरा figure अपन, ठीक है, इतना करने के साथ ही मैंने यह भी लिख दिया, कि mu s का value 0.2 है, mu s का value 0.2 है, normal का value 20 है, तो friction का maximum value कितना होगा, static का mu into n, mu s into n, मतलब की 0.2 into 20 मतलब की 4, 2 to 4, तो 4 Newton का friction maximum लग रहा होगा, 4 Newton का friction maximum हो सकता है, अब यह क्या बोल रहा है, what should be the maximum value of small n, small n यह है, so that the block does not move, so that the block does not move, तो बहुत simple question कोई दिक्कत नहीं है, हमको पता है, कि यहाँ पर tension होगा, यहाँ पर tension same होगा, because string same है, और यहाँ पर tension का value है, अगर मैं इसका इपर बनाऊ, तो mg के बराबर होगा, tension का value mg के बराबर होगा, और move कराने के लिए tension का value friction force से जदा होना चाहिए, इस block को move कराने के लिए tension का value friction force से जदा होना चाहिए, तो लिमिटिग में कितना होगा इक्वल टॉ मिसमें मैक्सिमूम केस के लिए मैक्सीं कितना हो सकता है पूपुम्रेटन टेंशन जो आंसर आजएगा अपना दिए पूर तो यह सब कैलकुलेशन से सारी की सारी यह कोश्चन नीचे आ गया यह कोई बहुत नीचे आ गया है थोड़ा सा देख लेते हैं तो यह देख लो 0.4 के अपना आंसर हो गया अब नेच्ट कुश्चन फूर्थ कुश्चन वह इंपोर्टेंट कुश्चन है जो इसमें मैं बता है था कि फिक्शन की डायरेक्शन पर गरबड नहीं करना है आपको ठीक ना कोश्चन नमबर फूर्ट देखते हैं स्मॉल एंप कैपेटल यहां पी म्यू का व नहीं बराबर है वाट मैक्सिमॉम फोर्ष कन भी अप्लाइट फू देप्लोग सो देंट ब्लॉग तो गयदर ब्लॉग को टुगेदर मुव करना है कौन सा फ्रिक्शन लगेगा का इनटीक या फिर इस्टैटिक पहली बात तो इसने इस्टैटिक और का लगसे दिया भी फोर्ष का मतलब करने के लिए मैक्सिमं फोर्ष उससे वह थेज्ड़ तक मां दिया नीचे ब्लSky पेंगर जाएगा इसका मतलब इसका मतलब उससे ज़्यादा force लगा दिया उससे ज़्यादा force लगा दिया तो friction जो होगा kinetic में convert हो जाएगा मतलब just maximum force पर क्या हो रहा होगा इसकी maximum value रीच ओरी होगी static friction की just maximum वाले case में क्या होगा इसकी static value रीच ओरी होगी maximum वाले case में एक रहा है कि इसका मतलब किया होगा जब force maximum होगा तो जब friction का value आ रहा होगा जो friction self-addestim होता है जब force maximum होगा तो friction का value आ रहा होगा वो new into mg के बराबर आ रहा होगा अब इस सब को भूल जाओं मुझे पता है ब्लॉक और को में मान सकता हूं इसको एक्सलेशन कितना जाएगा F upon M plus M इसको प्लॉक पॉर्स लगाउंगा तो एक्सलेशन कितना हो जाएगा अब बात करते हैं, इस zij करते हैं, कि friction फिक्षे लगाँ रीते हैं, कि Kingdom की में बता हुद की बता धर्यक्षणा क्वेक्षण अलगा है, रिक्षन उसको जाने हेगा मतलब फर राह रहा है फिर्टिन के वैंग सी होच होचOoh休ं SMITH का गिबाए इसको इसको कम्बाइन करेंगे तो फिपना गया हमारे पास F is equal to M plus M into A M plus M into A What is the value of A? M plus M into A What is the value of A? M plus M into M U G Force का maximum value कितरा हो सकता है? M plus M into M U G उससे ज़्यादा force का value अगर होगा उससे ज़्यादा force का value होगा तो slipping चालो हो जाएगी Friction force तब दो तरह ही लगड़ा होगा लेकिन block साफ़े move नहीं करेंगे तो M U G into M plus M Next देखते हैं question number 5 तो याद रहे अभी तक 4 question में हमने बात कि static friction की अभी यो question है kinetic friction का अभी तक हमने बात कि static friction की अभी यो question है kinetic friction का ठीक है? देखते हैं इस question में क्या है? क2 आप ख़ ळ्याब क्याहको क्या है इस बात कुष्ध क्यश्फ घूजब में जरे बार पार नाज बार आख कर दो घॉजब एंगादार बार आख कृ घ। झाल झाल सब्सक्राइब एक बार समझा देता हूं क्या हो रहा है एक ब्लॉप के मास हैं का उसका एक्सलिशन हम जानते हैं अगर 30 डिगरी पे होता तो जी बाई टू होना चाहिए था अगर फिक्शन अप्लाई नहीं होता तो ब्लॉप का एक्सलिशन कितना होता जी साइन 30 यहां पर सब्सक्राइब गदिशन कितना होगा हम यह यांद इक लो अच्छे से कि इसके रहूंग जो होता है सब्सक्राइब जो खुछा होता है इसके अलोंग जो आ होता है रहा घूटop 선 लिखुँघूँगा इस एक्सिस माद violation लिखुँघूँगा इस तरَّफ काŃस M также सब्सक्राइब करेंगे तो मियू आएगा वन अपॉन टूरूट थी देखेंगे आंसर हमारा सही है कि नहीं तो मियू आगया वन अपॉन टूरूट थी विच्छन अबर सिक्स देखते हैं तो हॉरिजंटल शर्फेस हैं तो हॉरिजंटल स्रफेस हैं हॉरिजंटल स्रफेस हैं दो के दे रखे हैं इसमें बोला गिया है कि इसका मतलब क्या हुआ कि 15 से ज़स्ट फोर्स अप्लाई किया 15 से ज़स्ट थो तो तो स्लाइड नियु और 15 लगाते हैं स्लाइड हो रहा है इसका मतलब 15 पे limiting value of a starting friction आ रही है 15 पे limiting value of a starting friction आ रही है 15 अब 15 अगर force इस तरह लगेगा तो पीछे की तरह friction force लग रहा होगा limiting वाले case में इसका value fs max होगा limiting वाले case में इसका value fs max के बराबर हो जो की कितना होता है mu s into n mu s into n कितना होगा mu s into n कितरे 2.5 kg block है 2.5 kg block है तो n कितना हो जाएगा 25 force का वाले 15 15 is equal to mu s into 25 अभी तक balance होगा थे just limiting वाले case में तो minus का value कितना हो गया 15 upon 25 मतलब की 3 by 5 तो यह तो होगया minus का value अब kinetic friction का value हमेशा static friction से कम होता है kinetic friction का value हमेशा static friction से थोड़ा सा कम होता है मतलब अगर मैं इसको थोड़ा से धक्का मार दूँगा तो 15 से थोड़ा नीचे force पर भी चलता ही रहेगा अब मैं थोड़ा सा धक्का मार दूँगा तो अब static friction के लिए 15 चाहिए था ना balance करने के लिए लेकिन kinetic friction का coefficient का कम होता है इसका मतलब kinetic into 25 का value भी कम होगा तो 15 से थोड़ा सा कम force भी चलता रहेगा मतलब 15 से चला ही देगा तो second case में क्या बोल रहा है कि थोड़ा सा धक्का मार दिया force अभी 15 Newton का है force अभी 15 Newton का है थोड़ा सा धक्का हमारा थोड़ा सा धक्का हमारा gently pushed कि मतलब u तो 0 है time 5 seconds है displacement 10 है तो इन तीनों से क्या तुम acceleration निकाल सकते हो हमेशा आपने kinematics कर रहा हुआ है जिसने भी lecture नहीं देखा kinematics को इसको देख लेने चाहिए कि kinematics में आपने यही बात बार बार repeat किया है करने कहीं की तरीका होता है तीन चीज़े निकाल लो बाकी दो अपने निकाल सकते हैं तो तीन चीज़े क्या है एस यू और टी एस इक्वल टू टू अफ़े टी स्कॉर तो आइस कितना हो गया 10 इस इक्वल टू जीरो प्लस हाफ अब आगे क्या करेंगे अब हम इसका वापिस से क्वड़ी बनाएंगे इस बार ब्लॉक के पास उपर 15 पॉस लग रहा है एक्सेलरेशन कितना है 0.8 और पीछे फ्रिक्शन लग रहा है काइनेटिक नहीं लग रहा है और काइनेटिक फ्रिक्शन का वैल्यू कितना होता है तो हम क्या लिखेंगे? summation of all the force equal to mass into acceleration. summation of all the force क्या हो? 15 minus mu k into 25 is equal to mass. mass कितना है? 2.5. mass कितना है? 2.5 into acceleration 0.8. acceleration 0.8. तो यह चीज़ 2 बन जाएगी देख सकते हैं इसको calculate कर सकते हैं. 15 minus 2 कितना हो जाएगा? 13 is equal to mu k into 25. this thing will become 2.5 into x will become 20. So, this will come here. This will become 13. So, this will become 13 is equal to mu k into 25. तो mu k कितना हो आगे अपने पास? mu k is equal to 13 upon 25. 13 upon 25 will be approximately 0.52. 0.52. 0.52. 0.52 अपना answer आगे. अब मैंने कैसे करा? 13 into 25 गेटरी की बताया होता हूँ. 25 को मैंने क्या कर दिया? into 4 upon 4 कर दिया. 25 into 4 गया बनके 100? 134 जो कितना हो तो 52 upon 100 गया तो यह बनके 0.52. पटाफट से तो इसको दिमाग में कर सकते हो. next दिखते है, question number 7. तो अब इसके बाद 2 question के बाद, 7 और 8 के बाद जो questions है न बोग थोड़े से length दी है. और वो हम करेंगे कोई दिक्कत ली बात नहीं है, उसके अंदर 7 दिखते है. horizontal surface is pushed by force f making theta with the vertical, if the friction coefficient pushed, post मतलब की, force ऐसे लगा रहे है, this angle theta है, if the friction coefficient is new, how much force is needed. तो friction coefficient बात है, force अगे लगाएंगे, ground है, friction पीछे लग रहा होगा, start करने की बात कर रहा है, मतलब friction का maximum value लेके चलेंगे, limiting friction, limiting friction मतलब क्या लेंगे, f का maximum value होगा, fs max, that will be equal to mu s into n, that will be equal to mu s into n, यहां तो बात समझ बाता है, अब क्या है, इस force का जो component होगा, वो इसके n को change कर रहा होगा, क्यों, क्योंकि इस force को गर मैं resolve करूँगा, यह theta साथ में है, साथ में मतलब coexist करता है, मतलब cos आएगा, यह मैं बाता चुका हूँ, vectors के अंदर, तो this will become, इस force का दो component बनेंगे, एक तो इस तरफ, f cos theta, एक इस तरफ, f sin theta, यह दा component बना के साथ, force को cancel out कर दो, इस force को resolve करके, दो components में लिख लिया, f cos theta और f sin theta, इस force को cancel out कर दिया, अब mg नीचे लग रहा है, mg नीचे लग रहा है, mg नीचे लग रहा है, और उपर एक normal reaction लग रहा होगा, और कोई force लग रहा होगा, पीछे की तरफ friction, आगे की तरफ, f sin theta, एक और component f cos theta, नॉर्मन हमेशा उपर लगेगा, mg नीचे लगेगा, तो देखो, vertical direction में तीन force हो गए, vertical direction में अभी N उता था और mg उता था, यहां फिर अगर incline होता था, तो N और mg cos theta होता था, यहां फिर incline होता था, तो mg cos theta होता था, लगिन इस case में क्या हो गया, पहले वर्टिकल में equation लिखो, तो summation of forces in the vertical direction equal to 0, because drop ऊपर नीचे तो नहीं आ रहा, तो हम कहा लिग देंगे, नीचे वाले force equal to ऊपर वाले force, मतलब कि क्या हो गया, N is equal to f cos theta plus mg, this is our first equation, this is our first equation, N is equal to f cos theta plus mg, नीचे वाले सारे force equal to ऊपर वाले सारे force, N equal to f cos theta plus mg, बात करते हैं, X की, X में क्या बोला है, just started, just started मतलब वापस से friction जो है, limiting case में है, और acceleration just equal to 0 ही है, बहुँ भी, just start कर रहा है, तो acceleration 0 के ही बराबर है, आगे चलेंगे तो f sin theta, summation of all the forces, f sin theta minus mu of n, mu of n, what is n, f cos theta plus mg, this is equal to mass into acceleration, acceleration का बेरी just equal to 0 है, acceleration का बेरी just equal to 0 है, तो यहां से हमको क्या निकालना है, हमको निकालना है, how much force, force निकालना है, तो force को निकालने के लिए, force पर एक साथ लेते हैं, तो बन जाएगा, f into sin theta minus mu cos theta, is equal to mu mg, f into sin theta minus mu f, f अब भार आगया, mu cos theta, is equal to mu mg, यहां पर आगया, तो f कितना जाएगा, mg upon sin theta minus mu cos theta, f कितना जाएगा, mg upon s minus mu cos theta, sin theta minus mu cos theta, यह तो force अपने पास आगया, अब यह भी बोलाएगा, कि discuss the situation when 10 theta is less than mu, एक बार इसको practically समझते हैं, 10 theta is less than mu, 10 increasing function होता है, sin increasing function होता है, because sin की value theta के increase के साथ increase करती है, sin of 0 equal to 0, sin of 90 equal to 1, तो sin की value theta के increase करने के साथ increase करती है, 10 of 0 equal to 0, 10 of 90 is equal to infinity, तो 10 की value increase करती है, cos of 0 is equal to 1, cos of 90 is equal to 0, तो cos की value 0 से लेकर 90 में decrease करती है, तो sin is increasing function, 10 is increasing function, cos is decreasing function, खेर हम 10 की बात करते हैं, 10 theta is less than mu, 10 theta is less than mu, मतलब theta is less than 10 inverse mu, तो theta को और चोटा कर रहे हैं, theta को छोटा कर रहे हैं, मतलब इसको ऐसे लेके आ रहे हैं, इस चीज़ को समझ लो, अगर force को तुम ऐसे बनाऊगे, तो move भी नहीं करेगा, थोड़ा टेड़ा कर दो के तो भी तो move नहीं करेगा, क्यों नहीं करेगा, बिकाज अभी भी काफी force इसकी normal reaction को increase कर रहा है, दो चीज़ हो रही है, पहली चीज़ तो normal reaction को increase कर रहा है, और दूसरी चीज़ इस तरफ force of component जादा नहीं, इस तरफ force of component कब जादा होगा, जब force इस तरफ होगा, इस तरफ force of component के तना f sin theta, when is f sin theta maximum, सबसे जादा effective क्या है तरीका move करवाने का ऐसे, सबसे कम effective क्या है ऐसे, बीच में कोई condition आ रही होगी जहां पर movement possible ही नहीं होगी, बीच में कोई condition आ रही होगी और theta को एक level पर लेकर आना ही पड़ेगा, उसके बाद ही movement possible होगी, actually यह बताना चाहते हैं, 10 theta is less than new ही answer आएगा, वो देख रहे हैं कैसे, तो f आगे हमारे पास mg upon s minus mu cos theta, इसमें से अगर हम 10 theta common निकालना चाहेंगे, तो हम इसको cos से divide कर देते हैं, तो हमारे पास क्या जाएगा, mg upon cos common, 10 theta minus mu, mg upon cos common आगया, 10 of theta minus mu, अब तुम देखो कि force है, force एक real force है, और force इस तरह लग रहा है, तो force की value कुछ ना कुछ positive होगी, तो उल्टा force होगी मतलब नहीं हुआ, ठीक है ना, तो 10 theta is more than mu जड़ होगा, तब भी force की value का कोई मतलब होगा, तो force की value का कोई मतलब ही नहीं होगा, इसका मतलब movement का होगी, जब 10 theta is more than mu, movement कब नहीं होगी, जब 10 theta is less than mu, यह चीज़ लास्ट में देख लेते हैं, तो फैल तो हम देख लेते हैं, force आगे अपने पास mu theta upon s minus mu positive, आगे देखो, if 10 theta is less than mu, we have this thing is less than mu, यह जो पूरी चीज़ है, यह less than 0 बन जाएगी, and force negative आजाएगा, तो f negative होगा, इसका मतलब force को आगे हम ले जाएगी नहीं सकते, next देखते हैं question number, same question है, अब इसके अंदर रिंख कर देंगे, ऐसी और हम हम एंदर 10 tension वकर निकाली हुई है, हमको निकालने के जवरोत नहीं पड़ेगी, जाएगी साथ देख लेते हैं एक बाद, तो जैसे maximum value of f by m, so that the system remains friction coefficient of both the context is new, तो यह capital M है के small m है, यह capital M है, यहाँ पूली लगी हुदी है, इसको connect करा हुआ है, इसको connect करा हुआ हुआ है, अगर अगर जे connected ही हारा है, ऐसे कुछ है बना हुआ, ठीटा एंगल है यह, ठीटा एंगल है, ठीटा एंगल स्टीटा, तो ओविएसली अगर movement होती तो आगी की तरफ होती, tension की बिना कर रहा हुआ हुआ, shortcut में वैसे वैसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वरी बात नहीं है, movement होती आगे के तरफ होती है, friction इस पर पीछ लगए, friction इस पर पीछ लगए, पहली बात ही है, दूसरी बात, system rest पे हो और इसकी maximum value की बात की गई है, इसका मतलब limiting के इसकी बात कर रहा होंगे, मतलब यहां पे भी friction की limiting value लेंगे, इसको अटा दो थोड़ा सा, तो एक तो फोर्स पीछे की तरफ यहां लगए, इसके लिए बात करेंगे तो जो pulling force लगए, क्या लगए, Mg sin theta, पुलिंग फोर्स लगए, क्या लगए, capital Mg sin theta, लेकिन इस पे पीछे की तरफ पोर्स लगए, रोखने का, इस पे पीछे की तरफ पोर्स लगए, रोखने बाला, क्या लगए, Mu, इसका नॉर्मल रेक्शन, Mu into इसका नॉर्मल रेक्शन, इसका नॉर्मल रेक्शन कितना होगा, Mg cos theta, Mg cos theta, अब जिन लोग पहली बार देख रहे हैं इस वीडियो को, Mg sin theta, और पीछे मूफ करवाने वाले दो forces, Mu Mg cos theta, आगे मूफ करवाने वाला force जो इसको नीचे लेके जाएगा, जो इसको accelerate करवाएगा, Mg sin theta है, और जो रोखने वाले force है, वो Mu Mg cos theta, अब यह बोल रहे हैं कि system को rest पर रखना है हमको just, तो उसके लिए capital M upon Mg, तो मैंने हम पे एक छोटा सा लेकने में गलती कर दी, तो just limiting case के लिए क्लिए होगा, आगे वाले forces equal to पीछे वाले forces, limiting case के बात क्या होगा, आगे वाला force बढ़ा हो जाएगा, limiting case में क्या होगा, आगे वाला force equal to पीछे वाला force, plus mu capital Mg, cos theta, तो g, g, g cancel कर दो, और उमको m by m का ratio चीए है, तो m को एक साथ लिया हो, capital M into sin theta, minus mu cos theta, जब सेम equation बन रही है, sin theta minus mu cos theta, capital M into sin theta minus mu cos theta, equal to mu m, sorry, क्या निकालना है, capital M upon small m, capital M upon small m क्या आगया, mu upon s minus mu c, वापस से cos को बहाँ निकालेंगे, तो 10 theta minus mu हाजाएगा, वाउपस से valid हो जाएगा, वह चीज़ सेम है, तो हमारे पास क्या आगे mu upon s minus mu c, इसको हम देख लगे answer को, बाकि सब हमारा सेम ही रहेगा, अब इसमें क्या है, उपर की तरफ जो force है, प्लस उपर की तरफ friction का force mu into n2, मतलब mu into mg cos theta, उपर की तरफ क्या force है, यहाँ पर tension, प्लस mu mg cos theta, this is equal to mg sin theta, तो वह यहाँ पर tension cancel हो जाती दोनों में से, तो वापस से अपने answer के आजाएगा, m upon m is equal to mu upon sin theta minus mu cos theta, तो यह shortcut है, tension बिना निकाले, दो equations extra बिना मनना है directly, आगे वाले force minus, पीछे वाले forces, टिक है, question number 9, थोड़ा सा interesting question है, interesting होने के साथ, थोड़ा सा दिमार्ग लगाने वाला है, तोड़ा tough है, लेखते हैं क्या है, 9th question, इसमें भी देने रख़ा, capital M actually, इसका मास, देने रख़ा इसमें, touch हो रहा है, force लगा रहे हैं, अब इसमें पूछा वेया है, consider the horizontal surface below the block is smooth, यहां पे जो mu है वो 0 है, और यहां पे mu और mu, दोनों mu है, same mu है, the coefficient of friction between the blocks is mute, मतब तीनों चीद, इसकेश के और इसकेश के बीच में, find the minimum and maximum force, अब दो force कुछ है, minimum और maximum, पिछले बार maximum कुछ पूछ रहा था, maximum कुछ पूछ रहा था, अब force की minimum value, that can be applied in order to keep the smaller block at rest with respect to bigger block, smaller blocks को rest पर रखना है, मतलब पुली के हिसाब से, ना नीचे आएंगे ना उपर जाएंगे, rest पर ही रहेंगे, चाहे से पूरा की पूरा block move करेगा आगे, तो एक बार यह समझे लो, कि minimum और maximum force क्या मतलब है, तो इस चीज को समझो, मान लो friction बहुती कम है, और force भी बहुती कम है, force को 0 मान लो friction को भी 0 मान लो, तो obviously बार ते यह block नीचे आएगा, यह इसके general tendency है, ठीक है, ठीक है, अब force को तुम increase करोगे तो क्या होगा, कभी तुमने देखा है, कि जैसे, अगर मैं force को increase करूँगा, तो यह समझलो, देखने की बात छोड़ो, अभी practically छोड़ो, यह समझलो, force को increase करूँगा और friction नहीं होता, तो क्या होता, force को increase करता बहुत ज़्यादा होता, और friction नहीं होता तो क्या होता, कि यह force तो इस block पे लग रहा है, तो यह block तो आक जाता, लेकिन उपर वाले block क्योंकि friction नहीं था, उपर वाले block क्योंकि friction नहीं था, पीछे की तरफ move करता, तो यह बाख समझ बार है एक case ऐसा आ रहा है, जिसमें blocks नीचे की तरफ move कर रहे हैं, जब तुम force friction को तो एक बार 0 ही मान के चलो, कि Friction को तो एक बार 0 ही मान के चलो, उसके बार बात करते हैं, अपन enhance respect की, कि force के maximum और minimum का क्या मतलब है, तो force और बहुत कम है और friction भी बहुत कम है, तो force भी ज़िरो मान लो एक बार तो, तो यह block नीचे क्या यह आगे जाता, तो एक पर condition क्या ही, की ऐसे passéक करेगा कि की दूसरे गालों ओर वह जादा है अगर बहुत जादा है तो क्या होगा अगर पॉर्स बहुत जादा है तो क्या होगा कि यह वालavier प्लॉक कर दू का भ्लॉक कर省 कुशिक करेगा लेकिन इसमें यह तो ही रेख जाएगा तो इसमें ड्लवरा पर शड़ने की, यह बाद समझ में आगी, अब एक case में maximum friction का value निकल जाएगा, sorry, force का value निकल जाएगा, एक case में minimum force का value निकल जाएगा, तो SC वर्म में जो calculation दे रखे, हो दे रखे, कि assume कर लेते हैं, force बहुत चोटा है, हमको minimum value निकालनी है force की, तो force अगर बहुत चोटा है, त आगे की तरफ move करेगा, force अगर बहुत चोटा है, तो पहला case क्या कर रहे हैं, तो minimum value और force निकाल जाएगा, तो minimum value और force के लिए क्या motion होना पड़ेगा, यह आगे की तरफ move करने की tendency रखेगा, यह नीचे की तरफ move करने की tendency रखेगा, लेकिन हो नहीं पारा, तो अब कौन र लग रहा है, छोटे वाले पर friction पीछे लग रहा है, इस वाले पर friction ऊपर लग रहा है, और क्योंकि limiting के essentially friction के value कितनी होगी, mu into n, यहाँ पर n1 लिख दो, यहाँ पर n2 लिख दो, direction नी बनाई है, मैंने जिस्ट लिखने के लिए बना दो, mu n1, और यहाँ पर क्या होगा, friction का value mu n2, यह बात समझ में आ गई, दूसरी बात, force लग रहा है, सब साथ साथ बूप कर रहे हैं, तो एक चीज़ तो लिख रहे हैं, कि acceleration की आओगा, combined body का, इसको combined body मान लो, acceleration की आओगा, combined body का, f upon m plus 2, इसको तो अलग से लेके रख लो, इसको बात में उस करेंगे, यह f1 है, friction 1, यह f2 है, f2 is equal to mu n2, ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गई, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे क्या है अब, कि एक equation तो acceleration के लिए बना दी, एक अपन को इसके f बढ़ी, अब पहली मैं एक चीज़ और समझा लेता हूं, कि n2 की value निकाल लेते हैं, वो और important चीज़ है, बात में तुम कर लोगे, तो n2 की value कैसे निकालेंगे, कि इसका acceleration है पूरा के पूरा, ठीक है, तो block m की अगर मैं x-axis की बात करूँ, block m की अगर मैं x-axis की बात करूँ, x वाले motion की सुदू से भी निकाल सकते हैं, वैसे भी निकाल सकते हैं, तो n2 इसको आगे push कर रहा है, मतलब n2 को मैं लेखूंगा, n2 is equal to m into a, n2 कितना आगे m into a, तो ये friction force कितना आगे, f2 is equal to mu m a, अगर मैं इसके fbd की बात करूँ, x-axis में, तो x-axis में इसको आगे कौन push कर रहा है, x-axis में इसको आगे push कर रहा है, n2, धक्काई मारेगा, pull तो करेगा नहीं, तो जब तुम देख रहे हो, तो हवा में इसे, तो ये आगे move कर रहा है, अगर ये आगे move कर रहा है, तो इस पे एक force तो क्या है, n2 का है, n2 इसको आगे push कर रहा है, तो m आगे, तो friction के वैले निकाल ली में, f कितना आगया, mu n2, अब इस बोलों के fbd की बनाने पड़ेंगे, पूरे-पूरे, minus mu into n1 कितना mg, is equal to mA, क्योंकि इसका acceleration पर कितना है, a, ऐसे इसके उपर कौन-कौन से force लग रहा है, एक f2 लग रहा है, एक tension उपर लग रही है, एक mg नीचे लग रहा है, और ये vertically rest पर है, f2 लग रहा है, क्यों, because इसके नीचे आने के tendency है, क्यों, because force लग रहा है, तो f, नीचे mg लग रहा है, उपर tension लग रहा है, उपर f2 लग रहा है, तो इसके लिए क्या है, balance क्या है, because vertically move नहीं कर रहा, ये horizontally इसके उपर move नहीं कर रहा, बट पूरा-पूरा system आगा जा रहा है, इसके लिए equation लिए is equal to mg, तो ऐसे बहुत सारी equations हागई हमारे पास, अब obviously tension का तो कोई काम नहीं है, हमारे पास हमको तो f निकालना है capital F, capital F यहां से आएगा, उसके लिए acceleration चाहिए, तो इन तीनों equation से acceleration, तो end to 2 मैंने use कर लिए है, इसके अंदर, तो इसकोट आदो, तो यह और equation बनी, इन दोनो को add करते हैं, या subtract करें, इन दोनों को subtract करते हैं, उससे क्या होगा, tension, tension cancel हो जाएगा, तो this minus this अगर मैं करूंगा, तो मेरे पास क्या आएगा, mu m a, plus mu mg, is equal to mg, minus m a, मुझे a निकाल के इसमें डालना है, वो a जो होगा, वो force minimum के पोर्रस्पॉंट करेगा, तो a निकालने के ल 1 into a, is equal to g into 1 minus mu, g into 1 minus mu, तो a कितना आगया, a आगया, g into 1 minus mu, upon mu plus 1, तो यह आगया, a, g into 1 minus mu, upon 1 plus mu, तो यह a आगया, तो f कितना आजाएगा, f आजाएगा, m plus 2m, into यह वाली चीज, मतलब g into 1 minus mu, upon 3 plus mu, तो यह minimum force की value होगी, ठीक है, यह minimum force की value होगी, इसके अंदर भी काफिर लंबर प्रोसेस करा हुआ है, देख लो, no force is applied, प्रभाएंट से फिर्ण, a plus b को system मान लिया, acceleration निकाल लिया, फिर fb d बना लिये, fbd देख लेना, पढ़ लेना, पढ़ लेना, पढ़ना important है, इस चीज को अच्छे से पढ़ना, अगर advance की तग्यारी कर रहे हो, खासत और पर main से कर रहे हो, तो भी कर लेना, अच्छे से इसको, नीट वाले बच्चे चाहें तो यह दो एक्जाम्पल लाज से आएगा, ठीक है, तो a maximum में निकाल लेंगे, तो ऐसी a minimum आगे, a maximum आगे, तो force के value कितना आएगा, इस से इसके बीच में, यह किसो को respond कर रहा है, a minimum को, यह किसो को respond कर रहा है, a maximum को, यह किसो को respond कर रहा है, तो यह last सवाल है, 10th question, यह भी ऐसा ही है, सवाल देख लो पहले, diagram diagram में क्या है, एक mass है, मैं एक mass 2kg है, 45, 45 degree के angle है, अब पूचा है कि mass की maximum value क्या हो सकती है, minimum value क्या हो सकती है, कि sliding ना हो, तो maximum value जब होगी, मतलब mass बहुत जादा कर दिया, तो sliding इसकी नीचे की तरफ होनी चाहिए, इसकी उपर की तरफ होनी चाहिए, तेंडेंसी होनी जब इस mass की value बहुत कम होगी, minimum होगी, minimum होगी, मतलब यह इसको खीच के लेके जाएगा, यह उपर जाएगा, मतलब friction इसकी तरफ लगगा, इसकी तरफ लगगा, वापस से हम एक बार calculation करेंगे, उससे वापस से friction force निकाल के, वापस से balance करके 0 कर देंगे, acceleration को, अब देखते क्या है, figure shows two blocks connected by a light string placed on a two, 45 degree angle है, तो रेस्ट है, तो रेस्ट है तो कोफिचिंट कह लेंगे, अब मैं एक solution करूँचन करूँगा इसमें भी एक ही करा वह दूसे का ऊल्टा हो जाएगा तो मैं वह केस्ले लिए मिनिमम बना पहला केस्ले लिए मिनिममम बेल्यू में पर क्या हो बहुत चोटा बहुत और यह आगे जा रहा हो यह पीछे जा रहा हो इस पे जो लग रहा होगा, वो फोर्स लग रहा होगा, Mg sin theta, Mg sin theta कितना होगा, Mg sin theta will be 2 into G, 20, G ko 10 माना है क्या, नहीं माना, मान लो, कोई दिख्कत नहीं है, G ko 10 मान लो, 20 into sin 45, 20 upon root 2, 20 upon root 2, इस पे इस तरफ force लग रहा होगा, ऐसे ही, इसकी अगर बात करें, तो इस पे कितना force लग रहा होगा, Mg sin theta, M into 10 upon root 2, M into 10 upon root 2, पीचे force लग रहा होगा, F1 की value क्या होगी, F1 की limiting value होगी, F1 की value क्या होगी, Mg cos theta, मतलग Mg cos of 45, तो Mg, M into 10, या फिर G को, G से replace कर दो, या फिर 2G लिख दो, यहापे भी Mg लिख दो, जिससे cancel हो जाएंगे, G, G है, Mg upon root 2, Mg cos 45 बतलग Mg upon root 2, ऐसे ही, यहापे जो friction होगा, वो भी कितना होगा, 0.28 into Mg upon root 2, में एक चीज़ दो दचुका बार बार, अलग से tension निकाल के लिखने की ज़रत नहीं है, लंबा हो जाता है, simple से इसको खोल के देखो, आगे कौन सा force है, 2G upon root 2, पीछे 3 force है, यह और यह, आगे कौन सा force है, 2G upon root 2, पीछे force है, यह, यह और यह तीनों रोख में ही कोशिश कर रहे है, तीनों रोख में ही कोशिश कर रहे है, इसका मतलब क्या होगा, just rest पर अगर है तो balanced होगा, तो आगे वाला force equal to पीछे वाला force, मतलब 2G upon root 2 is equal to Mg upon root 2 plus 0.28 Mg upon root 2 into 2, तो क्यों, G से G से G cancel हो गया, M common ले लो, तो यह क्या आगया, M into 2, 1.28, 2 into 1.28 कितना हो जाएगा, 25 to 1.56 is equal to 2, तो M का value कितना आगया, 2 upon 1.56, जो कि मुझे थोड़ा सा गरत लग रहा है, बट देख लेते हैं, इसमें कुछ गलती हो गई होगी, शायद, देख लेंगे, पन क्या गलती होगी है, वो देख लेंगे, पन को भी करनी है, तो काफी लंबा हो गया है, यहां पर इनका calculation, तो 9 by 8 है न, 2 upon 1.56, 9 by 8 है नहीं आएगा, फुसकर बड़ होगी, 1 minus, 1 plus भी है क्या, 1 plus क्यों आ रहा है, 1 plus आना तो नहीं चाहिए, 1 plus tension तो cancel होगा, कुछ गरबड़ की होगी होगी है, अपनने देख लिए, तो t निकल गया, t निकल गया, इनकी equation बन रही है, m into 1 plus mu into s, m into 1 plus, capital M कॉंसल है, 2 के जिली है न, ठीक न, तो, अच्छा, यहां पर गलती कर दिया, इसको अपन न एम लिए, यह भी 2 होगा, इसको M ए, M ए, M ए, लेकिन यह M ए 2 है, यहां गलती कर दिया अपनने, तो यह गलती कर दिया पूरा, तो यह बन जाएगा, इन टू 2 नहीं बनेगा, यह बनेगा फिर, तो इसको 2 बज गया, 2 is equal to M plus 0.28 M plus 0.28 into 2, तो 2 common लेंगे, बनेगा, 1 minus 0.28, 2 into 1 minus 0.28, is equal to M into 1 plus 0.28, तो यह गलती होगी, यह आगे अपने पास भी, तो यह है, 2, 2 मतलब capital M into 1 minus 0.28 is equal to small m into 1 plus 0.28, अब यहां कुछ बच्चे लिख देंगे, सर्थो कुदी confuse है, यह चोटा सा गलती होता है, बच्चों के एक तो तुम लोगों के ना, अगला सवाल भी कुछ पूछ रहा था वो, अगला सवाल पढ़ा नी था मैंने, पढ़ लेता हूं मैं, अगला सवाल है, find the acceleration of either block if M is given the minimum value calculated in the first part, and is gently pushed up the incline for the short while, तो first part में minimum value क्या है, यह M है, M के value 9 by 8 अरी थी, और gently push करा है, तो mu k is equal to 0.25 ले लेंगे, अब वापस से calculate कर लेंगे, तो कोई बड़ी बात नहीं है, वापस से figure यही बनेगा, और gently push करा है, तो यह आगे accelerate करेगा, यह उपर accelerate करेगा, इसका तो यह force यही होगा, इसका भी यह force होगा, यहां पर 0.25 आ जाएगा, यहां पर 0.25 आ जाएगा, हमको M की value भी बता है, net force आगे के तरफ कितना होगा, 2G upon root 2, minus, पीछे वाला force कितना होगा, this plus this plus this, तो इसमें भी देखो, G by root तो common निकाल लो, G by root तो common निकाल लो, M कितना है, 9 by 8, 9 by 8 है था ना, 9 by 8, 9 by 8, plus, यह भी G by root तो common निकाल लिया, यह कितना होगा, 9 by 8 into 0.25, plus, यह minus में चल रहा है, पूरा ना, यह वाला friction force, यह वाला friction force कितना है, G by root 2 common निकाल लो, 0.25 into 2, मतलब 0.5 is equal to, total mass into acceleration, total mass कितना होगा, 2 plus 9 by 8 into acceleration, तो देख लो, यह कितना होगा, इसको calculate कर सकते हो, 9 by 8 कितना हो जाएगा, 1.125, थोड़ा कंदा calculation होगा, बड़ कर सकते हो, ठीक हो, एक्वेशन देख लो, tension निकानल के रूत नहीं है, equation देख लो, finally same बन रही होगी, देखो, यह equation देख लो, एक बार, यह देखके, छोड़ देना, because advance level के सवाल है, बहुत लंबा सवाल है, आदा गंटा लगेगा इस सवाल को तु मागर advance में भी करोगे, यह अपना last सवाल था, equation देख लेते हैं पर, तो यह देखो, capital M, capital M मतलब 2 था, तो 2G upon root 2, बन साथ में नहीं, फिर G upon root 2 को multiply है, mu K के साथ, मतलब 2 into, यह, 2 into 0.25 है, फिर minus, तो minus के नदर यह दो terms आएंगे, तो 9 by 8 तो M है, तो M को common निकाल लो, G by root को भी common निकाल लो, जो की अपन नहीं पर छोड़ दिया, तो now, our examples are over, we will do questions for shared short, these are very important, इससे आपके concepts ले रहोंगे, इससे आपको पता बड़े का direction क्या लेनी है, कैसे लेनी, objective and objective two, सारे important है, उसके बाद exercise, है ना, तो अच्छो ठीक है, take care, have a nice day, bye. Welcome back instruments, हम चालू कर रहा है, questions for short answers, जो की important होते है, because concepts clear होते है, तो for most of the surface using didn't like the friction coefficient is less than 1, muca value less than 1 होता है, but ऐसे जरूरी नहीं है, हम देख चू कैसे theory के अंदर, muca value 1.4 भी था, steel और steel के बीच में, तो is it always necessary, wrong, not necessary, next है, why is it easier to push a heavy block from behind than to press it on the top and push, तो यह क्या बोल रहे हैं कि 2-3 से हम कड़के हैं, एक तो ऐसे push करेंगे F लगाके, एक force लगा रहे हैं, बढ़ यहां से भी एक और force लगा रहे हैं, F1 लगा रहे हैं, यहां से भी force लगा रहे हैं और F1 लगा रहे हैं, जब मैं उपर से force लगाँगा तो normal direction increase कर जाएगा, अगर normal direction increase कर जाएगा, यह जब मैं करवा चुका हूँ, तो जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, विडाउट पहले की वीडियो देखें, वो एक बार देख लो, जिससे समझ में आ जाएगा अच्छे से कैसे calculations होती हैं, तो अगर मैं उपर से force लगाँगा तो normal direction increase कर जाएगा, और दिक्कत होगी कडने में, थर्ड, what is the average friction force, any person has a usual 1 km walk, देखो ये, समझो इस चीज को, friction एक force है, friction एक horizontal force है, अब अगर एक इनसान 1 km walk करके आ रहा है, भूम फिर क्या रहा है, तो हम मान सकते हैं, उसकी जो initial speed है, 3-4 m per second की जो भी initial speed है, वो शायद बाद में भी उसी speed के बराबर रहा होगा, मतलब वो एक मिनट में कर रहा होगा, 15-20 m कवर कर रहा होगा, बाद में भी एक मिनट में 15-20 m कवर कर रहा है, तो आप समझो इस चीज से कि अगर force होगा, तो velocity में चेंज होना चाहिए था, लेकिन या भी velocity में चेंज नहीं हो रहा है, average, तो friction force जब भी average motions होते है, 0 ही होता है, इस ची क्या होगा, 0, why it is difficult to walk on solidize, obvious ही बात है, चलने के लिए मैं समझा चुका हूँ, previous theory plus examples के नदर चलने के लिए भी friction भी ज़रत होती है, तो solidize पे friction मिलेगा नहीं, इसलिए difficult होता है, can you accelerate a car on a frictionless horizontal route by putting more petrol, petrol डालने से कुछ नहीं होगा, frictionless है, petrol डालो, Lamborghini लिया हो, Ferrari लिया हो, जो ल wheels rotating करते रहेंगे, आगे की तरफ move नहीं हो पाएगा, आपने देखा भी होगा, friction काम होता है, तो wheels rotating करने लग जाते हैं, आगे की तरफ movement नहीं होती है, can you stop a car going on a frictionless horizontal route by applying brakes, ऐसे ही brakes apply करने से कुछ नहीं होगा, brakes apply करने से हम क्या करते हैं, wheels को jam कर देते हैं, लेकिन wheels jam होने के इसके पास velocity है, तो आगे की तरफ move करता रहेगा, wheels jam भी कर दिये, तो भी आगे की तरफ velocity है, तो move करता रहेगा, इसलिए कुछ नहीं होगा, चलता रहेगा, spring fitted doors close by themselves when released, तो आपने देखा होगा, कुछ doors होते हैं, उसके उपर spring लगा रखते होती है, तो उसको खोलते हैं, त प्रकम ब्रॉक लगा देंगे, यहां फिर हम एक चोटा से कावच लेके, पोल्ड सरक्यों से नीचे लगा देंगे, है ना, cardboard का कुछ भी, तो if you put a half kg stone in front of upper door, it does not help, आदा किलो का पथल लगाएंगे, तो तो फिर बंद होई जाएगा, कोई लिककत नहीं होगी, the stone slides with the door and the door closed यह तो बंद हो जाएगा, however, if you sandwich, sandwich खाने वाला नहीं, sandwich भीच में करने वाला sandwich, if you sandwich, a piece of wood in the small gap between the door and the floor, the door stay open, तो ऐसा क्यों, ऐसा इसलिए, क्योंकि जो door है, अब मेरे पास कुछ है नहीं है यहां पर, इसको door मान लेते हैं, तो जो door है, जब वो उसको close कर रहे होगा, वो close ह अब यहां पर अगर आपने 1 half kg का stone लगाया, तो जो force रोक रहा होगा, वो half kg के उपर friction force है, वो ही रोक रहा होगा, जो force रोक रहा होगा, वो कौन सा होगा, जो half kg के उपर friction force है, वो ही रोक रहा होगा, तो half kg पर friction force है, वो कितना ही होगा, यह half kg है, इस तो friction force कितना ही होगा, mu into normal reaction और normal reaction कितनी आएगी mu into normal कितनी हो जाएगी half into g इतना friction force होगा लेकिन जब मैं इस door के नीचे एक cardboard slide कर दूँगा तो cardboard का connection floor से भी और door से भी है और थोड़ से tight हो जाता है तो अगर door ऐसा है मेरे पास और floor के वीच पे इतना gap था लेकिन यहाँ पर जब मैंने cardboard लगा दिया तो एक तरह से पूरा block बन जाएगा यह पूरा block बन जाएगा और इसके वीच में जो friction force आ रहा होगा पीछे में अंदर के तरफ आ रहा होगा उसके लिए जो normal reaction मैं लिखने हो और normal reaction उस पूरे का मास लेगा इस डोर का मास प्लस इसका मास तो इसका मास कितना होगा उससे फरक नहीं पड़ता बड़ जो डोर का मास है वो भी न और इसके अंदर आ जाएगा एक तरह से जो cardboard अपन ने लगाया है वो डोर भी उसको प्रैस कर रहा होगा तो डोर उसको प्रैस कर रहा होगा तो डोर के मास का भी उसमें component आएगा तो normal reaction इंक्रीज कर जाएगा और friction भी इंक्रीज कर जाएगा 7th, एक classroom demonstrations of Newton first law is as follows तो यह बता जाता हूँ क्या लिखा हुए इसके अंदर first law जो होता है कि फटा-फट से उसको अटा दिया plastic card को तो coin मीचे गिर गया ठीके ना, यह demonstration होता है first law का लेकिन अगर आप धीरे-धीरे करोगे हाँ, तो पहले जीज़े should the friction coefficient be less or more friction coefficient कम होना चाहिए friction coefficient अगर जादा होगा coin के उपर भी horizontal force लगेगा friction coefficient अगर जादा होगा तो coin के उपर भी horizontal force लगेगा और coin भी आगे move करेगा friction coefficient पहली बार तो कम होना चाहिए एक लिए plastic लिए है लोगाज plastic अगर coin की बेशन friction कम होगा should the coin be light or heavy coin के light और heavy होने से तरह फरक नहीं पड़ेगा समझे इस चीज को क्यों परक नहीं पड़ेगा coin के light यह है भी होने से क्यों परक नहीं पड़ेगा क्योंकि जो friction force होता है वो mu mg होगा तो acceleration जो friction क्या होगा force upon mass वो mu g की बराबर ही हो जाएगा तो acceleration के वर friction coefficient पर depend करेगा किसका coin का coin तो कॉन का acceleration horizontal acceleration तो coin चाहिए से भारी हो या हलका हो coin चाहिए से भारी हो या हलका हो coin का जो acceleration है horizontal वो किस पर depend करेगा capable mu पर अगर mu का value कम हुआ अगर mu का value कम हुआ तो coin आगे नहीं जाएगा अगर mu का value जादा हो या तो coin आगे चले जाएगा आगे देखते है Why does the experiment fail if the card is gently pushed अब हलका सा push करते हैं तो तुम देखो कि coin भी आगे चले जाता है हलका सा push करते हैं तो coin भी आगे चले जाता है ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? Because coin पे force कब तक लगाएगा card जब तक उसे contact में रहेगा coin पे card जब तक force लगाएगा जब तक उसे contact में रहेगा अब coin का movement मतलब क्या है? कि coin की initial speed 0 थी और coin की final speed कुछ velocity भी मिली उसको ये किसने करा? acceleration हम इसके लिए equation के लिखते हैं V is equal to U plus A T A क्या होगा? ये होगा coin को velocity ये तो 0 है तो coin को कितनी speed मिल रही है? पर जब friction का force लग रहा है तब उसके पास time कितना मिल रहा है उसको अब card को धीरे से फैका तो काफे देज तक contact में रहेगा और card को तेज फैका तो एकदम से निकल जाएगा जब एकदम से निकल जाएगा तो time नहीं मिलेगा coin को time नहीं मिलेगा तो velocity coin की increase नहीं करेगी लेकिन card को आराम से टेका आराम से फ्लिक करा तो time मिल गया time मिल गया तो acceleration into time की एक value आजाएगी इसलिए experiment fail हो जाता है तो next करते हैं question number 8 देखते है तो मैंने Newton's loss of motion नहीं बताया था tension of the rope और friction friction मतलब जो ground port दे रहा है horizontally तो friction के भी आज़र टगवाड होगा ही नहीं friction के भी ना तो बस कुछ नहीं होगा मतलब बस पास ही आते रहेंगे वो दो लोग अगर space में हैं और कीच करें अपनी तरफ तो पास हाते चलेंगे दोनों ही पास हाते चलेंगे तो इसमें क्या बोला है कि अगर आप आपने देखा हुआ mountains के अंदर बहुत steep होता है तो grip अच्छी नहीं बन पाती mountains के अंदर बहुत steep होता है तो grip अच्छी नहीं बन पाती तो इसके लिए इसका क्या reason है कि straight road पे अगर कुछ रखा हुआ है और incline पे कुछ रखा हुआ है तो friction coefficient अगर mu भी है तो friction force को mu into n होता है यहां पे जो n का value होगा वो mg के बराबर होगा यहां पे जो n का value होगा वो mg के बराबर होगा लेकिन यहां पे जो n का value होता है वो मैं जो पता है n का value किस्ता बराबर होता है mg cos theta के बराबर तो यहां पे n का value mg cos theta बतलो friction कितना होगा mu mg cos theta तो यहां पे जो friction होगा, जो की जादा होगा, तो friction जादा है तो अच्छी grid बनेगी, यहां पे जो friction होगा, जिसको दिक्कत है कि यह कैसे आता है, वो पहले के lecture देख लो मेरे friction के, तो समझ में आ जाएगा, question number 10, you are standing with your bag in your hand, on a ice in the middle, तो हम एक bag लेके फड़े हुए है, ice के अंदर, ice friction less मानेंगे, तो उनको निकलना कैसे है बारूस से, तो इसका यार बोई तरीका होता है कि, bag को उतर फेक्ट हो, तो तो तुम पीछे आओगे, bag को अगर मैं इस तरह फेक्ट होगा, तो मैं पीछे जा इक प्रीक्ट हैगा, अब अभी तक तो ground का friction मुझे रोख रहा था, अभी तक तो ground का friction मुझे रोख रहा था, लेकिन, अब क्या होगा, bag को मैं उस तरह fair होगा, तो bag मुझे पीछे की तरह fair देगा, friction नहीं होगा, तो मैं चला जाओगा, तो leg से बाहर निकलने का एक ही रास करने के लिए दो सेर्फेस को पॉलिश कर लो मतलब स्मूध कर दो दो सेर्फेस को स्मूध करेंगे तो फ्रिक्शन कम हो जाएगा लेकिन यह बोल रहा है कि बहुत जादे स्मूध कर देंगे ना तो जो फ्रिक्शन है वो बहुत जादा इंक्रीज कर जाता है तो इसके लिए ह कि माइक्रो स्कोफिक प्रपर्टी भी देखनी पड़ेंगी फ्रिक्षिन की हमने देखा था माइक्रोपी लेवल से बौड़े किसीं भी स्मूध धो एससे कुछ होती है ऐसे उपर वाली बौड़ी ऐससे कुछ होगी और इनके भी इसमेंद करेंगे एक दूसरिकान बन जाए करें कि आए कर दिया बहुत कर दिया तो अब आपको दिखी रहा है अब आफिक प्रफ करा। तो थोड़ा स्मुज्ष में वह कुछ रहा है वह ऐसा और ऐसा लेकिन उसकी माइक्रोस्कोबिक की डिक्षर देखी तो ऐसी दिख रही होगी। वापक फिर थोड़ी रफनेस है। लेकिन कम है। पहुत almost कर गें तो क्या होगा, बहुत almost कर गें तो एक राम आगे स्टेण बजायगे, यहां यह भी कर जाएंगे ma wishing पाढ काजां प्रिक्षेश नहीं क्यों होता है जोड़ा सो बचता है जोड़ा से और स्मूथ करेंगे तो क्या हम बहुत पास आजएंगे और जो फ्रिक्शन होगा बहुत जाएगा अट्रेक्शन के वाज़ेंगे सब्सक्राइब जोड़ा से अब हम अब्जेक्टिव बन करते हैं अब्जेक्टिव बन देख लो पढ़ो फटेरो कुश्टन को और सॉल्ब करने की पोशिश करो फुछ से मैं भी सम्झाओंगे इसको एक और चीज में बोलना चाहूंगा जो बुक रखी हुई है मैंने अब्सक्राइब खरमा और उसके एसाब से स्वाल करो ठीक है, तो फर्स स्वाल देखो, इन्हें सिटुएशन दर ओंक्त फोटीजीन बिट्विएँ थो यॉर्फ और चेज फट में बॉड़ी प्लेस प्लेस रंडखेन इसप्लेस साब्सक्राइब को इन प्र अतों आएब यह जो contact force है, एक तो normal direction होता है, एक मानलो friction force है, दोनों का मिलागी जो force आता है, वो contact force होता है, इसको angle theta पोल से है, इसको angle of contact पोल से है, इसका magnitude constant है, if the angle between this force and the vertical is decreased, if the angle is decreased, इसको angle इसको decrease कर दिया, the friction force between the surface and the body will, the friction force between the surface and the body will, तो contact force का तो constant magnitude है, तो मुझे पता है कि friction को में लिक्सक्ता हो, capital F into sin of theta, normal को में लिक्सक्ता हो, capital F into cos of theta, friction force को क्या लिक्सक्ता हो, capital F into sin of theta, normal force को क्या लिक्सक्ता हो, capital F into cos of theta, अब देखो क्या होगा, अगर angle को तुम decrease करोगे, angle को तुम decrease करोगे, तो क्या होगा, कि F sin theta की value, friction force निकालना है न, तो F sin theta की value क्या करेगी, decrease करेगी, because theta की decrease करने के साथ, sin of theta भी decrease करता है, तो इसलिए F sin theta की value भी decrease करेगी, इसलिए पहले का answer क्या हो जाएगा, decrease, the friction force will decrease, पहले का answer क्या हो जाएगा, decrease, the friction force will decrease, ठीक है, next देखते हैं, अब यह जिसको नहीं पता, वो lecture देखो जाके, जो एक स्टार्ट होड़ा चेप्तर, उसमें बोला गया है कि friction force कम बोल सकते हैं, S का ही एक component होता है, ठीक है, next देखते हैं, question number second, question number second, बहुत चेपल्टी इसको समझ में नहीं आता, क्या पूछ रहा है, क्योंकि imagination थोड़ा साभी करता है, देखो ज़रा क्या है, while walking on ice, one should take small steps to avoid slipping, ice पर walk करते बगत, हमको small, यह तो समझ में आता है, बहुत तेज़ लंबे-लंबे कदम लेंगे तो नहीं जापाएंगे, छोटे-छोटे कदम लेंगे तो पहुच जाएंगे, तो यह मेरा power bank, इसके पूर में समझाता हूँ, कैसा हो रहा है, this is because smaller steps ensures, smaller steps क्या ensure करते हैं, larger friction, smaller friction, normal force, देखो क्या होगा, बही, normal force तो same रहेगा, ground के और तुम्हारे बीच में जो body है, उसका normal force तो same ही रहेगा, उसमें ले कोई change रहेगा नहीं, coefficient of friction भी same रहेगा, तो ground तुमको कितना friction दे सकता है maximum, वो तो एक constant value रहेगी, ground, तुमको कितना friction force दे सकता है maximum, वो तो एक constant value रहेगी, तुमको क्या करना है, तुमको ये ensure करना है, कि तुमारा जो required friction का value है, तुमारा जो required friction का value है, वो उस friction force से छोटा हो, friction force कितना होता है maximum, mu s into n होता है na, तो n भी constant है, because n mg के बराबर होगा, और mu s भी property of the medium है, और चलने के लिए कौन सा friction काम आएगा, इस फिर इसको उठा दिया, ये pair contact में आगे slip नहीं कर रहा, तो चलने के लिए static friction काम आता है, तो हमको तो ये ensure करना है कि हमारे friction की required value है, वो हमारी FS max, 0 से लेके FS max के बीच में रहे, ये तो fixed value है, अब जब तुम बड़े step लोगे और जब छोटे step रहोगे तो क्या होगा, देख center of marks मालो, हाथ तो मैं बनाने सकता, देखो जब तुम बड़े step लोगे तो इसका movement देखना, तुम देख रहोगे यहां से लेके ऐसे जा रहा है वो, ये वाली चीज जो है, बहुत आगे जा रही है, बहुत आगे जा रही है मतलब इसका acceleration जो है बहुत जाद है, लेकिन जब में smaller steps लोगा, तो देखो उपर वाली चीज बहुत ही कम accelerate करेगी, उपर वाली चीज बहुत ही कम accelerate करेगी, अगर मैं दीरे दीरे चलूँगा, तो मेरी बोड़ी का जो acceleration, मैं चलता हूँ तो एक बार rest पर जाता हूँ, फिर मैं दूसरा पर उठाके आगे जाता हूँ, फिर तो जब मैं चल रहा होता हूं, तो मैंने एक पैर उठाया, मैं आगे आया, फिर रेस्ट पर आ गया, फिर मैं एक पैर उठाया, फिर आ गया, फिर मैं रेस्ट पर आ गया, उसके दौरान क्या हो रहा है, जब मेरा हाथ ऐसे है, जब मेरा पैर ऐसे जा रहा है, उसके दौरान क तो छोटे कदम क्यों लेते हैं जिससे acceleration कम लगे तो शॉटर स्टेप से क्या होगा acceleration required is lesser और acceleration required is lesser तो a इस अपलेस तो friction required is lesser friction जो required होगा वो lesser हो जाएगा तो smaller step के एंचिवर करते हैं smaller friction का value ठीक है next देखें third third question देखें a body of mass m is kept on a rough horizontal surface a person is trying to pull the body by applying but the body is not moving the force by the surface on a is f where तो हमको पता है कि body अगर surface का force f है तो surface का force किपना होता है surface का force होता है एक तो normal reaction और friction अब यह इस पर f force लगा रहा है तो friction का value भी f के बराबर होगा क्योंकि body move नहीं कर रही friction का value भी f के बराबर होगा because body move नहीं कर रही तो इसका सम आ जाएगा total कितना हो जाएगा under root of n square plus f square under root of n square plus f square ऐसा इसमें answer देने रखा तो एक काम करते है फ्रिक्शन को जो value होगा कहां से कहां तक लाई करेगा 0 से लेके 0 से लेके mu n तक mu n तक तो जो यह force होगा f capital यह force नहीं जाएगा यह force इसका value कहां से कहां तक लाई करेगा under root of n square से लेके under root of n square plus mu n का square under root of n square से लेके इससे corresponding n square आजाएगा और इससे corresponding n square प्लस mu n का square आजाएगा n का value कि बना है mg तो कांसे कांट तक लाई करेगा अपना जो total force है mg से लेके mg इंट रखा लाई करेगा मैं और इंट इक नएक बना श्यक्राइखा है और फाफंड झोस्टर ग्र act जाएट मतलब इसका इसा न चरफ है थाए अक victat वॉट सब्सक्राइक देर अट आए अलीटे प्रेशन थेम प्रॉट सका हम प्ल्सका इसका एसकर कुछ नहीं प्लीप्त जो 500-newton का man है, पचास केजी के आसवार का man है, वो इस कुटर पे रहता है, ना वो आगे पीछ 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 पीच पीच पे, हमने एक्जम्पिल में किया था कि जो बॉए साफ वो बॉए साफ वो स्लाइड हो रहा है, बट जो man है यहां पे वो स्लाइड नहीं हो रहा, तो पांसो के बराबर हो गई, तो जो net force होगा हो कितना होगा, friction square plus 500 का square, friction square plus 500 का square, देखते हैं, अब एक और चीज, friction यहां पर तो होगा, आगे की तरफ, यहां पे friction दीरो होगा, और यहां पे friction होगा पीछे की तरफ, यह समझा जुखा हूँगा, अकर तुमको direction समझ भी नहीं क्या तक force 500 Newton रहेगा, throw up नहीं रहेगा, less than रहेगा, less than तो होगी नहीं सकता, more than रहेगा, throw up, throw up more than नहीं रहेगा, यहां पे जो net force हो कितना रहेगा 500, because friction 0 है, यहां पे जो net force हो कितना रहेगा, 500 because friction 0 है, यहां पे जो net force हो कितना रहेगा, f square plus 500 का square, और यहां पे जो net force हो कितन if the situation is shown in the figure the ball is smooth, तो बॉल अगर is smooth है अगहाँ पर friction दीरो है यह आगे देखते हैं बोथ the surface are in contact to address the friction on B due to A in equilibrium तो हमको यह रख दे रखा है, Mu is equal to Mu दे रखा है यह A है और यह B है तो हमें पूछा है कि the friction on B due to A तो B पे friction force क्या होगा मतला अगर मैं B का S बड़ी बनाऊं तो B पे उपर की तरफ कोई friction force लग रहा होगा मानलो वो कितना होगा वो हमको निकालना है The friction on B due to A in equilibrium is Friction force कितना होगा वो हमको निकालना है देखो अगर equilibrium की हम बात करें उसका मतलब किया पूरा system rest पे है तो B का एक M, B, G force होगा नीचे के तरफ इस तरफ force F होगा इस तरफ एक normal direction आ रहा होगा ये इसको balance कर रहा होगा हम मान लेते हैं ये इसको balance कर रहा है ठीक है बट अगर मैं A का diagram बनाता हूँ तो देखो अगर A, B को friction ऊपर की तरफ लगा रहा है A P नॉर्मarm को friction N1 यहां पर होगा N2 यहां पर होगा लेकिर तुम देखोगे vertical direction में नीचे की तरफ एक net force आ रहा है तो अगर तुमने B को equilibrium में कर भी दिया तो A equilibrium पे नहीं है अगर तुम A को इस Studiumи रखना चाहा है तो be equilibrium इस को 2 नियुभर हो न पड़ेगा तभी ये equilibrium में सिस्टम हो सकता तो इसका आंसर कहा है कि सिस्टम equilibrium में हो ही नहीं सकता सिस्टम equilibrium में हो ही नहीं सकता और ऐसा नहीं तो लग रहा है तुम्हारे आंवर जी आ जाएंगे next देखते हैं question number 6 suppose all the surfaces in the previous problem are rough तो अगर सारे surface rough होते तो क्या होता ये A है ये B है यहाँ भी rough है यहाँ भी rough है यहाँ भी rough है यहाँ पर पोर से लग रहा है तो क्या होता तो देखो अगर मैं A का diagram बनाता तो पहले तो B का बनाऊंगा क्यों? क्योंकि B की उपर friction A की लगेगा A की उपर दो लगेगा इसलिए confusing है सबसे आसान सबसे पहले बनाता है इसलिए पहले भी मैंने पिछले portion में भी B का डायगरम सबसे पहले बनाएंगा तो B बीट में obviously नीचे की तरह M B G है तो उपर की तरह एक friction force F1 आ जाएगा B को friction force इसने दिया A को तो A P नीचे की तरह force F1 लगेगा A P नीचे की तरह A को और force है M A G friction force नीचे की तरह है तो यहाँ पे एक force F2 जो आएगा वो अब इसको और इसको balance कर देगा F2 का बेले कितना होगा F1 प्लस M A G F2 का बेले कितना होगा F1 प्लस M A G अब balance में हो सकता है अब तुम पूस सकते हो the direction of friction on B due to A तो B पे कौन सा friction का direction ऊपर की तरह पाएगा अबवड जाएगा आगे लेखते है question 7 तो two curves of unequal masses use similar diodes diodes same है diodes अगर same है मतलब friction का coefficient same है if they are moving at the same initial speed दोनों का initial speed भी same है तो ये car U की speed से जा रहे है M1 mark की ये car U की speed से जा रहे है M2 mark की दोनों का speed कितना है U और दोनों का friction coefficient same है दोनों का friction coefficient रहे है तो भी minimum stopping distance तो minimum stopping distance गभ और use minimum stopping distance के लिए हम friction की maximum value उजँ करेंगे friction की maximum value कौन सी हो कि static friction की limiting value minimum stopping distance के लिए हम कौन से friction की value यूज करेंगे static friction की limiting value जो की maximum होती है मतलब μुई इंटू n तो μुई इंटू n जो है μुई आपन तोनों के लिए लेकिन इसके लिए मुई इंटू n क्या बन जाएगा मुई इंटू m बन जी मुई इंटू n क्या बन जाएगा मुई इंटू m जी इसके लिए जो friction का force हो क्या बन जाएगा मुई इंटू m बन जी कोर्स is different है लेकिन हम stopping distance क्या से निकालेंगे हम use करेंगे कितना use के में V को भी 0 बनाना पड़ेगा तो अगर मैं acceleration के बीच में relation निकाल लूँ अगर मैं दोनों गाड़ियों का acceleration पता कर लूँ क्या होगा तो मेरे को इस stopping distance में पता पढ़ जाएगा दोनों गाड़ियों का acceleration कौन करेगा friction करेगा, de-accelerate तो friction का force तो अलगा लगा है तो अब क्या है, अमरे पास दोनों गाड़ियों को final speed 0 चाहिए, दोनों का initial speed U है दोनों का acceleration भी same है, तो दोनों की stopping distance जोगा वो भी क्या होगा, same होगा तो depends, is same for both the cars is same for both the cars अगले question भी कासे सब्सक्राइब को समझे भी नहीं आता क्योंकि एक basic concept प्रेयर नहीं होता है वो समझाता हूं क्या concept है question है, in order to stop a car in shortest distance on a horizontal road एक बार options करते हैं apply the brakes very hard so that the wheel stop rotating apply the brake hard enough to just prevent flipping pump the brake, pump करते रहो shut the engine, shut करके रगद दो इंजन को brake apply मत को तो obvious ही बात है, D option तो बिल्कुल ही गलाद है brake apply नहीं करोगा, तो car पटा-पट से नहीं रुखेगी car चलती रहेगी C option, pump भी करोगा, तो release कर दोगा वापिस से, तो वापिस से car आगे भागेगी तो C option भी अब A और D में जो, A और B में जो अंतर है बोई की कापियों को समझ भी नहीं आता हूँ तो बहुत मैं समझा रहता हूँ पहला option है, apply the brakes very hard apply the brakes very hard so that the wheels stop rotating देखो अगर wheels rotate करना stop कर देगी लेकिन wheels के पास आगे, car के पास आगी speed तो है तो wheel अगर stop करना rotate कर देगी तो rotation तो बन हो जाएगा लेकिन ये slide करेगी आगे ये क्या करेगी, slide करेगी पूरी की पूरी जो car है, वो क्या करेगी slide करेगी, sliding होगी तो first वाले case में क्या ओर है? sliding हो रही है दूसरे वाले case क्या बोल रहा है? apply the brake hard enough अब भी hard apply करो, लेकिन slide मत होने, slide होती है नहीं, जो टायर की निशान बन जाते रोड के ओपर, पीं करता हो आती है हमेशा ज़रूरी नहीं कि brake लगा है तो sliding होई, हमेशा ज़रूरी नहीं है ब्रेक को बहुत तेज़ से लगाते है, इस दम से होता है, करररर आवा जाती है, slide होता होता है तो brake hard लगा हो, लेकिन slide मत होने दो तो A और भी हम difference कैसे करेंगे? देखो A वाले case में कौन सा friction operate करेगा? kinetic friction B वाले case में कौन सा friction operate करेगा? static friction A वाले के अंदर जो friction पोपिशेंट होगा, वो mu के होगा B वाले के अंदर जो होगा, mu s होगा और तुमको पता है, कि mu s जो होता है उसकी जो value होती है, mu के से बड़ी होती है mu s की value, देखो ये गलत है, ये सोच्छो मत इस चीज़ को कि अगर car आगे, इसको rotation पढ़ेंगे और अच्छे से कुछ बस्चे क्या बोलते हैं, सब कि अगर car आगे जा रही है अगर car आगे जा रही है तो car पे friction kinetic होना चाहिए, ये गलत है मैंने अभी explain किया, अगर तुम move कर रहे हो तो जो friction होगा, वो static होगा क्योंकि तुम्हारा पेर तो रहस पर इह है ऐसे ही car भी जब move करती है तो car के tires को है न, बहुत सारे pair अजियूम कर लो तो ऐसे अजियूम कर लो, जब car move कर दिया तो ये pair गिर रहा है, फिर ये pair गिर रहा है, फिर ये pair गिर रहा है तो car जब flip करेगी tires जब slide करेंगे, तो friction kinetic होगा tires जब slide करेंगे, तो friction kinetic होगा लेकिन tires जब roll करते वे जाएंगे, तो friction kinetic नहीं होगा इस्टाटिक ये होगा तो B वाले case में कौन सा friction काम है, इस्टाटिक friction A वाले case में कौन सा हैगा, काइनेटिक friction और कॉंसर प्रिशन जादा होता है, इसले B वाला प्रिशन तुमारा सही है नेक्स देखते हैं कॉर्शन नमबर 9 ए ब्लोक A is kept on the incline जस्ट बिगेंस तो स्लाइट 30 दिग्री पे जस्ट बिगेंस तो यह अपन कर चुग है, 10 of theta mu के बरावर होता है यह ब्लोक के लिए अब ब्लोक के लिए अब ब्लोक के लिए क्या लिख देंगे है अब इसके लिए 10 of 40 दिग्री होगा वो अपना mu s के बरावर होगा, इसके 10 of 30 अपना mu s के बरावर होगा 10 of 30 mu s के बरावर है इसके इसमेडे 10 of 40 mu s के बरावबर है तो अप देखो कुछ के पॉकिछ पॉतिबल हो सकता है, मास के फरक नहीं पढ़ रहा मास के जादा हो सकता है, मास के खम भी हो सकता है, बरावर भी हो सकता है In fact, friction का acceleration उसका मास से कोई लेना देना है ही नहीं, अपन ने पिछले example में देखा, Mew जी के बराबर acceleration होगा, ठीक ना? So, इसमें all the three are possible. Next, देखें 10th 10th भी तो आप एच्छा question है, काफ interesting question है मैं बताने तो question को क्या हो रहा है एक boy है, वो इस block को slide परने के गोशिश कर रहा है इसका मास M है, इसका मास M' है एक और चीज़ दे रखिए friction coefficient इसके बीश में जो friction force है, mu है और इसके बीश में जो friction force है, वो mu dash है अब slide करने की possibility कौन सी है? in which of the following cases, it is certainly not possible to slide the block box को slide नहीं हो ये कैसे हो सकता है देखो, box को slide करने के लिए क्या करना पड़ेगा box को slide करने के लिए यहाँ पर एक force लगाना पड़ेगा यहाँ force लगा है तो पीछे friction रोखेगा friction की maximum value उसके नहीं होगी, mu dash into M dash into G मतलब force मैं चाहता हूं mu dash into M dash into G से बढ़ा हो slide करने के लिए force क्या होगा mu dash into M dash into G से बढ़ा हो अब यह force को लगा रहा है boy तो boy पर पीछे की तरफ एक force लगा रहा है boy पर पीछे की तरफ एक force लगा रहा है एक पल अब boy पीछे चला जाएगा boy वही रहना चाहिए boy भी boy भी कहा रहना चाहिए वही रहना चाहिए क्यों वही रहना चाहिए boy पर friction की तरफ लग रहा है boy को पीछे ले जाना चाहिए boy को वही रहना है boy को पीछे लगेगा मैं ब्लॉक को धक्का मार रहा हूँ मैं अलमारी को धक्का मारूंगा तो मैं हाथ को ऐसे करूँगा मतलब मैं फोर्स को इंक्रीज करूँगा लेकिन जैसे जैसे मैं फोर्स को इंक्रीज करूँगा अलमारी मेरे को धक्का मार रही है पीछे की तरह लेकिन अगर मैं को धक्का मारते रहना है तो मेरे को यहीं रुखना पड़ेगा और यहीं रुखने के लिए friction को इसको balance करना पड़ेगा तो यह जो force है mu mg तो इसकी question तो क्या बनेगी f should be equal to mu mg क्यों क्यों कि मेरे को धक्का मारते रहना है इसकी question क्या बनेगी कि f should be more than mu dash m dash into g आगे जाने के लिए f को ज़्यादा होना पड़ेगा मतलब यह चीज जो f के बराबर है इसको mu dash m dash g से बढ़ा होना पड़ेगा मतलब हमारे पास क्या लिया कि mu mg should be more than mu dash m dash into g g से g cancel कर दो मतलब mu into m की जो value है boy पर जो friction लग रहा है वो block पर जो friction लग रहा है उससे बढ़ा होना चीज़े इसको फटाफट सुनज़े लेते हैं वापिस से boy पर जो friction लग रहा है वो ही boy को आगे force दे रहा है अगर friction नहीं होगा तो कुछ करे नहीं पाओगे तुम दखका नहीं मार पाओगे तुम पहीं जले जाओगे ठीक ना तो boy को जो friction लग रहा है वो ही boy को force लगाने दे रहा है और उस force के अपन move करवाएंगे तो boy को friction block के friction से ज़ादा होना चाहिए move करने के लिए तो ये पंड़ा है अब कौन से case में ऐसा नहीं होगा mu भी छोटा और m भी छोटा अगर mu mu dash से छोटा है और m dash से छोटा है तो ये पूरी चीश छोटी हो जाएगी तो move नहीं कर पाएगा तो कौन से case है अपना mu is less than mu dash और m is less than m dash इस case में क्या होगा boy box को आगे धटकर नहीं दे पाएगा नहीं तो बागी के सारे cases पॉसिबल हो सकते हैं तो ये हमारे objective 1 थे अगर time बचा है जो की बचा ही होगा मेरे इसाब से तो objective 2 भी देख लेता है objective 2 देखो कुछ से सोड़ा देखने की कोशिश करो objective 2 देख लिया ठीक है चले तो यहां पर देखा तीन पोड़ बता रखे है contact पोड नॉर्बर और फिक्शन अगर कोई भी 0 नहीं है तो क्या relation होगा तो ये f होता है ये fn होता है और ये friction होता है और इस भी बात है f जो है वो under root of f square plus fn square के बराबर होगा ये तो पता ही हमको तो f fn से बढ़ा होगा तो first option तो आई जाएगा f f से भी बढ़ा होगा तो second option भी आजाएगा ये option भी clear होगा fn f से बढ़ा है ऐसा कुछ जरूरी नहीं है fn f से बढ़ा है ऐसा possible है f जो है वो fn प्लस f मतलब f f प्लस fn से छोटा है क्या ये prove कर सकते होगा ये prove कर सकते होगा जबर कैसे prove करेंगे अगर मैं दोनों को square कर दूँगा तो यहाँ क्या बन जाएगा f square और ये क्या बनेगा f square plus fn का square plus 2 f into fn ठीक है अब मुझे पता है कि ये चीज इसके बराबर है मतलब अगर ये पूरी चीज से देखो तो ये पूरी चीज से ये चीज चोटी होगी तो मुझे पता है f is less than f plus fn रहेगा तो d option भी correct होगा a option भी correct होगा d वाबस से सुलजा देता हूँ d में एक बार f को देखो एक बार f plus fn को देखो दोनों को square कर दो तो इसका तो बन गया f square और इसका बन गया f square plus fn square plus 2fn fn f fn अब मुझे पता है कि ये चीज के बराबर है मतलब ये पूरी चीज के बराबर है f square के बराबर है मतलब इसमें अगर बड़ी बन जाएगी ना तो ये equation मेरी होल जाएगी तो F जो है मेरा F N प्लस F से छोटा है ठीक है next देखते है question number 2 the contact force exerted by body A on another body the contact force exerted by A on another B is equal to the normal force between the bodies ठीक है contact force अगर normal force के बराबर ही है तो friction का value is zero है friction का value is zero है the force of friction between the bodies is zero the surface must be frictionless ऐसा नहीं कि surface frictionless हो बस अभी friction zero होगा बस bodies को ऐसे रखा रहे हैं दो ना बस रखी है कोई force नहीं लगाए externally तो भी friction नहीं होगा इनके बीच पे तो ये option गलत है ऐसा नहीं कि surface frictionless होना चाहिए must नहीं में हो रखता है friction का force zero होगा the magnitude of normal force equals rate of friction नहीं the bodies may be rough but they don't the bodies rough हो सकती है बट slipping उनके उपर नहीं होगी question number third mark the correct statement static friction is always greater than kinetic friction नहीं static friction को coefficient बढ़ा होता है लेकिन static friction तो zero से लेकिए उसकी highest value तो हो सकता है तो जरूरी नहीं static friction kinetic friction से बढ़ा होगा छोटा भी हो सकता है coefficient of static friction is always more than the coefficient of kinetic friction हा static friction को coefficient हमेशा बढ़ा होता है kinetic friction को coefficient से ठीक है इसमें कोई लिक्कत वाली बात नहीं है यह से क्यों होता है क्योंकि जब एक बाइब बॉंड बने हुवे हैं बहुत तेई से बॉलिम होगा यूखी होगी होगी है but kinetic friction तुमारे नए नए चकर चलते रहें वो bond stronger नहीं होते है वो तूटते रहते हैं बनते रहते हैं बिगड़ते रहते हैं तो next रेखते है यह ऐसे बोलो कि family का bond strong होता है दो साते आते रहते हैं ऐसा वाला system कुछ ठीक है ना next रेखते है limiting friction is always more than the kinetic friction limiting friction तो static friction का highest value है जो कि kinetic से बड़ा होगा यह होगा तो C option सही है limiting friction is never less than the static friction limiting third का answer B भी दे रखा है B answer मैंने बोला सागिया coefficient of static friction is always greater सही है D option कि है limiting friction is never less than the limiting friction is static friction की maximum value है limiting friction is static friction के बराबर हो सकता है limiting friction is static friction के बराबर हो सकता है पर उसे छोटा तो नहीं हो सकता कभी भी उसकी maximum value है force देखते है a block is placed on a fall over and horizontal floor force that is applied to force of friction देखो समझे इसको question को क्या बोला हुआ है क्या आपकर प्यापकर नहीं हो बड़ते है अजिए प्यापकर बड़ते है यह उसे प्यापकर प्यापकर बड़ते है तो ग्राफ देख लो मैं क्या बना रहा हूँ ग्राफ देखो क्या होगा कि शुरू में हमको बता है कि friction force इस force को balance कर रहा होगा मतलब दोनों बराबर होंगे मतलब अगर मैं ग्राफ बनाऊंगा दोनों के बीच में दो इस ट्रेट राइन आ रही होगी ऐसे 45 डिग्री के एंगल पर क्योंकि दोनों बराबर आ रहे होंगे फिर friction अपनी maximum static value रीच कर जाएगा इस पॉइंट पर friction अपनी maximum static value रीच कर जाएगा इस पॉइंट पर बूस वाद उसके वाद friction की value एकदम से कम हो जाती स्केरी कॉंसें की जाता है तो मिचिया जाएगी कि अवर स्च्छा का ससी अब कि कॉंसें इसक बड़ाइट अब धू की कॉनसें नागिसारे किक إلى ट१र कॉंसें के मतलब अब यह question बच्चो मैंने chapter की शोरू में जब theory करवा ही थी तब मैंने पूछ रा दूंके consider vehicle going on a horizontal road towards east, neglect any force by air, the friction force on the vehicle by the road is is towards east if the vehicle is accelerating, अगर vehicle accelerates कर रहा है मतलब east में होगा friction if zero is the vehicle is moving the uniform velocity, अगर uniform velocity से move कर रहा है तो zero होगा because exploration zero to port zero है, must be towards east, must be towards west रहता कुछ नहीं है west में भी हो सपता है, east में हो सपता है, zero भी हो सपता है, north में हो सपता है, south में हो सपता है तो यह हमारे सारे objective 1, objective 2 और short answer थे, जो की फटाफट से हो गए, hopefully अब हम बात करेंगे, exercises की इसमें लगबख 31 questions है, तो वह हम फटा-फट से करते हैं इसके बाद, all the best, take care, bye Hello students, welcome back, हम चालू कर रहे हैं friction की exercise, तो मैंने यहां पे बना रख लखा रख है, मैं बुक में से बट रहा हूँ तो पहले position देखो, a body is flipping on a rough horizontal plane, moves with a deacceleration of 4, तो एक इतना है, minus of 4, what is the coefficient of finite, तो कोई भी body, अगर होगी, mass n की, उस पे normal force होगा, नीचे ng होगा, एक और सी, जो भी बच्चे यहां पे exercise देख रहे हैं पहली बार, जान ले, कि मैं theory करवा चुका हूँ, solid examples करवा चुका हूँ, objective जब काफिक चीजे मैं ऐसी use करूँगा, जो कि मैं already करवा चुका हूँ, वो सब समझ लो, उसके बाद exercise पे आओ, directly मताओ, ठीक है, तो अगर force, deacceleration इसका पीछे के तरब friction force f होगा, तो f कितना होगा, mu into n, mu into n मतलब mu into mg, तो यह friction force होगा, और force upon mass acceleration होता है, तो मतलब यह कित 0.4, mu कितना होगा, 0.4, कोई दिक्कत नहीं है, simple है, second देखो, again एक body हो, उसको project कर रहा है, 10 meter per second से, यू पता है अपनको, coefficient पता है, coefficient पता है, तो अपन directly, देखो, डारेक्ली निकाल सकते हो, जैसे अपन यहाँ पता है, mu g, directly acceleration कितना होता है, friction की वज़े से, mu g, तो इसका acceleration कि कितना हो जाएगा, 1, negative में, how far it will travel, तो distance निकालना है, u पता है, acceleration पता है, v zero put कर दो, b को zero put कर दो, equation use करो, v square equal to u square plus 2as, b को zero put कर दो, u पता है 10, acceleration पता है, u g, negative में, तो displacement पता पता पड़ जाएगा, third है, a block of mass m is kept on horizontal table, if the static friction coefficient is mu, find the friction force, तो अगर किये वाल रखा हुआ है, कोई force act नहीं कर रहा है, externally, friction zero होगा, इस पर, zero ही रखा है ना answer, friction zero होगा, इस पर, fourth, a block slide down on inclined surface, यह देख लो, question, a block slide down on inclined surface, of inclination 30 degree with the horizontal, तो 30 degree होता है, starting from rest, it covers 8 meters in the first 2 seconds, अब देखो इसका में shortcut बता हैता हूँ, पटापट से देख करने का, हमको यह तो पता है, कि plane जो होता है, उस पर नीचे force mg sin theta रखता है, अगर sliding हो रही होगी, तो उपर एक friction force लग रहा होगा, f, जो की mu n के बराबर होगा, n किस के बराबर होगा, mg cos theta, तो f कितना हो गया, f हो गया, mu mg cos theta, तो net force कितना हो गया, अगर नीचे पस, नीचे होगे, f net is equal to mg cos theta, minus mu mg cos theta, यह sin theta है, तो f net upon mass क्या होता है, acceleration होता है, तो इसको m से divide कर दो, इसको m से divide कर दो, cancel हो जाएगा, यह क्या आएगा, g into sin theta minus mu cos theta, तो इसको रियाद कर लो, इसको तुम बोल सकते हैं, एक short trick है, एक incline पे अगर जाएगा, तो एक short trick क्या हो जाएगा, इसके डारेक्ट लिख सकते हो, friction जो है, वो किसके बराबर है, acceleration किसके बराबर है, acceleration है, mu into g sin theta minus, sorry, g into sin minus mu cos theta, sorry, तो इसी mistake हो गई, ज्यादा कमेंट्स मत करना होते सिदे, g into sin minus mu cos theta, कुछ बच्चे के comment कर देते हैं, तो acceleration किते हो जाएगा, g into sin minus mu cos theta, तुमको 8 meters दे रखा है, 2 seconds में, इसका मतलब क्या होगा, s equal to ut plus half 80 square से पर a निकाल लेंगे, s equal to ut plus half 80 square से a निकाल लेंगे, उस a को अपन यहाँ put कर देंगे, तो अपने पास mu बता पड़ जाएगा अपन को, ठीक है, मैं solve नहीं कर रहा है, कुछ से solve पर दो answer आएगा, कुछ से इक बर solve करके देखना, ठीक है, next देखते है, question number 6, question number 5, suppose the block of previous problem is pushed down the incline with a force of 4 newton, तो अब इसको push भी कर रहे है, एक force रहा है, 4 newton का, how far will the block move in the first 2 seconds after starting from rest, the mass of block is 4 kg, तो इसका mu of 1 को वही use करेंगे है, अपन जो पिछले question में आया था, तो mu 0.11 आया हुआ है, find the coefficient of final depiction, तो mu कितना आया हुआ है, 0.11, block का mass कितना है, 4 kg, ठीक है, block का mass कितना है, इतना भी नहीं करना है, तो directly देखो यह use कर लो, कि जो 4 है, 4th question में क्या आया था, starting from rest, it covers 8 meters in first 2 seconds, 4th question में क्या था, 8 is equal to 0 T plus half, 8 T square T, कितना दर 2, तो 2 से 2 cancel हो जाएगा, 2 से 2, तो A 4 आ रहा था, तुम लोगों का, A कितना रहा था, 4 आ था, अब इसमें क्या है कि acceleration 4 यह तो रहे गई है, किसकी वज़े से, mg sign theta और friction की वज़े से, एक और acceleration क्या आ गया, 4 newton force की वज़े से, एक acceleration, extra acceleration कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, 4 तो पिछले question में निकाला होगा, तुम लोगों ने, अब हमने एक force लगाया, 4 newton का 4 kg वाले पर, तो extra acceleration कितना हो गया, 1 newton, 1 meter per second square, तो net acceleration कितना हो गया, नीचे कितना हो गया, 5, तो अब net acceleration कितना हो गया, 5, तो क्या पुछा है, displacement in 2 seconds, तो निकाल दो वाप्रिस से half into 5 into 2 square square, तो 5 to 10 meters अब इस बार अबना answer हो, तो पूरा calculation वाप्रिस नहीं गड़ना, question no.6 देखो, a body of mass 2 kg is lying on a rough inclined plane of inclination 30, find the magnitude of force parallel to the inclined, needed to make the block move up the inclined, and down the inclined, coefficient of static friction point 2 रख रख रहे, तो एक बार तो अपने यह देख लेते हैं, figure बना लेते हैं, यह 30 degree है, 2 kg है, mu कितना है, 0.2, तो इस पर friction force को maximum value निकाल लेते हैं, friction force को maximum value कितना हैगा, mu mg into cos of theta, mu 0.2, mg कितना है, 20, cos 30 कितना होता है, root 3 by 2, यह friction force को maximum value आएगा, mg sin theta कितना होता है, mg 20, sin theta कितना होता है, sin 30 कितना होता है, 10 newtons इस तरह force लग जाएगा, ठीक है, और यह कितना होता है, approximately 10 into root 3 by 2, root 3 by 2 पे देख लो कितना होता है, root 3 by 2 होता है, 1.73 upon 2, 1.7 upon 2 कितना हो जाएगा, 0.87 के असपास, तो यह लगवर 8.7 के असपास होता है, कितना होता है, 1.73, 1.74 मानोगे, तो 1.72 का आजा, 0.86, तो यह 0.87 आजएगा, 8.7 आजएगा, तो friction force 8.7 है, और mg का force 10 newtons है, ठीक है, तो नीचे तो यह अपने आप ही आ रहा है, क्योंकि friction force उपर की तरफ 8.7 लगएगा, तो नीचे push मानने की जुरत नहीं पड़ेगी, उपर slide करने के क्या होगा, जब तुम उपर force लगाओगे, उपर एक force होगा, mg का force नीचे होगा, तो friction भी साथ में नीचे की तरफ होगा, क्यों, क्योंकि जब तुम उपर force लगाओगे, तो यह block उपर move करना चालू करेगा, या पर कोशिश करेगा, तो friction पीछे की तरफ आएगा, तो अब तुम को कितना force लगाना पड़ेगा, 10 प्लस 8.7, 18.7 का तुमको force लगाना पड़ है, यह करते रहते हैं, ऐसा काम देखना पड़ेगा, वापिस से क्या दिक्कत होगा, इसके अंदर, तो inclination 30 डिगरी है, 2 के जिगा ब्लॉक है, तो mg sin theta कितना हो गया, m मतलब 2, g मतलब 10, 20 upon 2 मतलब की 10, और friction force कितना हो गया, mu mg cos theta, मतलब कितना हो गया, mu mg cos 30, cos 30 root 3 by 2, मतलब की, ओ, सारी, यहां गलती कर दी, मैंने, सारी, 22.2 होगा 4, तो यह होगा 4.8, 0.86, 0.87, 4.8 is 32, 0.3 के असपास आए गई है, 4.8 is 32, 4.6 is 24, 3.2 के असपास आए गई है, तो एक 410 का लगाना पड़ेगा, एक 3.2 लगाना पड़ेगा, वापस से repeat कर रहे है है अपन, अब यहां कुछ बच्चे बोले हैं, सर कंफूज रहे हैं, कंफूज रहे हैं, तो अब देखते हैं, क्योंकि मैं सारे questions करके नहीं कर वाता हूं, मैं भी तुमारी तरह से कर रहा हूं, questions, basic concepts से, इसलिए यह lecture important है, क्योंकि मैं आगर यह से बता दूंगा, यह question का, उससे कोई फायदा नहीं होगा, फायदा क्या होगा कि मैं तुमारे साथ कर रहा हूं एक तरह से, ठीक है ना, salt solutions तो मों मिल जाएंगे ना, वो देख लो है नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, तो 3.2 यह बात सोच भी आगा, अब नीचे के तरफ कितना force चाह होगे, पीछां से 13 दे रखा है, जी को 9.8 लिया है उन लोगो ने, ठीक है, 7th question क्या है, 7th question क्या है, repeat part A of the problem 6, part A क्या है, अब the incline, if the push is applied horizontally and not parallel to the incline, अब क्या है इसके अंदर, इस question के अंदर, कि हम जो push है, उसको, ऐसे apply कर रहे है, horizontally, F force, तो मुझे देखना है कि कितना force है, जो की required होगा अब, तो वापस से मैं बता हूँ, इसको कड़ना तो अपनको इसी के along है, तो force को अपन resolve कर लें दो components में, तो यह कितना जाएगा, यह angle 30 degree है, यह force F है, तो यह angle 30 degree और एक force नीचे के तरफ आएगा, इसके दो components होगा, यह angle 30 कितना होगे, F कास 30, यह कितना होगे, F साइन 30, अब अगर तो इसको अटा दोगे, तो नीचे के तरफ एक force हारा, F साइन 30, मतलब F by 2, इस तरफ एक force हारा, F root 3 by 2, इसको अटा दो, इस तरफ 10 आई रहा था, एक normal direction उपर हो गई, mg कास 30, मतलब mg इंको root 3 by 2 नीचे के तरफ हो तो friction नीचे के तरफ होगा, friction का value limiting case में, F mu n के बराबर, लेकित n इसमें change हो जाएगा, तो n कितना जाएगा, पर, तो n कोई displacement नहीं है, तो नीचे के force is equal to ऊपर के forces, इस direction कोई displacement नहीं है न, तो नीचे के जो forces हो, ऊपर के forces के बराबर हो गए, तो नीचे का force कितना होगा, F by 2 और उपर को फोर्स कितना होगा एंट तो पहले चीज़ तो एंड कितना हो गया एफ प्लस एंड रूट 3 अपान तू एफ बाइटू प्लस एंडी रूट फिक्शन कितना होगा फ्रिक्शन का कितना फोर्स है एफ रूट 3 बाइटू फिक्शन भी तीछ लग रहा है तो मेरे पो एफ रूट 3 बाइटू को फिक्शन से भी और 10 से भी बढ़ा करना है तो मैं क्या एक्वेशन बनाऊंगा एफ रूट 3 बाइटू शुद भी मोर देन एक्चुली लिमिंटिंग केस में क्य बना देगा एम भी दे रखा है शायद एम की तना दे रखा है टू के जी तो एम टू के जी रखा है जी टैन होता है तो यह 20 एक दो इसको समझ में आ रही है बाद तो अपने पास देखो एफ के अंदर एक्वेशन बाश रही तो एफ वाली चीज को भाड लिया हो तो यह बन जाएगा f root 3 by 2 minus f by 10 is equal to 10 plus 2 root 3 10 plus 2 root 3 किक है यहां से f common निकाल लो इसको solve करोगे तो f की value जाएगा या इतने गंदे देनी निची है इनको root 3 कह रहे में देनी निची है अक्चुली में बट दे रखा है 30 दिखा है 37 दिखी लेले तो 0.6.8 हो जयादा तो में इतना calculation कों कर देखा 17.5 दिरक्का एंसर देख लें अब यार वो ही है कि यह कितना है यह 10 प्लस 2 root 3 10 प्लस 17 तूज़र 34 तो 3.4 3.5 की आसपरस आएगा 13.5 तो यह हो गया और यह क्या होगा f into 3.2 देखा root 3 by 2 कितना होगा root 3 by 2 होगा 1.73 divided by 2 मतलब 0.86 यह 0.87 उसमें से 1 upon 10 मतलब 0.7 तो f into 0.77 is equal to 13.5 तो f कितना आजाएगा f आजाएगा 13.5 upon 0.77 तो अब अगभी 0.77 एख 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 आजाएगा 13.5 upon 3 into 4 देखो जाता है क्या 3, 4, 12, 3, 5, 15 और 4.5 into 4 कितना हो गया 4, 4, 16, 17, 18 18 न्यूटन्स के असपास अंसा आ रहे पीछे आंसर 17 न्यूटन्स दे रखा है उसमें जी को 9.8 ती होगा थोड़ा सा अप्रोक्सिमेशन अपने 17.5 दे रखा रहे से भी अपना 18 के एक पोर्स लगा है पैरलेल तो पैरलेल फोर्स की वज़े से एक नुकसान क्या हो रहा है कि एक इसका f by two नीचे आ रहा है तो normal increase कर रहा है friction increase कर गया friction अब mu into mg cos theta नहीं रहा friction क्या बन गया mu into f by two नॉर्मल कितना f by 2 प्रस mg root 3 by 2 तो friction का value increase कर गया हम चाहते हैं व्लोग उपर जाए तो friction पीछे की तरफ आएगा friction पीछे है और और अल्रेडी mg sin की तरफ 10 है force का लेकिन एक और component है यह वाला f root 3 by 2 यह इसको उपर की तरफ धक्का मारेगा limiting case में f root 3 by 2 ऊपर की तरफ नीचे की तरफ 10 और नीचे की तरफ friction force से बैलेंस होगा calculation गंदी है ओनी नहीं चाहिए यह थी तिनी गंदी calculation बढ़ ठीक है जो है वो है next चलते है question number 7 पे sorry question number 7 चूट गया question number 7 इन्हें children park and inclined plane is constructed so slides होती नहीं children park के अंदर जिस पे इसल पत्ती बोलते हैं जिसको इन्दी में 45 डिग्री का internet 45 डिग्री find the acceleration of a boy if the friction coefficient is this देखो acceleration के लिए मैं समझा चुका हूँ बहुत simple हो जाता है कोई भी block होगा नीचे की तरफ force लगेगा mg sin theta ऊपर की तरफ friction force लगेगा mu mt cos theta तो acceleration कितना हो जाएगा इसको अपन डिवाइट कर देंगे mass से तो acceleration आता है g sin theta minus mu cos theta इसको याद है सकते हो अलब g s minus mu c कितना हैगा g into s minus c अब देख लो g कितना है 10 वान लो 45 टेखर रखा तो sin b 1 by root 2 होता है 1 by root 2 minus mu कितना है 0.6 cos भी कितना है 1 by root 2 तो यह 1 by root 2 भी common ले लो 10 into 1 by root 2 2 1 minus 0.6 कितना होता है 0.4 अच्छा 1 by root 2 को अगर मैं देखूंगा उपर की तरह 0.7 बनता है 410 समझा 98 होता है न तो यह बन गया 0.7 sorry 7 into 0.4 तो 7 फोटे चुन तो 2.8 मेरे पास answer आजाएगा क्या निकालना है मुझको acceleration 2.8 मेरे पास answer आजाएगा इस पर 2 root 2 दे रखा है तो root 2 कितना होता है 1.4 होता है 2 into root 2 कितना हो गया वही answer अपने पास आगया ऐसे भी कर सकते हो कि 0.4 को जब तुम 10 से multiply करोगे तो 4 आएगा नीचे root 2 रहेगा तो 2 root 2 बन जाएगा ठीक है 2 root 2 2 root 2 ठीक है नेक्स देखते है question number 9 question number 9 एक बार पढ़ो पुद से question number 9 पढ़ो देखते हैं मैं question number 9 पढ़ता हूं body starts slipping down incline and moves half meter in half second तो body जब नीचे जा रही है तो कुछ ना कुछ acceleration होगा उसका friction की वज़े से कुछ ना कुछ acceleration होगा तो body का कुछ acceleration की नीचे की तरह इसको मैं positive x axis बान लेता हूं जिस पर acceleration होगा उस direction को मैं positive ले लेता हूं ठीक है ना तो body starts slipping and moves half meter तो half meter in half second half equal to 0 t plus half a 1 by 2 का square आदे second में half meter move करिये distance equal to ut plus half a t square half into a into half square half से half गया तो a कितना आ गया 4 आ गया a कितना है 4 है क्या पूचा है how long will it take to move the next देपर यह ना तो loss of motion का सवाल है ना ही friction का सवाल है kinematics का how long will it take to move the next half तो next half मैं तभी निकालता मैं क्या करता हूं वाफेस से शुरू करूंगा इसको total distance क्या हो जाएगा 1 इनिशल हाफ और पाइनल हाफ में लाके total distance क्या हो जाएगा 1 meters जो time निकलेगा उसको मैं से मैं half minus कर दूंगा तो one is equal to zero t plus half into four into t square तो यह 2 बन गया तो t कितना आ गया यह आ गया 1 upon 2 का under root मतलब कि 0.7 यह time कितना था 0.5 यह कितना है 0.7 दोनों time में कितना difference आ गया 0.2 seconds का difference आ गया मलब शुरू का half meter 0.2 में कवर किया और बात का half meter भी 0.21 दे रखा है 0.2 0.21 जो भी है उसमें कवर किया ठीक है नेक्स देखते हैं question number बजो कुछ फैकल्टी होते हैं जो यूट्यूब पर ट्रिक्स बताते हैं कुछ मैं तो देखे रहा था एक current electricity के ट्रिक्स देखे थी उस दिन से मेरा विश्वास ही उड़ गया था फैकल्टी के ओपर से है यहां बता रहे हैं उसमें बड़े-बड़े के formula नहीं होता है उतने याद करोके तो कैसे काम चलेगा तुमको क्या गणना है तुमको हमेशा concepts को समझना है चोटे मुटी मैं भी बता देता हूं जैसे फटा फट से इसका एक्सलिशन का फॉर्मुला के जी इंटू साइं टीटा माइनस मू कॉस टीटा और लॉजिकल यार भी रह जाएगा है ना बट ऐसे लंबे लंबे ट्रीक्स है ना वो काम नहीं आती जागा ठीक है कॉश्चन अबर 10 देखते हैं कॉश्चन अबर 10 एक तरह से कम कर चुक है अब्जेक्टिव के अंदर वापेस देख लेते हैं तो यह रिजल्टेंट कॉंटेक्ट फोर से नॉर्मल एक्शन है इन दोनों के बीच में एंगल ठीटा होता है इसमें लैम्दा लिखा हुए लैम् अब अब्ग क्या प्रूफ करना है कि टीटा इस लेज देन एक्पल्टू टो थान इपूल थान इंवर्स मियू अफ्ट फैना क्या होता है इन यो यह को मैक्सिम में पर चाहँ से लिखे वे गरिकरता है वह जीडों से लेके युन तक वैरी करता है इंदर अपोन नियुक्त की हो या बेड़यू से लेके मूं तक की ञाख कोशनाम करना है कि जीरोचन की नंचे मिन आपना एकTO बना करते हैं तो देखो इसके नंदर किया निजा इसके पूछ थे एक्सु São में क्ल भूष्ष क लग रहा है तो इस पर यो इसलिप चैलर सेटीन लगी रहा है तो चार दला फोर्स पीछे है, इस पर जो यह maximum friction का value है, अगर खीचने वाला force चार से ज़्यादा हुआ, यह भी ध्यान रखो, हर question में आग बंद करके काम नहीं करना है, अगर यहां पर 0.3 kg का block होता, 0.3 kg का block होता, तो खीचने वाला force ही 3 newtons का होता, जो कि कम होता 2 और 2 से, तो उसकाद movement भी नहीं होती, और friction की value भी 2 नहीं होती, maximum limit रीच ही नहीं होती, static होता पूरा body, तो यह भी याद रखो पहले friction का maximum value लिख लो, कितना है 2 और 2, मतलब 4 पीचे की तरफ लगेगा, नीचे की तरफ कितना value आए 5, तो खीचने वाला कितना force है 5, रोखने वाला कित कितना force है 2, net force कितना है 1, mass कितना है 0.5 प्लस 1 प्लस 1 मतलब कि 2.5, तो acceleration कितना आगया, net force upon mass, मतलब कि 1 upon 2.5 मतलब कि 0.4, acceleration कितना आगया 0.4, ओ या, tension पूछे, connecting कितना, tension, दोनों में tension पूछे, sorry, तो इसका tension तो मैं निकालना को समझे चुका हूँ, इसका acceleration नीचे की तरफ स नीचे की तरफ जब भी acceleration होता है, tension क्या बन जाता है, T is equal to M into G minus A, समझा चुका हूँ आपको, tension कितना बन जाएगा, mass कितना है 0.5, G कितना है 10, A कितना है 1, कितना बन गया, 4.5, इसका tension क्या बन गया, 4.5, यह अपन कर चुका है, loss of motion में, जैसे बच्चे को दिख थे, loss of motion मे T लग रहा होगा, इसको T1 मान लो, पीचे तर 2 लगी दा है friction का लग रहा है कि नहीं, acceleration भी हो रहा है, acceleration कितना है 0.4, एको बन ले लिया, मैंने, sorry, 0.4 है, तो tension कितना होगा, mass into, half into 9.6 मतलब की, 4.7, 4.7 यह 4.8 answer दे रखा होगा, 4.8 answer होगा, 11th answer, 4.8 दे रखा है, 4.8 answer होगा, sorry, अब यह T1 आगे है, acceleration आगे है, पीचे friction force लग रहा है, और mass कितना है, 1 kg, लिख लो भई, T1-2 is equal to 1 into 0.4, tension कितनी आगे, 2.4, simple होगा है, तो मैंने बताया कि, यह trick है, यह trick है, यह trick क्या है, कि tension के ज़रोत नहीं पड़ेगी, acceleration directly निकाल सकते हो, दूसरी बात, यहाँ पर tension है, उसको directly, m into g minus से लिख सकते हो, यह trick है, concept होगी रहाएगा, submission of all force equal to mass into acceleration, त देखते हैं, यहाँ पर मैं confused इसलिए हुआ था, यह भी बता देता हूं तुम लोगों को, कि SC वरमा में कभी को तो g को 9.8 लेते हैं, कभी g को 10 लेते हैं, तो अगर g को 9.8 लेते थे तो answer 9.6, 4. वही तो 9.8 minus 0.4 मतलब 9.4 होता, 9.4 बनता, तो 4.7 आता, और 10 लिया तो 4.8 यहाँ आपने पास answer, तो वह थोड़ा सा यहाँ पर गडबड हो जाता है, इसलिए मैंने बला था, 4.7 ए 4.8 होगा, इसलिए नहीं हुआ था, दोनों के हिसाब से बुला था, यह कुछ बच्चों के समझ में आती नहीं चीज की क्या बोली थी और वो बोलते हैं, इसलिए को अधिए को तुम लोग मैं देखता हूं बनाता हूं, फिकर, इटादेर रिखाव थाटे टेकरे, मुटू दे रख रहे हैं, यहां के, 16 न्यूटन टेंचन है, एक्सलेरशन 0.5 है, इसके लिए एक्वेशन लिखे लिखते हैं, कितना है, 16, एकितना है, 1.5, तो यह इधर आया, 15, तो मुवन कितना होगे, 15 अपां 20 मतलब की, 0.75, मुवन कितना है, 0.75, ऐसे इसका निकाल लो, तो इसमें क्यासे है, नीचे यह आ रहा है, अब्रेसनी बात है, उपर तो जाएगा नहीं, इस तरफ क्या फोर्स लग रहा है, लखी, रूट 3, इन्टू 20 रूट 3 मुट 2, अब इसके लिए लिख लो, नीचे के तरफ, 20, ऊपर के तरफ, रूट 3 मुट 2, इस एक्वल टू 4 इंटू A, ए कितना है, हाफ, तो यह 2 बन दिया, तो यह चीज़ 4, यह चीज़ 2 है, तो यह आपर से कैंसल होगा, तो 2 बन जाएगा, मतलब, तो मुट 2 कितना हो जाएगा, मुट 2 हो जाएगा, 2 लूप लूट 3, 1 अपर टेन्ट रूट 3, बहुत बहुत चोटा है, मतलब, 1 अपर लूट 3, 06 दे रखा है, पालाई रूट करलो, 1 अपर टेन्ट रूट 3 कितना होगा, यह आप लूट 5 सेवन तेन्टें, 0.3, तो 1 संजाना कुछ है नहीं सिधा हो गया कोश्चन अगे 13 अपन बिना टेंशन भी कर सकते हैं तो निकाल नहीं पड़ेगी चलो करना पड़ेगा पूरा निकाल लो पहले दो पड़ापट से फ्रिक्शन कोफिशन दे रखा है 0.2 तो 15 kg नीचे आएगा यह उपर जाएगा तो इसको सीधा खड़ा सीधा कर दो पहले तो 15 टेंश फंटी मतलग 15 वाले ब्लॉक पे 154 लग रहा है बीच में एक औरAudi क्योतल आएग्षिश्न के फ्रिक्शन के फोर्स से जादा हुण है फ्रिक्शन के सब्सक्राइग है उन्यू किटना है 20 फृर्थ जो कितने है 25 तो मुवमेंट तो होगी क्योंकि net force जो कीछ रहा है 100 का पीछे की तरफ 25 से जारत है और फिक्षन पीछे किस तरफ लगेगा क्यों कि किस तरफ खीचेगा तो खीचने वाले पोड़ से तरफ कितना हो गाए एक सुपचास पीछे करने वाला पोड़ सी तरफ तरफ मतलब नेट पोड़ सीतर गहीं थीपलस तरफ 75 अकोँ मास्क इतना है 15 प्लस 5 20 प्लस 5 25 25 यह अपना acceleration हो गया तीन पीछे की तरफ पूरे सिस्टम का यह फटाफट निकल गया अपना है आप इसको बापर से देख लो तो यह चीज नीचे जा रही है 15 वाली और यह 5 वाली चीज ऊपर जा रही है तो नीचे जाते हैं तो टेंशन को अपन लिखते हैं M into G- से और किसी बच्चे को गर यहां पर confusion है G- से जी प्लस है तो इसको ऐसे समझ लो कि जब तुम्हारी लिफ्ट एगदम से ऊपर की तरफ एक्सलेट करेगी मैं पता चुका हूं लॉसा फूशन में है जब तुम्हारी लिफ्ट एगदम से ऊपर जाना चालू करते हैं तो भा सब्सक्राइब करने के लिफ्टेन के लिफ्टेन अच्छा वो गरबड इतनी सी ही है इसको जी को 9.8 टिके करा है सवाल को उतना ही गरबड जादा गरबड नहीं है ठीक ना सेवन्टीफ एक तो वो उतना ही गरबड है आने इसमस्ति शूं पकेज़ें जाने एं पूर विख्टी शूंतिष बम धातकि लिफ्टेन फॉर्श सिस्टे गट वागरब ख़ें जाहुए को पिल्फमें गरण ऐसमां तुब데ड इंगर रिक Hi कि 9.8 माइनस से कितना हो जाएगा 6.8 6.8 इंटू 15 करेंगे तो अब इसमें भी तो शॉर्टकट बताता हूं कि 68 इंटू 10 68 अपॉन 2 34 कि 9 10 11 12 6 7 8 9 1 0 2 फिर भी मेरा अंसर आ रहा है अच्छा यहां पर भी जी को फिर 9.8 लिया होगा तो यह काफी गंदा कैल्कुलेशन अब आप इसे जी को 10 लेना चीए था यह समझ रहे हो चीज को क्या बोल रहा हूं इस वह नोर्मल रियक्शन चीफ्टी मां भी लिया नार्मल रियक्शन इनका 9.8 और कोर्सपोंडिंग 48 अवा ऑन ऑगा यहां पर भी एफ 24.5 आँगा तो यहां पर भी थोड़ा सा कम होगा तो यह जादा होगा तो और माइनस होगा तो थोड़ा सा अप्रोक्सिमेट है ज्यादा दिखर डिफरेंस नहीं है ठीक ना कंसेट समझ गए शॉर्टकट में कि यह 150 नीचे जाएगा यह 50 नीचे जाएगा फिर इसके लिए टैंशन निकालने और इसके लिए टैंशन निकालने लिए को तेंशन की हमको एक्वेशन लिखने के जवरत भी नीचे आ रहा तो यह तो टैंशन हो जाएगी Mn2g- A, U पर जा रहा है यह तो पर जाएगी Mn2g- A, next question no.14 अब मुव कितना है 4.3, 4 x 3, पहले ए निकाल ने जिन्स से तो 0 is equal to 36 km पर आवर यह आद होगा 10 हो जाता है 10 स्वायर प्लस 2 इंटू A इंटू 5 तो यह 2 5 जो 10 गया तो A कितना आ गया माइनस अगया एक्सलेशन कितना है माइनस अगया अब जो पूरा फ्रिक्शन को यूज कर रहा हूं तो फिर तो एक्सलेशन और भी जादा होना चाहिए था लेकिन इसमें क्या है इसमें बोला है कि यह कंडिशन इंक्लाइन पर हो रही है मतलब कैसे हो यह एक जो वेहिकल था वह इंक्लाइन पर उपने कोशिश कर रहा था उसके जो फ्रिक्शन का फोर्स है पीछे की तरह है तो अगर यह सींट खीटा है अगर्य एक्सलेशन तरह टीटा है और अच्छेशन पीछे की तरफ एनों सेंट की पास पोर्स अने इसका वम ऐनन है त्यूंद नीचे की तरफ करते हैं माइनस रिखते है उपर की तरफ का था 10 लिख दिया तो 10 से 10 कैंसे हो गया मतलब मुव सी इकल्टूसाइन आ गया है टेंचे 10 कैंसे हो गया मु कितना है 4 by 3, 4 by 3 कितना आगे 10 of Theta, 10 of Theta आगे आपने पास, sin upon cos नतला 4 by 3, तो Theta मेरे पास आगे आगे, पीछे अंसर 16 निगरी दे रख रहे हैं, वहिकल के पास एक विलॉसिटी थी, इस तरफ 10 मिंटर पर सेकंड, उसको पीछे फोर्स लगाया, फोर्स कितना लगा रहा है, जिसके एक्सलेशन माइनस 10 है, मैसला 10 का फोर्स 10 एक्सलेशन लगा रहे है, तो जी इंटू म्यू सी माइनस साइन ये भी सही है, ये एक्सलेशन के बराबर है, ये एक्सलेशन के बराबर है, मैं चाहिए हमको, अच्छा एक और गल्ती कर दी मैंने हाँ, नहीं गल्ती तो नहीं करी एक्सलेशन रहे है, अपने हाँ, ठीक है, गल्ती नहीं करी है, यापर कुछ भी, म्यू 4 x 3 है, तो म्यू म्यू सी लगेगा, म्यू सेंटर नीचे लगेगा, और कोई फोर्स लगेगा, नहीं लगेगा न, ग्रैविटी को इंक्लूट कर लिए, फ्रिक्सिन को इंक्लूट कर लिए, और कुछ नहीं चाहिए, तो एक्सलेशन, पीछे की तरफ, मतलब माइनस मतलब पीछे की तरफ 10 है, तो पीछे की तरफ को मैंने लिख दिया, g into mu cos theta minus sin theta, यह 10 के बराबर है, यहां भी कर बढ़ नहीं है, अग्याट g को 10 मान लो ना, क्योंकि g से g cancel कर दो, तो mu c is equal to s आगया, मतलब mu आगया, 10 of theta के बराबर आगया, नहीं, अच्छा, minus अच्छा है, यह 1 बन जाएगा, sorry, sorry, तो यहां पी क्या आएगा, यह बन जाएगा, mu c minus s is equal to 1 आएगा, मैंने equal to 0 कर दिया, उसको जो calculation mistake है, तो mu c, mu c कितना है, 4 by 3, 4 by 3, cos theta minus sin theta is equal to 1, अब इसको solve करना थोड़ा सा मुश्किल है, मतलब 16 degree time का भी गलाद ही रख रहे है, तो values अच्छी नहीं दे रखी, अब अगर तुम cause of 16 देखोगे और sign of 16 देखोगे तो एक बार answer निकाल के देखना, मेरे साब 7 आ जाएगा, मतलब आना ही चाहिए, और कुछ रस्ता बस्ता नहीं है, ठीक है, तो यह करके देख ले ना, इसको और कुछ करने कर मैं technique देखता हूँ, फटा-फट से कुछ मिलत है मुझको तो, मैं divide करूँगा 10, cause से तो भी cause बच जाएगा, तो और के तरीका बच नहीं रहा है, देखो मैं इतना कर सकता हूँ, थोड़ा सा, इतना help कर सकता हूँ, approximation में, कि cause की value जब angle वहाँ छोटा होता है, तो लगबग 1 के बराबर ही होती है, तो इस value को तो 1 ही मान द होता है, तो 16 degrees का वगद 5 upon 180 into 16, तो pi होता है 3.14, अगेन यह भी थोड़ा लेंदी है, ऐसे तो, 16 को cancel कर दो, तो यह भी गंदा ही है, तो 18 मान दो इसको चलो, तो 3.14 upon 10 to 0.3 आ जाएगा answer यहाँ पे, तो 4 by 3 कितना आ रहा है, देखो 1.33 में से 0.3 गया, तो 1 आ रहा है अपना तो यह गन्दी चीज है, फ्रिक्शन कें उत्राब के चल्कीलेशन पड़े गन्दै दे रखे हैं उन्होंँने, अच्छी बात नहीं ह। अछी हो सकता था क्ल्किलेशन कोर्षिन बनाये जाए है, तो अच्छे कल्कॉल्कॉलेशन से दे सकते हैं फिप्टन कर थे दिएं, इ सब्सक्राइब करने के लिए उसका इनीशल स्पीट जीरो है म arrive at minimum टाइब देखंस। कर दो मेंकिन होता है, यो की मि फ्रिक्ष्षन कि याएगा और शीरो देखंस। और 15 कितना हो सकता है, maximum mu into n हो सकता है, तो मैंने बता है, acceleration कितना होता है, mu j के बराबर होता है, maximum, 9 के बराबर तो acceleration का maximum, because यह 0.9 दे रखता है, तो displacement को लिखतो 50 is equal to ut plus half 80 square, यह हो गया, तो इसको cancel करो 25 हो गया, तो time कितना आगे 5 upon 3, time कितना आगे 5 upon 3, 5 upon 3 है कि पर तो देख ले देख लेते answer, find the, 50 है, यह 2 है, यह उपर जाएगा, तो 100 बन जाएगा, तो t square आ रहा है, 100 upon 9, t आ रहा है, 10 by 3, time आगे 10 by 3, अब पुछा है कि suppose he takes exactly this time to complete the 50 meter watt minimum time, अब बापस से minimum time में stop करने के लिए maximum de-acceleration चाहिए, maximum de-acceleration friction से मिलेगा, उतना ही time वापिस से अपने पास आ जाएगा, वोई चीज हो जाएगे, ठीक है, maximum acceleration से accelerate करा, maximum उसी de-acceleration से de-accelerate करा, तो उतना ही time वापिस से बोलेगा, सिक्षिन देखते है, car is going at speed इतना, यह 12.8 meters है, 30 degree angle है, friction coefficient वन अपन टू रूट से रखते हैं, अब अगर driver ने सारे अच्छे से brake भी लगा दिये, तो इसका मतलब उसको जो रोखने वारा force है, वो क्या है, जैको नीची के तरफ तो, हमने बूला जो acceleration होता है, नीची के तरफ हो कितना होता है, G into sin theta minus mu cos theta, जैको कितना है, G into, मतलब 10 मानगो, sin कितना है, half, minus mu कितना है, 1 upon 2 root 3, into cos कितना है, root 3 by 2, root 3 by 2, root 3 by 2, ये cancel हो गया, 1 upon 2 minus 1 upon 4, मतलब नीची के तरफ कितना है, acceleration 10, into 1 by 4, मतलब कि 2.5 का acceleration तब भी आएगा, पीचे के तरफ friction मानोगे, तब नीची के तरफ acceleration कितना है, 2.5 का, तो 21.6 से start करा, और बोल रहा है कि कितना भी ब्रेक लगाए, तब भी speed देखो increase हो गई, 36 हो गई, तो बस ये distance दे रखा है, पनको speed को एक बार उसमें और convert कर देखें, तो final speed कितनी बोली हो उसने कि final speed 10 आनी ची है, अपन देखते हैं आ रही है कि नहीं, initial speed देखें है 21.6, 21.6 को अगर तुम multiply करोगे 5 by 8 से, वापिस से थोड़ा difficult है, बट जाना ची है 9 से, 9 to 0, 9 to 0, 8 to 10, कितना बच्छा 9 to 0, 4 to 36, 2.4 हो गया, फिट तू को cancel करोगे तो 1.2 हो गया, 1.2 into 5 कितना हो गया, 5, बच्छा 5, 5 तूजा 10, मतलब 6 meters per second उसकी पहले की speed थी, और हमको expression 2.5 देखे देखे हैं तो final velocity 10 आ रही है, तो हमारे पास क्या है, U 6 है, A 2.5 है, और displacement 12.8 है, तो तीनों से देखते हैं, B कितना हैगा, तो V square is equal to U square, U square कितना है, 6 का square, प्लस 2 into 2.5 into 12.8, तो 66 है 36, प्लस, यह 6 square रहनगो इसको, 36 का रहनगो प्लस, 12.8 into, यह कितना बन जाएगा, 5, 5 को में लिख सकता हूं, 10 by 2, मतलब 12.8 into 10 by 2, यह क्यों लिखाओ, यह बन गिया 128 upon 2, 128 upon 2 कितना बन गिया, 64, तो 36 plus 64 कितना होता है, 100 गौन, तो यह कितना अगे 10 आगे, तो हमने प्रूफ कर दिया कि अग्हें पूरे ब्रेक लगा देगा, पूरा फ्रिक्शन भी एक्ट करेगा, तो भी वह एक्सेलरेट करता हुआ जाएगा, और एक्सेलरेट करता हुआ जाएगा, तो इसकी सिपीड इंक्रीज करके 10 बन 17 दिए है, ठीक है 17 देखो, एक कार इस्टार्ट फ्रम रेस्ट और हाफ किलोमेटर लॉंग ब्रिज, दपोफिशेंट फ्रिक्षिंट इस शो देट वन नोट राइफ थू दा ब्रिज इन लेस्ट थें 10 सेकंड्स, तो बापसे वही कर लो, खाफ किलोमेटर लॉंग है तो दिस्प्लेस्मेंट ले लो, कोफिशेंट फ्रिक्षिंट है तो म्यूजी उसकी मैक्सिमम एक्सलेशन हो जाएगा, तो दिस्प्लेस्मेंट पता है, तो टाइम निकाल लो, टाइम का वैल्यू टैंग से बढ़ा अब देखें आगे क्या दे रखा है calculate the acceleration of the 2 kg block, if first case दे रखा है, कि μू 1 is equal to 0.2, और μू 2 is equal to 0.3, देखो यार एक चीज़ में समझा चुका, पहले आपन करें भी चुकिए short answer के अंदर, कि mass पर depend नहीं करेगा acceleration, तो पहले तो हम देखते हैं, कि अगर दोनों अलग-अलग slide करते हैं, तो किस acceleration से slide करते हैं, तो न नहीं करें करें दोनों स्लाइट करें या ने करेंा पहले तो पर इसमों को कुछा सबस्क्त यह जाता है, हπειатम निकाल लेते हैं नीचे की तरफ पोच कीतिरा आइए उनटी डिग पार निटी ले लूए C स Exodus 2 रहा हे चांसेज जब भी कॉंडिशन में गिवें नहीं है कि चल रहा है तो रेच्च पर भी होने के chances है, तो उपर की तरफ का maximum force मैं 0.3 भाला भी लेता हूं, तो 0.3 into g into cos of 30 होता है, वालब 0.3 into g into cos 30 के इतना होता है, root 3 by 2, देखो, half बढ़ा है कि 0.3 into root 3 by 2 बढ़ा है, तो इस 0.3 into 1.7 upon 2 बन रहे है, 0.3 into 1.7 upon 2 बन रहे है, 17.3, 17.3, 51, तो यह बन जाएगा 0.51 upon 2, मतलब की 0.25, मतलब उपर की तरफ वाला जो maximum force है, वो जाधा आ रहा है, मतलब acceleration जाधा रहा है, force तो क्या है, इसको माज से multiply कर दिया, इसको माज से multiply कर दिया, तो force आ गया, mu2, mu2 कौन सा है, 4 kg वाला, ठीक है, इस चीज़ को समझो, यह बाद समझ में आरी है, तो 4 kg, समझ में आरी क्या हो रहा हूं मैं, कि 4 kg वाला ही अगर बात करें, 4 kg वाले ही बात करेंगे, तो नीचे की तरफ acceleration g half है, उपर की तरफ 0.3 to gene to root 3 by 2 है, root 3 by 2 करेंगे तो 0.25 है, तो half तो 5, अच्छा, half 5 होता है, स्वरी, जादा नहीं आ रहा, कम आ रहा है, half तो 0.5 होता है, तो 0.5, 0.25 से बढ़ा है, मतलब नीचे की तरफ ही move करेंगा, मतलब दोनों की दोनों block, अगर अलग से भी रख दो, तो नीचे तो move करेंगे, करेंगे, तो simple सी बात है, नीचे की तरफ movement होगी, अब पहला case क्या है कि mu 1, 0.0 है, समझे यहां पर मैंने क्या चेक कर रहा है, मैं question को directly भी चालू कर सकता था, कि movement हो रही है, मतलब इसका acceleration वैसे भी चोटा रहा है, मतलब तेज़ कौं सा ये वैल अधिरे कौं सा ये वाला, लेकिन क्योंकि यह पीछे है, तो इसकी चलेगी, आगे वो इंसान और पीछे जो दोड़ने वाला इंसान है, जो चलेगी तो उस धीकी नो दिरे जिरे चल रहा है, वूल्स जो थी होती है ना वूल्स उनके अंदर ऐसा ही रहता है कि सबसे आगे हो वूल्स थे मुट्त्र ओपलास को एजट वुल्स को तो दोनों का expression same रहाएगा तो इसको एक combined system मान लो इस पर नीचे की तरह force लग रहा है 4 plus 2 into mg मतलब कि 6 into g into sin of 30 friction coefficient लगा लगें इसलिए उपर की friction force लगें तो different different किते लगेंगे देखो mu1 mu1 कितना है इस पे है तो mu1 पे तो क्या लगेगा mu1 mu1 कितना है 0.2 इन्टू इसका normal friction कितना होगा 20 into root 3 by 2 यह इसका है यह वाला इसका है और इसका वाले पर कितना लगेगा कोफिशेंट कितना है इस पर mu2 0.3 तो 0.3 into mg कितना है इसका 40 इसका है इसक mean कुछ 기본 लेसकते कितना है G attitudes क्ते इनकेक वाल यह सकतेर पॉइंट इंटू-3 एटिण इसका एंट आखत 설ोल में इसका आपकोइन का के स्वागे सब्सक्राइड ना निम्स मी तो इन पॉंट तो फोट रोच फितान होता है 1.2 1.2 और 0.4 कितना होगे 1.6 तो इसको भी खैसल कर दो बनजाएगा 0.8 तो यह बन जाएगा जी इन तुप 3- seven 1.7 पॉंटसीज़ औरी मुझे कर ने कि लिए थोड़ी 3.36 3-1.36 तो यह बन गया जी को 10 मान लो तो 10 इंटू 3-1.36 कितना होता है 3-1.36 होता है 1.1.4 बचा 1.64 1.64 तो कितना गया 16.4 नेट फोर सा गया अपन नेट मास कितना आ गया सब्सक्राइब पर नीचे वरा सब्सक्राइब पार नमास कर दिया अपने पास में आपने आखा दूसे वाले केसं में 0.3 मू 1 पॉइंट घर जादा नहीं है अलग अलग होता तो अलग अलग केस में किया होता है इसके वार्ण प्रिक्शन का एक्सलर्शन जाद है इसको जो उपर की तरफ प्रिक्शन का एक्सलाइशन मतलब अब यह तेज हो गया यह सब्सक्टत है नहीं नहीं रहे कि यह खाएंगगे यह यह तो आगे भाग बाग जाएगा लेकिन यह उतनी तेजी से आगे नहीं भाग पाएगा इसलिए अभी अकेला पढ़ा रहेगा 2 वो भी जाएगा आगे बट उसका अगर A1 होगा इसका अगर A2 होगा तो A1 बढ़ा क्यों होगा जो कि A1 का वाइव होगा G sin 30 minus mu G cos 30 जहां पर mu का वैल्यू यह है जो कि छोटा है मतलब माइनस छोटा करा मतलब acceleration जाद है माइनस छोटा करा मतलब acceleration जाद है इसका acceleration कम है तो इसलिए यह तीचर है जाएगा यह आगे चला जाएगा तो इसका acceleration निकाल लो फटा फटा फट से इसका mu कितना है तू वाले का mu 1 mu 1 कितना है 0.3 तो minus of 0.3 into cos 2 कितना है root 3 by 2 अगई बात समझ में तो यह calculation नो अल्रेटी कर चुके है यह कितना आता है 0.25 आता है हाफ माइनस 0.25 कितना होता है उतना ही होता है और क्लिकुलेशन से कर लो तो आंसर आ जाएगा 2.5 के आसपास तुम्हारा आंसर आ जाएगा 2.4 दे रखता है क्योंकि यह बड़ा है यह 0.26 होगा तो 0.5 में से 0.26 को माइनस करोगे तो 0.24 बचाएगा उसमें से 10 को तो फ्रिक्शन के सवाल बहुत धंदे रखे है क्यल्कुलेटिव वाइस कोशन मर 19 दिखते हैं हाँ कोशन मर 19 नमर 19 ना पर एक चीज़ बताना चाहूंगा जैसे मालों दो ब्लॉक्स हैं यह दो ब्लॉक्स हैं एयर कफ रेजिस्टेंस मत मानना तुमको पता है दोनों को छो अगर मैंने दोनों को रॉट से बाझ रखा होता अगर मैंने दोनों को राट से लगा रखा होता तो और अगर मैंने एक उकलिए इसका घ। इसका भी acceleration G है, इसके force Mg है, तो अगर तुम tension में लिखोगे है, और normal reaction में लिखोगे, तो normal reaction value कितना जाएगा, जिरू आजाएगा, क्या जाएगा, क्या जाएगा, क्या जाएगा, क्या जाएगा, तो normal value कुछ हो नहीं सकता है, इसके इसके अंदर है, tension का क्या होता है, जैसे जा बालो एक block यहां रखा होता है, एक block यहां रखा, यहां था, तो यह freefall करता है, यह move नहीं करता, tension का क्या है, tension का का है कि यह आदो की आख schrelession है, ठीक है, अब है, है, पैन्स के एक two bodies हैं, क्धुश्चा है, एक dag बड़ी है, आगे कौन से पीछे कौन से कोई फर्रक नी पड़ता, M1, M2 है, slip कर रहे हैं, friction coefficient दिरख रहा है, दोनों के बीच में Mu है, Mu है, बीच में एक Rod लगा रखिया है, मुझे बता हो का Rod नहीं होती, अगर Rod नहीं होती, तो इसका acceleration कितना होता? G into sin minus mu cos, और इसका भी कितना होता? G into sin minus mu cos, अगर Rod नहीं होती, तो भी तो दोनों का acceleration सहीम है, अगर Rod नहीं होती, तो भी दोनों का acceleration सहीम है, इसका मतलब क्या होगा Rod को लगा भी दोगे, तो भी फरक नी पड़ेगा, मतलब, अगर मैं तुमसे पूछ हो, कि कौन से case में tension होगी string के अंदर, ये दोको मैंने एक trick question बना दिया, ये 1 kg है, ये 100 kg है, इसको मैंने string से लगा दिया, दूसरे question के आल बना दिया, ये 100 kg है, ये 1 kg है, ये चोटा बना दो बहुत, 1 kg है ने बहुत चोटा बना दो, तो मैं पूछ रहा हूँ कि, फर्स्ट वाले case में tension होगी या नहीं होगी, और दूसरे वाले case में tension होगी या नहीं हो, या फिर मैं बोल दो, इस case में tension T1, इस case में tension T2 है, तो T1 is more than T2, T2 is more than T1, T1 is equal to 0, T2, T1 is equal to 0, T2 is not equal to 0, और चौथा है, कि, अगर रस्ट नहीं होती, तो भी इसका जो acceleration होता, वो कितना होता, G into sin minus mu cos, इसका भी क्या होता, G into, तो रस्ट काम ही क्या करती थी, रस्ट यहीं तो काम करती थी, दो दूर दूर भागरत उनको पास पास लिके आना, यह एक दूर भागरत था, यह M2, दोनों के वीश में क्या rod बोली है, force by the rod, रोड का एक force मानलो, रोड है, तो रोड है, नॉर्मल लिक्षिन एन देगी, इसको एक end देगी, इस पर जो force लग रहा है, M1 G sin theta लग रहा है, M1 G sin theta लग रहा है, उपर जो friction force लग रहा है, क्या लग रहा है, M1 G cos, इस पर जो नीचे force लग रहा है, M2 G sin लग रहा है, उपर जो force लग रहा है, कहता लग रहा होगा, M1 M2 G cos, इसका acceleration भी ए, इसका acceleration भी ए, पहले के लिक्षिन क्या लिखोगे, M1 G sin, माइनस M1 G cos, plus N, upon M1, is equal to A, M1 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 cancel हो गया, यह N upon M बना गया, तीसरा क्या है, दूसरा क्या है, दूसरे के लिखोगे, M2 Gs minus Mu M2 Gc, minus N, is equal to M2 into A, तुम देखोगे, वापस से M2 cancel कर दो, M2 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 cancel हो गया, N upon M2 आ गया, यहाँ पर cancel करेंगे, तो N upon N बनाएगा, तुम देखोगे तो को यह चीज, Gs सेम है, Mu G, Mu G सेम है, C सेम है, A सेम है, तो इन दोनों के equation को solve, सेम करने के लिए, N upon M2, और N upon M1, N upon M2 और N upon M1 को बराबर होना पड़ेगा, एक positive में, एक negative में है, तो एक positive एक negative के बराबर होगा, इसका मतलब दोनों को मिलके 0, मतलब क्या कर रहे है, N upon M1 को, प्लस N upon M1 को, माइनस N upon M2 के बराबर होना पड़ेगा, यह कब possible इसको इस तरफ लेखो देखो, तो N, 1 upon M1, प्लस 1 upon M2, फूट भी इकल टू 0, यह तो 0 होनी से ब्लस मास इस है, तो N को 0 होना पड़ेगा, तो वैसे देखो, यह फिर एक बिल्कुल लॉजिक से देखो, कॉशन आपर 20 देखते हैं, ए ब्लोक ऑफ मास M is kept on rough horizontal surface, दो कोफिशेंट of static friction is mu, दो ब्लोक इस तो बीपूल बाप्लाइंग ए फोर्स उन इट, ब्लोक कम पूल कर रहे हैं एक फोर्स लगा के, वाट मिनिममम फोर्स इस निडिट तो स्लाइड द ब्लोक, इन विच डिरेक्शन शुड इस फोर्स एक अगे यह थोड़ा लंबा कॉश्चन है, इसमें देखो डिरेक्शन नहीं दे रखी, अब हो क्या रहा है, इस कॉश्चन में ही समझो, यह लास्ट कॉश्चन करगा रहा हूँ, ठीक है, मान लेते हैं, फोर्स को एक अंगल ठीटा पर लगा रहे हैं, तो फोर्स के दो कंपोनेंट है, फ साइन ठीटा, उपर के तरफ ए फ कॉस्ट ठीटा, फिक्षन का वेल्यू कितना आएगा, मैक्सिमुन, म्यू इंटू एन, अतलब कि म्यू इंटू, म्यू इंटू, एम जी, माइनस एफ वास्ट ठीटा, ठीक है, अब हो क्या रहा है, इस सीच को समझो, फोर्स को उपर उठाने से क्या हिल्प हो रही है, फोर्स को उपर उठाने से फ्रिक्षन कम हो रहा है, बिकॉद माइनस आ रहा है, लेकिन फोर्स को उपर उठाने से एक डिक्कत ये भी हो रही है, फोर्स को उपर उठाने से एक डिक्कत ये भी हो रही है, कि आगे वाला component काम हो रहा है को साइन के साथ multiply हो रहा है कि तो फोर्स को उपर उठाने से ऐख फायदा हो रहा है कि फ्रिक्षिन कम हो रहा है तो यहां पर भी सब साही नहीं होगा यहां पर भी कहीद कर एंगल ऐसा होगा जिस पर हमको best results विलेंगे कि जहां पर यह उत्रा कम नहीं हुगा और यह भी कम हो गया अपनको best results मिल जाएंगे तो यह काफी important है यह वाने वापे से गला से रिख दिया यह f cos theta होगा यह f sin theta होगा यह f sin theta होगा best results अपनको मिल जाएंगे हम क्या चाहते हम चाहते हैं कि accelerate कर जाए sliding हो जाए मतलब जो force है वो इससे जादा हो जाए मतलब f cos theta limiting case में is equal to mu into mg minus f sin theta के बराबर बन जाए f को इससाथ गरते हैं तो f into cos plus mu sin is equal to mu mg f कितना आगया अपने पास mu mg upon cos plus mu sin f कितना आगया mu mg upon cos plus mu sin इसमें तुम देखो कि f को minimize करना है किसको minimize करना है what minimum force f को minimize करना है तो mu mg तो constant है mu constant है इसके अंदर भी mu constant है मतलब cos plus mu s को maximize करना है c plus mu s को maximize करना है है ठीक है अगर तुम zero degree ले लोगे theta को अगर तुम theta को zero ले लोगे तो यह तो zero बन जाएगा यहां पर बना जाएगा तो यह maximum नहीं हुगा अगर तुम one ले लोगे मतलब इसको minimize करना है मतलब इसको maximize करना है तो cos plus mu sign की maximum value क्या होती है तो cos plus mu sign की maximum value निकालेंगे cos plus mu sign की maximum value कैसे निकालेंगे cos plus mu sign को में multiply और divide कर दूँगा under root of one plus mu square से देखा ऐसा क्यों कर रहा हूँ मैं समझो क्या बन गया मेरे पास one upon under root of one plus mu square into cos plus mu upon under root of one plus mu square into sin into under root of one plus mu square square यह बन गया मेरे पास अब इस चीज को ध्यान से देखो यह क्या है basically मैं इतना बताना चारूं तुमको कि अगर a cos theta plus b sin theta होता है तो इसके maximum value होती है under root of a square plus b square यह लोग जो जहीं वाले बच्चे उनको ट्रिग्नोमेंटरी में आता ही होगा तो अगर यह समझ के आता है तो इसकी maximum value लिख दो under root of one plus mu square तो force का minimum value कितना हो जाएगा mu mg upon under root of one plus mu square answer हो जाएगा एंगल भी निकाल सकते है इससे जिनको नहीं आता हो उनको मैं समझा रहों क्या करना होता है यहां वन है तो इसके under root of is square under root of square सा multiply divide करना पड़ता है तो यह बन गया one upon under root of this square plus mu upon under root of triangle consider करो alpha angle का यह को से इसको sign बनाने के लिए इसको one मान लो इसको मान लो यह कितना बन जाएगा under root of one plus mu square यह क्या बन गया पर्पेंडिकुलर अपॉन hypotenuse मतलब sin of alpha और यह क्या बन गया mu upon cos of alpha मतलब यह चीज़ क्या है sin of alpha into cos of theta plus sin of theta into cos of alpha मतलब यह क्या बन गया पूरी चीज़ यह बन गई maximum value तो क्या बन रहेगी शाइन को कोई भी फवंक्शन उसकी maximum value डेती है विएक के maximum value बाकि यह तो constant लो इसकी maximum value की आगई इसकी maximum value मतलब की अंडर root of one plus mu square तो maximum value कि यह बन गया तो जब maximum value कि तो force के तरब गजाए का minimum तो force की minimum value किसे मिन हो गई यह बाद समझ में आ गई यह थोड़ा मैथमेडिक्स का सवाल है फिसिक्स का सवाल नहीं है इतना दूसरा पूछा है इन विच डिरेक्शन शुट इस फोर्स एक्ट यह पूछा है ठीक है तो मैंने क्या करा था इसको भी वन माना था साइनओ युटता को सब्सक्राइए घीटा को मैंने ममना था इंवर्स ओव वन मियू अलकि ये धनन इंवर्ष। माइनस 10 inverse of 1 by mu और actually 10 inverse of 1 by mu उल्टा करोगे तो quart inverse mu मन जाएगा पाई बाई तो से minus करोगे तो आपिस से 10 बन जाएगा तो ये पूछेगा 10 inverse of mu के बराबरी हो जाएगा अगे ये mathematics है नीद वाले बच्चे इसको ignore कर सकते हैं और ये वाले बच्चों को तो आता ही होगा नहीं आता तो पड़ा देंगे inverse trigonometry function में इसको तो उल्टा करोगे mu बनाओगे तो quart बन जाएगा और pi by 2 minus quart inverse वापिस से 10 inverse होता है तो ये वापिस से last के तोस्वाद थोड़े से गंदे हो गए थे calculation की वाज़ से गंदे और mathematics की वाज़ से गंदे concept को समझते रहो इसमें concept वापे से समझाएता हूं क्या था कि friction इस force को अपन जब angle पे लेंगे तो इसका एक नुकसान एक फायदा है नुकसान क्या है कि component कम हो गया जो move करेगा फायदा क्या है कि friction कम हो गया तो बीच पे नहीं पे एक वैली होगी जाप पर नुकसान और फायदा एक दूसरे को cancel out कर रहा होगा और अपन को maximum फायदा मिलेगा और फोर्स का वाज़ी मिनिमम मिलेगा वह एंगल जीरो भी नहीं से नुकसान फायदा होगा है नुकसान कहां सबसे कम है तो वह एंगल किया है 10 inverse of new force कितना रहें उन्टी तक हम कर चुक है नेक्स्ट हम देखते हैं Q21 से Q21 एक बड़ पढ़ने के कोशिश करो जो दिए देखो, देखो दा फ्रिक्शिन कोफिशियंट बिट्वीन द बौर अन द फ्लोर इस मूँँ, आगे पूछहे है, find the maximum force that the man can exert on the rope. देखो, man जो force exert कर रहा है उसकी वज़े से rope पे tension आएगा और rope पे जब tension आएगा तो क्या होगा? कि यहाँ पे tension आएगा यह आगे move करने की कोशिश करेगा, ठीक है? So that the board does not slip on the floor. तो board और floor के बीचे friction coefficient है, मतलब यह mass M है अच्छा, slip करने कंडिशन आगे होगी, तो यह friction पीचे अप लगेगा. Find the maximum force so that the board does not slip on the floor. तो just limiting वाले case में क्या होगा? इस पे tension T लग रहा होगा और tension, friction force के बराबर यह उससे ज़्यादा हो रहा होगा. अब उपर man भी है, तो man का mass capital है में तो man का भी एक पर HPD बना देते हैं. तो man पर क्या क्या लग रहा होगा? यहां पर N लग रहा होगा. कौन दे रहा है? बोड दे रहा है, तो नीचे इसके N लग रहा होगा. यह N है लेकिन यहां पर N1 लग रहा होगा. वह बाद-बाद में करते हैं. नीचे के तरफ M G लग रहा होगा. और उपर tension T लग रहा होगा. वह pull कर रहा है, तो string उसको उपर pull कर रहा होगा. तो यह man का HPD है. यहां तक ठीक है? तो man क्योंकि rest space ले में लिख सकता हूँ T plus N is equal to M G. मतलब की उपर वाले forces equal to नीचे वाले forces. यह तो एक आ गया. ऐसे इस पर क्या क्या लग रहा होगा? इस ब्लॉक पे उपर और नीचे, नीचे N लग रहा होगा. अचा मैं की यह सब क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि मुझको एक तो N1 निकालना है, एक tension निकालना है. तो tension निकालना है. एक N1 क्यों निकालना है? प्रक्षिन का maximum value कितना होगा? µ N1 के बराबर होगा. Maximum. F maximum. तो N1 कैसे निकालना है? N1 is equal to N plus Mg. N1 will be equal to N plus Mg. तो friction कितना होगा? µ N plus Mg. अब normal मुझको चाहिए है, मुझको तो tension चाहिए है. नॉर्मल कितना है? normal Mg माइनस चाहिए. तो friction कितना होगा? अच्छा, यह M अलग है और यह capital है हमें. इसको अलग-अलग है कि अलग-अलग है. यह capital है हमें. यह थोड़ा सा यहां पर गड़बर हो जाए है कभी-कभी. तो normal किसके बराबर है? normal यह जो normal है. यह normal है, यह normal है. जो normal है, वो already mg-t के बराबर है. तो mg-t plus small mg. यह अपना friction force हो गया है. अब यह friction force जब tension के बराबर होगा, तब अपने पास slipping की condition हो जाएगी. तो friction force पीछे के तरफ इसको tension के बराबर कर दो. Tension जब इससे जादा होगी. तो अपनको तो tension निकाल लिए ना. Find the maximum force that the man can exert on the rope. Tension. तो tension को एक साथ लिया हो. तो यह बजगे अपने पास, लेको, mu तो common ही है. Tension यह mu की बनेगा, तो यह बन जाएगा T into 1 plus mu. T into 1 plus mu. और यह बन जाएगा mg plus mg mu, मतलब m plus m, mu g. Tension कितना जाएगा? m plus mg upon 1 plus mu. Tension कितना जाएगा? m plus mg upon 1 plus mu. कोई बड़ी बात नहीं थी, question में simple है. FBD बनाओ, condition, लेखो simple है, बात तो होईए कि slipping condition किया, tension should be more than maximum friction force. अब friction force निकालने के लिए normal direction चाहिए. तो normal direction के लिए इस block को लिखो, इसके लिए यह एंच चाहिए, तो इसके लिए यह लिखो, यह सारा equation लिख लो, answer आ जाएगा. Simple question है, 22 देखते हैं. Between the blocks, coefficient of friction कितना है? 0.2. Between the blocks, coefficient of friction 0.2. अब इसमें 2 case दे रखे हैं. पहला case कि 12 निटन का force उपर लगाया, दूसरा case नीचे लगाया. तो पहला case है, अच्छा, smooth है ग्राउंड, smooth horizontal. यहां पर mu equal to zero है. तो पहला case है कि 12 निटन का force उपर लगाया, यह पहला case अपन कर लिखते हैं. अब जब 2 block system होता है, यह याद रखो, अपना अब 2 block system पर आ रहे हैं, फिर नीचे 3 block system है. तो block systems में क्या होगा? block systems में क्या होगा? दोनों के acceleration same भी हो सकते हैं और different भी हो सकते हैं. तो अगर acceleration same है, इसका मतलब तो क्या होगा? कि friction force limiting friction के बराबर या उससे just छोटा है. तो छोटा ही मानलो, और acceleration अगर different है, तो friction force limiting friction से के बराबर रहेगा. मतलब actually तो इसमें coefficient देने रखा लग-लग, तो friction force mu mg रहेगा, mu n रहेगा, ऐसे मानलो. इसमें बोल तो friction is less than mu n रहेगा, और friction is more than mu n. मतलब friction जब limiting case के रीच नहीं करा है, तो यह acceleration बराबर होगे, static friction होगा, और kinetic में तो friction mu n की बराबर होजेगा, यह बात हमको याद रखनी है, तो हमको यह भी देखना पड़ेगा इस case में, कि blocks दोनों साथ में move करेंगे, different different move करेंगे, तो इसको करने के बहुत तरीके होते हैं, पहले तो पर इसका mu n कितना है, इसको अलग से याद लिखने हो, निकालके अलग से लख लेंगे, यहां पर n लग रहा है 20, तो mu n कितना होगा, mu n का value होगा, अपने पास 22.2 मतलग कि 4 N, वेंगा वाल्यू कितिना है, 4 N, यह बार समझ में आ गई, हर केस में हमको अजूम करना पड़ेगा 2 कीच, कि पहला केस हमको अजूम करना पड़ेगा, दोनों साथ-साथ मुव कर रहे हैं, उस से हमको solution बना पड़ेगा, फिर हमको अजूम करना मतलग यह भी A से आगे जा रहे है, यह भी A से आगे जा रहे है, तो इस केस में क्या करेंगे, ब्लॉक को एक पूरा बड़ा सिस्टम मान लेंगे, 6 kg का, force कि इतना है, 12 N का, तो A कितना आ गया, 2, तो मैं एक बार आगा 2 kg का एक बड़ी बना के देखूंगा, तो 2 kg पे कॉन मतलब कि 2 into 2, F कितना आ गया, 12 minus 4 मतलब कि 8, तो friction का जो value 8 हा रहा है, क्या friction का value 8 हा सकता है, friction को जो maximum value 4 रहेगा, मतलब यह case पॉसिबल नहीं है, तो ऐसे पर चेक करते हैं, case को, so this case is therefore not possible, not possible, तो दोनों साथ साथ move कर रहे हैं, यह वाला case possible ही नहीं है, इसका मतलब क्या होगा assuming moving together, यह case possible नहीं है, तो अब second assumption क्या करेंगे, अब चार पार्ट में question हो गया, assuming moving separate, तो assuming moving separate, separate move कर रहे होते हैं, तो मेरे को पता होता है कि friction का value मेरे पास mu n के बराबर रहेगा, for short, तो friction का value अगर mu n के बराबर रहेगा, तो mu n मतलब 4, मतलब की ऊपर जो 2 kg है, उस पे 12 लग पीछे लग रहे है, और पीछे लग रहे है, 4, तो इसका acceleration कितना हो गया, 12 minus 4 कितना हो गया, 8, 8 upon 2 कितना हो गया, 4, और 4 kg वाले block पे, क्योंकि 4 kg वाला 2 kg को 4 पीछे दे रहे है, 4 kg वाला 2 kg को 4 पीछे दे रहे है, तो 2 kg वाला 4 kg को 4 आगे देगा, 4 newtons आगे देगा, तो इस करेंगे हम चेक कर चुके हैं उपर वाले का एक्सलेरशन को रहेगा नीचे वाले का बन रहेगा केस्टू क्या है कि बारा न्यूटन नीचे लग रहा है तो इसके अंदर भी हम अजूमिंशन पहले करेंगे अजूमिंग मूविंग अजूमिंग मूविंग साथ साथ में क्या होगा कि a1 is equal to a2 is equal to a होगा तो उसकी वज़े से क्या होगा सुरी हाँ ठीक है तो वापस से हम चेक करेंगे ये बॉड़ी बन जाएगी complete बॉड़ी बन जाएगी ये 4 होगा ये 2 होगा मतलब 4 प्लस तू 6 होगा ये 12 लग रहा है मतलब acceleration 2 होगा इस acceleration को provide करने के लिए कितना force चाहिए वो हम निकालेंगे तो अगर ये आगे move कर रहा है इसका मतलब क्या होगा अगर ये आगे move कर रहा है इसका मतलब क्या होगा कि 2 kg वाले पे 12 लग नहीं रहा था तो 2 kg वाले पे कौन सा force लग रहा है आए friction वाला तो friction इसके आगे लग रहा होगा क्योंकि इसका acceleration 2 आ रहा है इसलिए इस पे जो friction लग रहा होगा तो 4 अपना mu1 का value हो सकता है तो mu1 actually equal to भी आएगा मतलब जब static friction के बराबर हो रहा है तब भी वह हो सकता है तो friction का value अपना maximum limiting value पर play कर रहा है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है slipping नहीं हो रही दूसरा भी check कर लेते हैं कि यह 4 kg का block है इस पे friction आगे मतलब इस पे friction पीछे 4 newtons और 12 newton का आगे force लग रहा होगा net force कितना आगे 8 newtons 8 newtons एपन 4 kg करेंगे तो acceleration इसका भी 2 आ रहा है मतलब इस case में क्या हो रहा है कि दोनों का acceleration 2 आ रहा है और friction का जो force है वो limiting वाले पर operate कर रहा है ठीक है तो इसके दोनों ही अपने answer समझ में आ गए तो पहले वाले case में क्या है पहले वाले case में slipping हो रही है friction kinetic बन चुका है अला कि kinetic का भी value mu n के बराबर ही है acceleration सेम नहीं है दोसरे वाले में acceleration तो सेम है और acceleration का value by coincidence इतना आ रहा है कि वो limiting friction के बराबर हो रहा है question number 23 कड़ते है 2 kg, 3 kg और 7 kg horizontal force of 10 N is applied on 2 kg block, 3 kg block, 7 kg block तो यह question 9 question के बराबर हो गया पहला part करते है 2 kg block पे अपन अप्लाइ कर रहे है 10 N का force पहला part g को 10 ले लो, mu 1 दे रखा है 0.2 यह 0.3 और यह 0.0 यह कितना है? 0.2 यह कितना है? 0.3 और यह कितना है? 0.0 ठीक है? पहला phase क्या है? कि अपन 10 N का अप्लाइ कर रहे है उपर वाले block पे ठीक है? तो सबसे पहले हम क्या जूम करेंगे? तीनों साथ-साथ move कर रहे हैं तो अच्छा, इसका जो value होगा maximum friction का value कितना है? इससे corresponding friction maximum का value आएगा 2 x 0.2 x 10, 2 x 4 इसका कितना आएगा? maximum value 3, यह देखो 3 plus 2, 5 है 5, 10, 50, 15 to 3, 50 और यहां तो friction है जी नहीं तो पहले case हम क्या करेंगे? 7, 8, 9, 10, 11, 12 अब यह भी घरबड है यार, 12 जूम्टन दे देते हैं 7, 8, 9 10, 11, 12 चलो तो acceleration कितना आगया? हमने all together पहले case में पहला assumption क्या लिए सब की सब साथ साथ move कर रहे हैं देखो वैसे actually है अगर तुमको assume करना है तो generally ऐसा assume करा करो जब नीचे force लगता है तब साथ साथ और जब उपर force लग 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 ऐसा assume करा करो तो उससे आसान रहेगा क्योंकि chances होते हैं उपर वाले block पर ज़्यादा friction नहीं लगता तो chances दोते हैं उपर वाले force को दपका दे रहें तो वह आगे निखल जाएगा बाकी पीछे रह जाएंगे क्यार मैं ऐसे assume कर लेता हूं in fact इसमें ultra assume कर लेते हैं कैसा भी assume कर लो तो assume all different assume all different तो अगर सारे different होंगे तो हमको पता है कि इस block का FBD बन रहा होगा 10 और क्योंकि आगे जाएगा इसलिए पीछे की तरह friction लग रहा होगा 4 different है मतलब friction अपनी maximum value रीच कर गया होगा ऐसे भी कर सकते question को ठीके ना दूसरा वाला 3 kg है 7 kg पैंपी तह आगे force लगेगा तो सारे कितना लगेगा नीедकर आगे force लगेगा इसपर आगे लग रहा होगा 4 और पीछे 15 तो लगनी सकता का कूरी की पीछे तो मूँव करना साफ़ करनी नहीं देगा इसपर छून पात्वथ इस मतलब क्या होगा समझ भाल यह बात मैं क्या बोल रहा हूं कि हमने अगे जाता है कि इसके पीछन तो इस पर आगे लगता पूर मुझे इसके बीचिन बनाना है तो इसके रेस्पेक्ट में इसकी आगे जाने की टेंचिया मतल़ा मैं पीछे पंदरा बनाता है कि अगर मैं पीछे पंदरा बनाता ऐसा थो पॉसिबल होई निसक्ता क्यों चुक्विए अगर मैं पंदरा बनाता तो इसका मतलब भी पीछे पूर्स आगे लगा रहा हूं यह तीन वाल पीछे जा रहा है तो यह पंदिशन नहीं हो सकती की आल्डिफरेंट है पहले वाले की कि इसमें condition हो ओई नहीं हो पाएगी तो second condition थे second क्या लिए कि 2KG different 2KG different 3 and 7 together तो अगर 2KG different है तो force और यहाँ पर friction force 4 आएगा जो भी different होगा उसका तो kinetic friction reach हो चुका है लेकिन यह साथ साथ move कर रहे हैं तो इसका friction अब कुछ F लिख दो इसका भी F लिख दो दोनों को acceleration same करो और F का value less than और equal to 15 आना चाहिए करके देखें चलो इसका करते हैं तो इसका तो acceleration निकालो 10 minus 4 upon 2 कितना हो गया 10 minus 4 6 upon 2 कितना हो गया 3 meter per second square यह साथ साथ move कर रहे हैं तो इन दोनों का भी निकालो एक साथ इसका net force 4 है यह कितना है 3 plus 7 10 है तो इसको body मान लो पूरी और इसका जो acceleration आ जाएगा वो कितना आ जाएगा 4 upon 10 बतलब कि 0.4 meter per second square लास्ट वाले के लिकालो इसको friction जो force है वो इसको acceleration प्रोवाइड करता है 7 7 मास्को 0.4 का तो friction का value कितना आ रहे हैं यहां से 2.8 तो सारी condition satisfy हो रहे है क्या हो रहे है कैसे हो रहे है कि friction का value 2.8 आ रहा है इन दुनों के बीश में 15 से कम है यह maximum value है यह दूसरा यह साथ साथ मूव कर रहे है इसका acceleration 0.4 आ रहे है इसका acceleration आ रहा है इसका acceleration जाए इसका हम यह भी सही है क्योंकि उपर वाले का जादा माणजे नीचे है ठीक है उपर वाले का 3 है, और नीचे वाले का 0.4 है, तो मैंने यही बोला कि जब तुम उपर फोर्स लगाते हो, तो अजूम करा करो, पहला अजूम्शन लिया करो, सब डिफरेंट बूव कर रहे हैं, उसके बाद चालू कर दिया करो कोश्चन को, फिर अपने आप चीजे सेटिंग चालू को जाएगी, अब सेकंड कोश्चन क्या है, सेकंड पार्ट है, कि जो 10 नीटन का फोर्स है, वो इस पे लग रहे हैं, तो हम कहां से अजूम करेंगी, हम मान लेते हैं, सब डिफरेंट हैं, अजूम, all different accelerations, सब डिफरेंट हैं, तो इको 2 kg को बना लो, इसको बाद में दिखेंगे, 3 kg को बना लेते हैं, तो इस पे acceleration कैसा होगा, देखो 10 की वजए से, इसके respect में भी आगी जाता, और नीचे वाले के respect में भी आगी जाता, मतलब इस पे ये force पीछे भी होगा, इस पे friction पीछे भी होगा, ये friction कितना है फीचे, 4, लेकिन ये पंधरा आ रहा है, अगर ये पंधरा आ रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब नीचे वाले के respect में ये, देखो ये आगे वाला 10 है, पीछे वाला force 19 आ गया, तो ऐसा तो होई नहीं सकता, कि आगे वाला 10 है और पीछे वाला 19 फिर दो ये पीछे चले जाएगा, तो ये case तो पॉसिबल नहीं है, तो first case क्या था, assume all different possible नहीं है, कि इसने दिक्कत करी, इसने दिक्कत करी, नीचे वाला ने दिक्कत करी, 4 दो फिर भी 10 से चोटा है, बट 15 नहीं हो सकता, तो इसलिए हम क्या assume करेंगे, इस case में दूसरा assumption क्या लेंगे, दूसरा assumption हम लेंगे, की 2 अलग से, और 3 और 7 same, acceleration, तो इस case में हम क्या कर देंगे, इसको हम same body मान लेंगे, 3 प्लस 7 को, इस पर force करता लग रहा है, 10 to tons का, तो इसका acceleration तो क्या आगया, वाल, ठीक है, इसके respect में आगे जाता, तो इसके friction force पीछे लगता, इसके आगे लग जाएगा friction force, इसका friction force करता है, 4 है maximum, क्योंकि kinetic friction है friction force 4 है, mass 2 है, तो इसका acceleration के आगया 2, क्या इसको तुम इमजिन कर सकते हो, कि तुमने force इस पे लगाया, आगे वाला 2 से चला गया, नीचे वाली बन से जाए है, ऐसा हो सकता ही गया, तुमने force बीच वाले पे लगया, नीचे वाली चीज तो बन से जा रही है, उपर वाली 2 स पॉसिबल नहीं है तो तीसरा केस क्या बज़ गया all same अब अगर all same होगा तो all same की case में condition क्या होगी कि तीनों की acceleration को same कर दो पहले तो तीनों को one body मान दो तो acceleration कितना जाएगा 10 upon 12 यह तो acceleration आ जाएगा ठीक है मांत अब कोई दिक्कत नहीं है लेकिन friction की value 4 से भी कमाने चीए बराबर आने चीए 15 से भी कमाने चीए बराबर आने चीए ठीक है यह आगे move करने ही कोशिचिस कर रहा था इस पर friction पीछे आए और इस वाले पर friction पीछे आएगा एक F2 के value 15 से कमानी चाहिए ये भी होना चाहिए आपर बराबर आने चाहिए और acceleration 10 by 12 सबके satisfy होने चाहिए तो देखते हो रहा है क्या इसको अगर 10 by 12 करना है तो F1 की value करेगी 2 into 10 by 12 2 into acceleration मतलब कितनी हो गई 10 upon 6 10 upon 6 मतलब 1 point something 1 point 6 तो 1.64 से चोटी है तो ये वाला तो check हो गया correct निकालेंगे 7 वाले से F2 की equation क्या लिखेंगे F2 will be equal to 7 into acceleration कितना है 10 by 12 70 by 12 तो 70 by 12 15 से चोटा आए गया 12 सीजिए 72 17 by 12 15 से चोटा तो ये भी satisfy हो रहा है ये भी satisfy हो रहा है तो सब्सक्राइब हो गई कि friction जो 4 से चोटा है 15 से चोटा है और acceleration तीनों के बराबर आजाएंगे इसको calculate करो कि इसको भी 10 by 12 तो इसमें पर जाके lottery लगी तो अधर मैं बोई बोड़ रहा हूं कि जो सवाल है तीन सवाल नहीं है ये सवाल एक सवाल नहीं है तीन सवाल भी नहीं है नौ सवाल के बराबर है अगला case देखते हैं कि 7 kg पर कर रहा है 10 newton वाला 7 kg पर आएगा 10 newton वाला 7 kg पर आएगा तो देखो मैं बता चुका कि सबको साथ मुव करना अजीम कर लो क्योंकि नीचे है तो सबको साथ माना करो नीचे पुछ करो कि जनरल यह ऐसा ही होता है ना कि नीचे पुछ करो कि सब साथ है उपर पुछ करो कि तो उपर आगे तो नीचे वाले को अब सब्स चुक्राइब कर्सक्राइब है तो एक वह और उनगे जीम इसको लगए कि इसके बाता बस्तेया आगे सेटने की 223-Catz 10 by 12 हो, तो 2 into 10 by 12 होना चीजह है, वना 20 by 12 होना चीजह है, यह F1 यहां से आया, F2 का value कितना होना चीजह है, तो 20 by 12, 4 से छोटा है, तो यह तो हमारगा satisfy होगए, 12, 2 जो 24 होता है, 2 से भी छोटा है, यह भी satisfy हो गया, F2 और निकाल लेते हैं, F2 के लिए कितना 3 kg है, तो इसके लिएकेशन के लिखेंगे F2-F1, F1 करता है 20 by 12 is equal to 3 kg into acceleration, तो 30 by 12, 30 by 12 क्या है? इसका mass into acceleration, 30 by 12 क्या है? इसका mass into acceleration, तो F2 के value कितनी आ गई? 50 by 12, 50 by 12 लबबग 4 के बराबर होगा, 4 से जादा होगा, 15 से कम है, तो यह भी satisfy हो रहा है, तो इसमें कौनसा case satisfy कर गया? यह थोड़े दिमाग भी लगाना पड़ेगा, क्या case ले लो पहले कि सारे acceleration save है, यह मान के करा, तो सारे friction के values दोनों के, वो इनकी maximum values के कमा रहे है, मतलब static friction ही है, static है मतलब तीनों, एक तूसरे के respect में move नहीं कर रहे है, मतलब हमारा case satisfy हो गया है, नेक्स देखते है, question number 24, figure बना लेता हूँ में इसका, question है, the friction coefficient between the two blocks, the force shown in the figure is mu, but the floor is smooth, floor is smooth है, what maximum horizontal force can be supplied without distributing the equilibrium of the system, तो force की maximum मतलब limiting case करना है, limiting case में यह अपनी limiting value को reach करेगा, मतलब mu n, n कितना इतना mg, तो m का fbd बना लेते हैं, चोटा m का, f इस तरह लग रहा है, और obviously बात है, इसको इस तरह खीश के जाओगा, तो friction पीछे के तरफ लगेगा, friction कितना होगा, mu mg limiting case में, और एक tension लग रही होगी T, और इसकी बात कर लेते हो, friction आगे तो friction पीछे लग रहा होगा, mu mg, एक tension लग रही होगी T, और तो कोई force नहीं है, देख लो, सोच लो, मैं भी सोच लेता हूँ, force आ गया, बाखी तो vertical forces है, अब, क्योंकि हमको इसको equilibrium पर रखना है, यह force tension इसके बराबर होना चाहिए, mu mg के बराबर, mu mg tension के बराबर होना चाहिए, और यहाँ पर tension है, मतलब यह पीछे के तरफ, force के तना घया, 2mg यह force के बराबर होना चाहिए, यह force के बराबर होना चाहिए, force के तना आ गया, 2mg बात समझी में आ गई, नीचे वाले से tension, mu mg के बराबर आई, और क्योंकि tension mu mg के बराबर है, इससे यहाँ पर डाला, तो force केतना अगया 2μg पहला case हो गया यह वोला आगे पूछ रहे हैं Suppose the horizontal force applied is double that of found part मतलब force केतना लगाया अपनने 4μg force केतना लगाया 4μg find the acceleration of two masses अब मैंने बता इसके लिए पूरा FPD बनाने के जुरत नहीं है देख लो forces कौन-कौन से लग रहे हैं तो mass m पर क्या क्या लगा रहा है एक तो लग रहा है इस तरफ 4μg friction लग रहा है म्यू mg इस वाले block पर क्या लग रहा है capital m पर इस तरफ लग रहा है म्यू अजी देखो tension भी लग रही है T इस तरफ भी tension लग रही है T लेकिन अगर तुम खोल के भी मत करो देख लो कैसे भी कर लो इसको acceleration a मान लो इस तरफ इसका acceleration a मान लो इस तरफ तो इसके लिए equation क्या होगी 4μg-d-μg is equal to m a इसके लिए equation क्या होगी t-mg is equal to capital m दोनों को आइट करोगा t cancel हो जाएगा अपने बास के बचेगा 2μg is equal to m plus m a तो a आ गया 2μg upon m plus m इसको नो शॉर्टकट में बताना चाहता था कैसे कि इसको खोल दो खचाख खोल गया तो यह यह जो force है 4mg का वो along the motion है mu mg का against the motion है ऐसे ही इसका जो mu mg लग रहा है वो इसकी against the motion लग रहा है तो motion को रोखने वाले दो force कौन से होगा यह mu mg और mu mg मतलब 2mg motion को चलाने वाले force कितना होगा 4mg मतलब net force जो motion को चलाएगा वो कितना है 2mg तो 2mg किसके बराबब होगा m plus m in 2 है तो टेंशन वाला part cancel हो जाता है बस इतना सा बता रहा हूं जनरली पटाफट से अपन question को कर सकते हैं question number 25 देखते हैं suppose the entire system of the previous question is kept inside elevator which is coming down तो जब down आता है x elevator तो मैंने बताया था g की जगे अपन g minus a लिख देते हैं अब यह figure देखना है अपन को 6E9 अच्छा यह यह figure है suppose the small electric field exists in the space vertically upward and the upper block carries a positive charge plus q on its top surface देखो क्या हो रहा है कि यहां पे एक charge और रखा हुआ है plus q और एक electric field ऊपर की तरह है तो मैं इतना बता देता हूँ कि electric field की वज़े से charge पे force होता है q into e तो basically जब मैं इसका FBD बनाऊंगा तो इसके एक और force हाएगा q into e capital Q मानलो एक normal reaction तो थी ही, एक mg था ही तो मैंने friction को लिखाता है यहां पे mu mg बिकॉस normal mu mg के बराबर है अब यह balance है तो अब normal कितना है n plus qe is equal to mg n plus qe is equal to mg उपर वाले force equal to नीचे n कितना जाएगा mg minus qe friction कितना जाएगा mu n is equal to mu into mg minus qe बस इतना फरक आजाएगा friction बन जाएगा mu mg की जगे mg minus qe जो first वाला answer आ रहा था उसमें mg आ रहा था उसके जगे mg minus qe कर दो बस बाकी answer में कोई change नहीं आएगा समझे रहे हो friction में change आएगा mu mg friction था पहले अब क्या बन गया mg into mg minus qe बन गया तो बाकी सारा process सेम रहेगा what maximum force को ही सवाल है बाकी सारा process सेम रहेगा question number 27 देखते है a block of mass small m slips on a rough horizontal table under the action of a horizontal नहीं यह नहीं है दूसरा कुछ है इगर देखते हैं a block of mass m, m एक mass है यह slip कर रहा है rough horizontal table under the action of horizontal force horizontal force the coefficient of friction between the block and the table is mu, coefficient of friction mu है the table does not move on the floor the table जो है वो floor पे move नहीं करती आच्छा यह slide कर रहा है इसका मतलब इस वाले पे जो friction force होगा m पे वो पीछे की तरफ होगा और table पे जो friction force होगा वो आगे की तरफ होगा और table नहीं कर रही इसका मतलब ground भी इसको पीछे की तरफ friction force ते रहे हैं मिलाकेALLटिशे को पीछी के तरफ ते रहे हैं कि वान टड में अधर व्हाइग है किats 4 आगए सिक्ट बार आपर है 3 तक के ऑ चौनीव होगागा राएगा, कुछ सिंपल सवाल है, ये सवाल लाज पर नहीं अची था ये सवाल बहुत पहले आजाना चाहिए था लेकिन ये two body motion है इस लिए टू बारी मोशन है इसलिए ये कि अग्षिए कि अग्ड़ार प्रक्राइब कि अग्षिए कि अग्षिए तो थे लिए इसा कुछ है इस पूर्ट क्या पूछ है इसमॉल में है फिगर कोश्चन में, find the acceleration of the block of mass m, the coefficient of friction between the two blocks is mu1, इन दोनों के बीच में mu1 है, and that between the bigger block and the ground is mu2, इन दोनों के बीच में mu2 है, ठीक है, तो यह question थोड़ा lengthy question होने वाला है, यह मैं अड़री बता चुका हूँ आप लोगों को, इसको देखते हैं कैसे करना है, देखो, obviously यह नीचे जाएगा, यह आगे जाएगा, तो इस पर बाहन के चला हुआ है, कि move कर रहा है, तो अपन पूरी values देखे चलेंगे friction की, ठीक है, अब बाहन के चला है कि move करेगा, तो इस पर friction पीछे लगेगा, friction force कितना होगा, यहां पर n लग रहा होगा, और कॉन पॉर्स होंगे इस पर, देखो, एक तो mg होगा, एक tension होगा, पुली का अगर fbd बनाएंगे तो पुली ऐसे आ रही है, तो पुली को एक tension t खीच भी है, यहां पर भी बना लो, एक tension t होगा, एक tension t नीचे की तरफ होगा, यह बात समझ में आ रही है, देखो, यहां पर गलतिया करते हैं बच्चे, यह जो मास M है, एक तो नीचे की तरफ mg आ रहा होगा, एक उपर normall direction होगा, यह string लगी हुए है, तो इसकी वजए say tension t, यह जो पुली है, इसकी वजilles से एक नीचे tension आ रहा होगा एक इस तरफ यह से चनेक्ट मास से, यह इक तरह नहीत काँश से हlä मकला क्रीचल की पुली यहां पर भी एक T आ गया तो वर्टिकल फोर्स के रेखें के तो नीचे एक T एक्स्टार है Mg तो आई रहे नॉर्मल किसके बरावर होगा? नॉर्मल होगा Mg प्लस T क्योंकि उपर वाले फोर्स नीचे वाले फोर्स के बरावर तो जो friction force बन जाएगा Mg फ्लस T तो friction force बन जाएगा is equal to Mg फ्लस T यहहां तक सही है 210 एक और मैंने गलती कर दि अएग ओर मैंने गलती कर दी ये दोनों move करेंगे तो इन दोनों के पीछ में भी एक normal होगा ये इसलिए गलती कर दी because मैंने छोटे mask को देखा ही नहीं था तो छोटे mask को भी देखना पड़ेगा तो एक normal को पीछे लगा लो तो ये normal n अलग है ये n1 पकड़ लो इसको तो 2t आगया है माइनस friction पीछे माइनस n1 is equal to m into a ये एक तो ये equation हो गई अब छोटे m की बात करते हैं तो छोटे m की बात करेंगे तो एक तो mg नीचे लग रहा है टेंचन ऊपर लग रहा है एक normal reaction लग रही है तो कुछ बच्चे बोलते हैं सिर्फ मास m पे friction पर तब आता ना जब नार्मल रिक्षन होती वहीं से मुझे ध्यान आया कि एक normal reaction लगेगा ये जो ब्लॉप कहना जब ये आगे जाएगा वैसे तो ये ब्लॉप के बीच में कोई normal reaction नहीं होती है गा लेकिन क्योंकि ये ब्लॉप आगे मूफ करने लगेगा ये इसको अपनी position से displace करेगा ये भी आगे मूफ करेगा तो इस ब्लॉप को आगे मूफ करने के लिए धक्काए पीछवारा ब्लॉप दे रहा है तो ये नॉर्मल डिक्षन आगे लगाएगा इसके और क्योंकि इसके respect में इसका surface नीचे जा रहा है इसके friction उपर के तरफ लगेगा mu1 into n1 और क्योंकि इसका acceleration a है आगे के तरफ तो मान लोग इसे time के अंदर ये 1 cm आगे आता है तो यहाँ पर रश्ची कितनी कम हो गए 1 cm ये length तो same है ये length तो same है यहाँ पर अगर 1 cm कम होई तो यहाँ पर भी 1 cm कम हो जाएगी यहाँ पर अगर 1 cm कम होई तो इन दोनों का distance से तो 1 cm कम हो जाएगा तो extra रस्ती जो कम होई यहाँ पर 1 cm यहाँ पर 2 cm कम होई मतलब यह अगर यह नीजे आ तकम यह तो नो इसका 1 cm नीचे आता है मतलब अगर इसका accaleration फ Ke dr brigade कि इसका यह तो इसका क्लिए क्लिए लेंगे। अ बुच्व मैं आद कि वोडधेसे क्रेंगे थो सुमौलवल्क ब्लॉर्टवल्क प्लॉफडicos कईसे करेंगे tut ब्लॉक M पे क्या टेंशन है ऊपर की तरफ टेंशन है इसका एक्सेलरेशन नीचे की तरफ 2A आ रहा है उसको A1 मान लो चलो इसको A2 मान लेंगे इसको A1 मान लो नीचे की तरफ बाद में अठा देंगे मैं बस बता रहा हूं इसका 2A क्यों लिया इसके तीन टेंशन है यह वाला टेंशन भी नीचे और यह दो टेंशन भी लेकिन यह वाला टेंशन जो है इसके अनौं तो कोई एक्सेलरेशन नहीं है तो इसका जब मैं ले इसके लिए टो के बराबर है तो अगर यह है तो यह कितना हो जाएगा 2A ऐसे भी कर सकते हो इसको ऐसे भी कर सकते हो कि लंबा यह विस्ट्रिंग देखके कर लो है यहां पर बच्चे कलते हैं इसके लिए लिए एक्वेशन क्या होगी देखो ब्लॉक नीचे आ रहा है तो mg M1-1 N1 is equal to M into 2A एक तो यह equation होगी दूसरा horizontal हमेशा दो एक्वेशन लिखते हैं वर्टिकल पर इस horizontal पर लिए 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 अब होरीज़गे तो होरीज़न पर इसको एक्वेशन के साथ में चल रहा है तो horizontal पर एक्वेशन के साथ यह सब रहा है तो horizontal पर एक्वेशन आगी N1 से नीचे आ रहा है 2A से आगे जा रहा है A से तो यह बन गया Mg-T-Mu1 N1 M1 into Ma is equal to M2 है हमको निकालना क्या है हमको तो A निकालना है ना तो A निकालने के लिए हमको T को भी eliminate करना पड़ेगा को भी eliminate करना पड़ेगा N1 को भी N1 तो लिख दिया अपने M into 2 है तो वो तो eliminate हो गया वो खतम हो गया T यहां पर है तो मेरे पास और T यहां पर एक मेरे पास है तो इन दोनों को और पन कंबाइन कर देते अपना जाएगा तो यह देखो T अंदर भी आ रहे है ती अंदर N1 को भी क्या लिख दो M into A यह क्या हो जाएगा इसको भी अटाओ यह क्या हो जाएगा Mg-T-mg-1ma is equal to M into 2 एक यह equation बची है अपने पास एक यह equation बची 2t-mg-t-ma is equal to M में अब यहाँ पर T आ रहे है वहाँ पर T आ रहा है वहाँ से को अलग अपशा हो इसमें डालो वो लंबा इस को दाल देंगे वाले को आगे फुछ कर रहा है तो इसलिए एन अरए इस पर देखिंगे तो पिछे लगेगा। j2 2xN लगेगा। लेकिन एंड मेंगे और न लागनेगा। इसका F-D-A आगे, तो आगे तई एगा नीचे एगा इदर T i एगा, इधर N वना आगे, इधर M G एगा, इधर M G एगा इगा। बहुत सारे फोर्से, वह कॉंप्लेक्स एगा। इसका सब्सक्राइब कि तरफ इसका एक्वेशन नीचे होगा अगर इसका ए होगा आगे तो इसका नीचे होगा तुए मैं समझा चुका हूँ बागी एक्वेशन इसकी बना लो ऐसा ही वर्टिकल अपना अंसर आ जाएगा 28 कुश्यन होगे लंबा कुश्यन था लंदा कुश्यन था 29 देख्टे है 29 रफ वर्टिकल झाल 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 देखो यह question बच्चे समझनी पाते हैं पर तो यह समझे लो इसमें हो कहा है जैसे यह बॉल है तो एक फॉर्स तो तुम 40 का यह से लगा रहे हो एक 15 का यह से लगा रहे हो ग्राविटी नीचे ही है अम जो friction में बनाना है तो इसलिए बहुत complicated सा हो रहा था बनाने तो बना भी स the error और 15 newton यह से लगा रहे हो क्योंकि जब पर पाcil बोल ना तो इसलिए हुआ निए रगा रहे है लिक्क 들이 यहल्टे गञा यह लिखा हो और हो और रोगी टुल जoure है तो अबलाया Commons इक के रहे हैृव को तो यह को GTL लेनी है तो 40 Newton तो सामने दिख रहा है 15 Newton बहार आता हो दिख रहा है अंदर जाता हो यहां फिर बहार आता हो कैसा भी कर सकते हो कि अपर दो यह देखो coefficient of static friction कितना है 0.5 तो यहां से देखने पर दिख रहा है कि अपनको mg तो नीचे लग रहा होगा यह वाल है तो यह नॉर्मल रिएक्षन यहां भी लग रहा होगा तो नॉर्मल आएगा तो friction maximum कितना हो जाएगा मुएस इंटू एन 40 के बराबर होगा ब्रकॉज यह दोनों balance कर रहे हैं बाकि तो सब अब यहां से देखो इस प्रब्लम को तो ग्रैविटी नीचे लग रहा है चुन्ती यह फोर्स ऐसे मान लो 50 नूटन इस तरफ नगरा है तो नेट फोर्स के तरह होगा 25 नूटन होगे ना इस डारेक्शन में और डारेक्शन में निकालने हैं तो निकाल लो यह एंगल क्या होते हैं यह 3 और 4 है तो यह 37 डिगरी होगा नेट फोर्स तरह तो इस तरह इस तरफ पर बूव ओपने में तरह सथ जा है उसको तो पॉर्ट से अंतर घुसरा 15 और 20 का अडिशन तो इसके अलोंग इसके पीछे फिक्शन लगता है नेट उसके अगेंस जिसके जा मुव पढ़ने के टेंगेंसी है यह 37 क्यों होगा विकॉज अगर तुम यहां पर 20 लिखते हैं यहां पर 15 लिखते हैं तो यह 3 बनता है यह 4 बनता तो 3 के अगे 37 होता है तो यह फॉर्से जो इसको लेकिए जानना चाहता है यह फॉर्से जो रोख रहा है तो नेट फोर्स कितना हो गया पाइव तो एक्ट्रेशन कितना हो गया 5 अपॉन 2.5 बिटर पार 2.5 बिटर पर सेटेंड स्कॉर रिख्शन बताहिए थी 37 डिउल्ड वर्तिकल तो इसमें तो जो फिंटिन के तुम लोगों ने विछ परिप्टेंग वह तुम लोगों ने बच्पन में चोटी सिसी उसके बीच में तुमने असा करा होगा अभी तो तुम्हारा वेट बढ़ गया उसकता है निकर भाता मुझे तुरह पतला होना पड़ेगा थे परसन 40 kg is managing to be a ने ढईआ हैं यह बहुण है यह दो वर्टिक्ल वॉल्स हें यह भी थे एक बारर से यह घ्यक्ति पर रहे हैं यह अगर उस्टरफ कि आप ऐसी सब्सक्राशब्सराची साथ में जान विसчи कमर रही है लेकं वरपी ऐसे क्यों कि यह भी दिवार को धक्का मार रहा है न इसकी बैक भी पूछ कर गोफ्ता प्रीविंट बिलाइब है। । इस व्यूट की थितो है। मैं तो, स्फॉर्स फोरिष। सब्सक्राइब है। इस पाइटानी के लिए फीटालने के लिए इस को बैंस कर दो, तो mg is equal to 2μn है, तो mg दे रखता है क्या, 40kg, 40 into 10, mg is equal to 2μn, mg is equal to 2μn है, μ कितना है, 0.8, तो यह है, 2 into 0.8, into n, यह कितना है, 400, तो n कितना आ गया, 400 upon, 2 into 0.8, 2 से 2 गया, 2 4 जा होता है, बढ़ यह 0.4 है, तो एक बार इदर ले आओ, इसको, यह भी 1000 बन जाएगा, 425, 250 N का नॉर्मल पोर्स अपने पास आ गया, 250 N का नॉर्मल पोर्स अपने पास आ गया, खतम कहानी, simple question है, तो यह question simple actually, यह last भी तो है, बढ़ यह simple है, पहले ही आगे गंदे वाले questions, last question भी ठीक है, ऐसा question NCRT में भी है, question 31, शोजे स्मॉल ब्लोक अफ मास है, NCRT में तो क्या है, इसके चार चैप्टर को एक चैप्टर में बना रख था है, लॉस अफ मोशन तो चैप्टर है, उसी के अंदर फिक्शन लिया हुआ हुआ है, उसी के अंदर लॉस अफ मोशन लिया हुआ हुआ है, उसी के अंदर पोर्स लिया हुआ है, उसी के अंदर सर्कुलर मोशन लिया हुआ है, तो इसके चार चैप्टर को NCRT में एक चैप्टर में बना रख था है, इसलिए मैं बोलता हुआ हम NCRT फिक्स की ज्यादा अच्छे से नहीं समझ में आएगी, कोशन बो था देखते हैं, इसलिए अच्छाइड विलोसिटी बिए, इसकी स्पीड भी है, इसकी स्पीड भी है, इसकी स्पीड भी है इनिशल कंडिशन में, इसकी स्पीड भी है, इसकी स्पीड भी है, इसकी स्पीड भी है, अब स्पीड कैसे होगा, आगे जाएगा, यह बहुत दिक्कत होती है, बच्चों को समझ देखो, शुरू में दोनों V-speed से जा रहे हैं, अगर कोई friction नहीं होता, दोनों V-speed से जाते हैं, यह ब्लॉग इसके उपर ही रहता है, इसके respect में यह तो आगे जा रहा है, यह ब्लॉग कर रहा है, इसके तो friction पीछे लग जाएगा, F, और क्योंकि motion है, इसलिए F का value कितना हो जाएगा, F1 बोल दो इसको, mu into m plus m into g, m plus m into g, m plus m into g क्यों होज यहां पर जो normal reaction का value आएगा, n, वो m plus m into g के बराबर होगा, यह कर भी सकते हो, क्योंकि इस पर friction force पीछे लगा, थोड़े टाइम बद क्या होने लगा इसकी velocity कम होने लगती, इसकी velocity कम होने लगती, इसकी velocity कम होने लगती, इसकी जाधा है, मतलब इसके respect में यह वाला block पीछे move करता है, इसके respect में यह आगे move करता है, मतलब इसके friction पीछे लग जाएगा, तो final जो FBD बनेगा, उस case में M के उपर friction force पीछे लग रहा होगा, mu by 2 mg, capital M पे, क्योंकि यह पीछे लगा तो यह आगे लग रहा होगा, mu by 2 mg, यह पीछे लग रहा है, mu into m plus m into g, यह इसका equity है, वापस समझ लो कि बीच वाला friction कोई मायन नहीं रखता, अगर दोनों की speed भी थी, तो दोनों की speed भी रहती, दोनों आगे जाते, यह वाला friction काम में भी नहीं आता, लेकिन road के respect में तो यह block आगे जा रहा है, road को अच्छा नहीं लगा, friction को अच्छा नहीं लगा, पीछे जो लगा, उसकी value छोड़ो, उसकी वज़े से, इसकी speed कम होने चालू हो गई, इसके respect में, मतलब यह, इसके respect में पीछे move करना चालू हो गया, तो इस पर friction आगे लगेगा, ऊपर वाले की वज़े से, इस पर friction पीछे लग जाएगा, यहां तक बात समझ में आ गई, अब क्या होगा, इसका जो acceleration तरफ है, ए पीछे की तरफ है, कितना है, वाइट हो जी, इसका जो acceleration तरफ है, वाइट हो जी, तुमको लगेगा, यह तो पीछे चला गया नहीं, इसका acceleration को तु देखो, इसका acceleration कितना है? पीछे की तरफ देख लेते हैं, इसको अपन capital M से divide करेंगे इसका acceleration पीछे की तरफ कितना है? पीछे की तरफ deacceleration है ना, net तो, यह जादा होगा, यह कम होगा तो deacceleration कितना है पीछे की तरफ इसका? इसका है, इसको इसमें से minus करो तो, mu mg plus mu mg minus mu by 2 mg upon capital M करेंगे तो, क्या बन गया? पीछे की तरफ इसका expression बन गया इसको यह लिखत हो, a is equal to यह दो, mu by 2 mg होगा upon M, तो, एक तो बन गया, mu by 2 mg upon M into g positive, और यह बन गया, mu mg upon M, तो यह mu g plus mu g, यहां तक भी बास समभी में आ गई, तो, देखो, कौन सा वाला जादा है, नीचे वाला जादा है कि उपर वाला जादा है, तो, देखो कि नीचे वाला इसका पीछे की तरफ acceleration जादा है, इसका पीछे की तरफ acceleration जादा है, मतलब इसके respect में इसका acceleration तो आगे ही है, यह बात भी समझ में आ गई है, मैं इसको मिटा जेता हूँ अब, अब मैं पढ़ा चुगा था का बढ़ा M, तो, what is the initial velocity of short time with respect to M, V minus V is equal to 0, तो V matter भी नहीं करता है, V का value matter भी नहीं करता है, आगे जाके गिडने के लिए, आगे जाके गिडने के लिए, इसको displacement कितना कवर करना पड़ेगा, M को with respect to M, L कवर करना पड़ेगा, time लिकालना है क्या, time लिकालना है, और what is the acceleration of M with respect to capital M, this minus this कर दो, बट वो याद इसमें पीछे की तरफ है, वो पीछे की तरफ से में negative लिख रहा हूं already, और this minus this कर दो, तो, this minus this करोगे तो, मुझी बाइटू जी माइनस मुझी कितना हैगा, माइनस अफू बाइटू जी, समझे रहे हैं, पीछे की तरफ लिए हैं मैंने, और this minus this कर रहा हूं, तो दो नेगटिव न दर एक और नेगटिव आगटिव आगटिव आ रहा है, माइनस अफू बाइटू, M by M जी, तो ये नेगटिव नेगटिव पॉजिटिव बन जाएगा, मतलब, पॉजिटिव आफ कितना है, मुझी को कॉमन ले लो, मुझी बाइटू, 1 प्लस M by M, ये किस तरफ आगे की तरफ है, तीन चीज़ बता बढ़ गई, टाइम निकाल लो, टाइम कैसे निकालते हैं, तो ये नेगटिव प्लस M, आपके T-square, तो ये वाली वाली वैल्यू, टू प्लस 2, ये दे रखा है, ये M उपर आजाएगा, ये दे रखा है, 4 बन जाएगा, M जाएगा, UG बन जाएगा, ये अपना अंसर दे रखा है, ये अपने फिक्शन के सवाल थे, सारे फिक्शन थोटा सब्सक्राइब चैप्टर से, थे रखा है, ये बाद में बार करें जी पावर है, वो ब्रूटिफुल चैप्टर है बहाती, अब बहुत इंपोर्टन चैप्टर है, तो मेरे साथ बने रहो, मिरे नदा में हर्श अकरबाल, हम कर रहे हैं, स्वर्मा, स्लूशन, एक् कि लिए बाय, टेक केर, वा नाइस दे, गुट बाय.